अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सबके सब जो है बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो आज हम नाइन्थ क्लास के एक्सरसाइज 4.2 जो है उसे मुकम्मल तौर पर सॉल्व करेंगे, लेकिन इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को एक वॉलपेपर नज़र आ रहा होगा जिसमें तमाम क्वेश्चंस की टाइमिंग आप देख सकते हो। तो इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को एक्सरसाइज के क्वेश्चंस नज़र आ रहे हैं जिनको फैक्टराइज करना है। हमेशा की तरह पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे, समझेंगे और उसके बाद वन बाय वन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन को पढ़ूँ तो इसमें बोला जा रहा है factorise the following expressions completely. जितनी भी एक्सप्रेशंस इस एक्सरसाइज में दी गई हैं उन सबको आपने मुकम्मल तौर पर फैक्टराइज करना है, ठीक है। अब फैक्टराइज तो हम कर देंगे इसको, इसको या जिसको भी है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है जैसे कि क्वेश्चन नंबर वन जो है वो दिखने में अलग किस्म का है, क्वेश्चन नंबर टेन जो है वो अलग किस्म का है, ठीक है, नाइन सॉरी, और उसके बाद एट अलग किस्म का है। तो जब काफ़ी सारे मुख्तलिफ़ किस्म की एक्सप्रेशंस आप लोगों के सामने आएंगे तो एक सवाल आपके माइंड में आएगा कि आ, किस किस्म की एक्सप्रेशन को कैसे सॉल्व करें, ठीक है। तो अब इसका जवाब ये है कि मुख्तलिफ़ किस्म के फार्मूलाज होते हैं जिनको इस्तेमाल करने के बाद आप क्वेश्चंस को या फिर एक्सप्रेशंस को फैक्टराइज करते हैं। अब कौन सा फार्मूला कहाँ पर लगेगा ये एक सवाल पैदा होता है। तो इस चीज़ से बचने के लिए या इस चीज़ को समझने के लिए कि ये मुख्तलिफ़ क्वेश्चंस जो हैं किस तरह के हैं और इनको कैसे फैक्टराइज करेंगे, आप एक्सरसाइज के पिछले पेजेस पे जाएंगे तो आपको एक्सप्रेशंस की टाइप के बारे में बताया गया है। जैसे कि टाइप थ्री जो है वो ये रही, ठीक है, टाइप फोर जो है वो ये रही, टाइप फाइव जो है वो ये रही। तो 4.1 के अंदर आपने दो किस्म की एक्सप्रेशंस को फैक्टराइज करना सीखा था। 4.2 के अंदर जो है आप मज़ीद तीन किस्म की एक्सप्रेशंस जो हैं उनको फैक्टराइज करना सीख रहे हो, ठीक है। तो इनको देखना बहुत ज़रूरी है इसलिए क्योंकि अगर आप आ, आपको ये पता चल गया, जैसे कि क्वेश्चंस है, अगर आपको ये पता चल गया किस तरह की एक्सप्रेशन है तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि कौन सा फार्मूला लगेगा और कैसे फैक्टराइज करेंगे इस क्वेश्चन को। जैसे हम वन बाय वन इनको पहले समझ लेते हैं, आ, समझना तो नहीं है, बस एक बार आ, इसको सुन लीजिए या इसके पहचान में करवा देता हूँ कि कैसे आप क्वेश्चंस को पहचानोगे और वहाँ पे कौन से फार्मूलाज लगेंगे, ठीक है। तो पहले इनके ऊपर, इन तीनों किस्म के ऊपर बात कर लेते हैं, फिर एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को वन बाय वन सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले थर्ड टाइप के ऊपर बात कर लेते हैं आ, कि इस किस्म के एक्सप्रेशंस होंगी तो उनको कैसे फैक्टराइज करेंगे, क्योंकि आपके क्वेश्चंस जो हैं वो इस किस्म के भी हो सकते हैं, इस किस्म के भी हो सकते हैं, इस किस्म के भी हो सकते हैं। ये तीनों एक ही तरह की एक्सप्रेशंस हैं, बस लिखने का अंदाज़ मुख्तलिफ है। जैसे आ, आ, आपको मुख्तलिफ लग रही होगी, ये दोनों एक जैसी लग रही होंगी और ये अलग लग रही होगी, लेकिन ऐसी बात नहीं है। आ, इन दोनों यानी कि जब हम हमें ये चार फैक्टर्स मिल रहे होते हैं, ठीक है, या चार एक्सप्रेशंस आपस में मल्टीप्लाई हो रही होती हैं, तो आप इनको अरेंज करते हो, अरेंज करने के बाद मल्टीप्लाई करते हो और यानी कि इस, इस तरह के एक्सप्रेशंस को सॉल्व करने के बाद आप इस तरह के एक्सप्रेशन ही हासिल कर लेते हो और फिर इसे सॉल्व करते हो, ठीक है। तो कहना मैं ये चाहता हूँ कि चाहे इस तरह का क्वेश्चन हो, इस तरह का क्वेश्चन हो, इस तरह का क्वेश्चन हो, ये तीनों एक ही कैटेगरी के अंदर लाए करते हैं। क्वेश्चन सॉल्व करूँगा तो आपको इस बात की समझ भी आएगी। अब सवाल ये पैदा होता है, या मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब भी इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे तो आप कोई भी फार्मूला नहीं लगाएंगे, आप सिंपल क्या करेंगे, ये जो फर्स्ट टू टर्म्स हैं ये दोनों एक जैसी होंगी। जैसे पहले के अंदर आप देखेंगे तो a x square plus b x इधर भी है, a x square plus b x इधर भी है। तो जब इस तरह के क्वेश्चन आएंगे तो हम एज्यूम करके इसको सॉल्व करेंगे। जैसे कि इन दोनों टर्म्स को ए के इक्वल एज्यूम कर लेंगे और फिर फर्दर फैक्टराइज कर लेंगे। तरीका ये कि आप जब इस तरह के एक्सप्रेशंस आएंगे तो आप कैसे सॉल्व करेंगे, ये चीज़ आपने सीखनी थी। मैं एक्सरसाइज में भी दिखा देता हूँ इस तरह के क्वेश्चंस आपके कहाँ पर हैं और कैसे आप पहचानेंगे। तो इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को बुक नज़र आ रही होगी। तो थर्ड टाइप के जो क्वेश्चंस हैं वो, अ, क्वेश्चन नंबर 13 से स्टार्ट होते हैं। अगर आप देखेंगे तो पहचान क्या है, पहली दो टर्म्स एक जैसी होती हैं। तो two x square minus three x इधर भी है और two x square minus three x इधर भी है। तो देखा, इस तरह से आप पहचान हो गए। इधर भी ऐसे ही होगा, आ, y square plus two y इधर भी है, y square plus two y इधर भी है, और ये भी बिल्कुल इसी कैटेगरी के अंदर लाए करेंगे इनको। बस यानी क्वेश्चंस आएंगे तो आपको पता चलेगा। अभी आपको बस यही बात सीखनी है कि 13 से लेके 20 तक जो है वो आ-, आपके क्वेश्चंस जो हैं वो, आ, थर्ड टाइप से ताल्लुक़ रखते हैं, ठीक है। और एज्यूम करने से इस किस्म के एक्सप्रेशंस जो हैं वो फैक्टराइज होती हैं। फोर्थ कैटेगरी आपके एक्सरसाइज में जो एक्सप्रेशंस की है वो ये वाली है, ठीक है। तो इस कैटेगरी को पहचानना आसान है, आ, एक्चुअली में ये एक फार्मूला होता है, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन आपके इस तरह के होंगे, ठीक है, उसको आपने फैक्टराइज करना है, ठीक है। इसकी पहचान क्या है, फर्स्ट यानी कि क्वेश्चन में ए, दो क्यूब होंगे, जैसे ए क्यूब और बी क्यूब नज़र आ रहा है। उसके बाद, आ, दो टर्म्स जो हैं उसमें पै-, एक दफ़ा ए के स-, ऊपर स्क्वायर होगा, एक दर-, एक दफ़ा बी के ऊपर स्क्वायर होगा। एक्चुअली में एक फार्मूला है जो आप याद करोगे, अदरवाइज़ ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं होंगे। तो जब फार्मूला याद हो जाएगा तो आप पहचान भी लोगे। जैसे ये एंड बराबर होता है किसके, ए प्लस बी होल का क्यूब, ठीक है, यानी ए प्लस बी होल का क्यूब जो है वो इसके बराबर होता है, ठीक है। इसी तरह ये एंड जो है वो किसके इक्वल होता है, ये इक्वल होता है ए माइनस बी होल का क्यूब। तो क्वेश्चंस इस तरह के होंगे और इस चीज़ को आप इसमें कन्वर्ट कर दोगे, ठीक है। और फार्मूला कौन सा इस्तेमाल होगा, ये यही फार्म, ये एक्चुअली में क्या है, ये फार्मूला ही है। फार्मूले का एक हिस्सा क्वेश्चन की सूरत में आपको दिया गया है, दूसरा हिस्सा आप में आप उसे कन्वर्ट कर दोगे। क्वेश्चंस आएंगे तो मैं आपको बता दूंगा। अभी हमारा मकसद पहचानना है। जैसे बुक के क्वेश्चंस अगर लेकर आऊँ तो आप देखिए, आ, इतने सारे क्वेश्चंस के अंदर आप कैसे पहचानेंगे। आ, जैसे क्वेश्चन नंबर 11 देखेंगे तो ये भी क्यूब है, ये भी क्यूब है, इधर एक दफ़ा एक्स के ऊपर स्क्वायर है और एक दफ़ा वाई के ऊपर स्क्वायर है, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन ही बता देता है कि किस तरह की एक्सप्रेशन है और उसको कैसे सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन हमारे पास जो है वो किस तरह के आएंगे, इस शक्ल में आएंगे और उसको हम, आ, इस शक्ल में चेंज कर देंगे, या फिर कह लो कि इस फार्मूले को इस्तेमाल करके हम फैक्टराइज कर लेंगे इस तरह के क्वेश्चंस को। तो फोर्थ टाइप भी आपको पता चल गई क्वेश्चन में कैसी होगी। इसी तरह फिफ्थ टाइप है, फिफ्थ टाइप की तरफ चलें तो ये आ गए हमारे फिफ्थ टाइप, और इसके अंदर जो है क्वेश्चन, इसके पहचान तो आसान सी है, दो क्यूब होंगे, that's all, ठीक है। आ, जैसे अब ये भी फार्मूला है, A cube plus B cube किसके इक्वल होता है, ये बराबर होता है ए प्लस बी फिर इंटू ए स्क्वायर और फिर आ जाएगा प्लस बी स्क्वायर। इसी तरह A cube minus B cube किसके इक्वल होता है, ये होता है A minus B into A square plus A B plus B square. तो आप क्या करेंगे, आ, ये फार्मूला भी याद करेंगे। ये, ये दोनों एक्चुअली क्या हैं, ये दोनों जो हैं वो फार्मूला यानी कि फार्मूलाज हैं। जब इस फार्मूले को आप याद कर लेंगे तो याद करने के बाद आसान हो जाएगा आपके लिए क्या चीज़, क्वेश्चन इस शक्ल में होंगे और आप उसको इस शक्ल में चेंज कर देंगे। आप देखें तो कि ये एक्सप्रेशन फैक्टराइज नहीं है इस वक्त, ठीक है, लेकिन जब हम इसको इस शक्ल में लिख देंगे तो अब देखिए फैक्टर्स की सूरत में मौजूद है, तो it's mean के फैक्टराइज हो चुकी है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ इस, इस किस्म के क्वेश्चन तो आपके स्टार्टिंग में ही एक्सरसाइज के हैं। मैं एक बार बुक दिखाता हूँ आपको। तो ये ये बुक आ गई। आ, जैसे कि आप देख रहे हो पहले दो टर्म्स ही हैं, पहला फर्स्ट का भी क्यूब है, 125 भी क्यूब में कन्वर्ट हो जाएगा, ये भी वही टाइप है। तो देखिए जो दो टर्म वाले एक्सप्रेशंस हैं वो किस तरह से सॉल्व होंगी, वो इन फार्मूलाज की त-, को इस्तेमाल करने के बाद सॉल्व होंगे, ठीक है। तो बेसिकली आपने अभी क्या सीखा कि ये जो एक्सरसाइज आप लोगों के सामने है, इस एक्सरसाइज में आज जो क्वेश्चंस हैं वो इन तीन तरह के एक्सप्रेशंस के हैं और हमने फाइंड आउट करना है कौन से एक्सप्रेशन है और फार्मूला लगाना और फैक्टराइज कर देना है, ठीक है। तो फंडामेंटल पर्पस समझ में आ गया एक्सरसाइज का। अब हम एक्सरसाइज का क्वेश्चन पढ़ते हैं और वन बाय वन जो है, आ, क्वेश्चन को फैक्टराइज करते जाते हैं और आपको और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। तो, आ, जैसे कि क्वेश्चन में बोला गया है कि factorise the following expression completely, आ, के दी गई एक्सप्रेशंस को मुकम्मल तौर पर फैक्टराइज करना है। तो इसको फैक्टराइज कैसे करेंगे? आ, फैक्टराइज करने के लिए हमें सबसे पहले पता होना चाहिए किस किस्म की एक्सप्रेशन है और यहाँ पर कौन सा फार्मूला लगेगा। तो फार्मूले की बात करूँ तो देखिए इसको मैं ऐसे, ये भी क्यूब की फॉर्म में लिखा जा सकता है और 125 को भी आ, 5 का क्यूब होता है क्योंकि 125 इसको भी क्यूब की शक्ल में लिखा जा सकता है। तो यहाँ पे जो फार्मूलाज लगेंगे वो कौन से लगेंगे, वो लगेंगे, आ, ए क्यूब माइनस, आ, बी क्यूब, ठीक है, जो कि बराबर होता है A minus B into A square plus A B plus B square. तो ये वाला फार्मूला जो है हम यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो फार्मूलाज की बात चल रही है तो आ, मैं दूसरा फार्मूला भी यहाँ लिख देता हूँ ताकि आप इन दोनों को याद कर सको, इनमें कन्फ्यूजन क्या होती है वो भी बता देता हूँ, ठीक है। तो ए प्लस बी ये इसके इक्वल होता है A square minus A B plus B square, ठीक है। तो ये दो फार्मूलाज होते हैं, इन दोनों को आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो एक के दरमियान में माइनस होता है, एक के दरमियान में प्लस होता है। इनको याद करने का तरीका क्या है, जैसे फार्मूले के दो हिस्से यानी दूसरे एंड के दो हिस्से हैं, एक ये और एक ये, एक ये और एक ये, ठीक है। तो जो माइनस का फार्मूला होता है, जैसे कि यहाँ पे A cube minus B cube लिखा हुआ है, तो वो स्टार्ट में ए माइनस बी, यानी यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे भी माइनस होगा। जबकि प्लस वाले के अंदर क्या होता है, एक A cube plus B cube में यहाँ पे अगर प्लस है तो पहले हिस्से में ए प्लस बी आ जाएगा, ठीक है। तो पहले हिस्से का तो याद रखना आसान है, जो भी दरमियान में माइनस होगा वही दरमियान में अगले हिस्से के अंदर आ जाएगा, ठीक है। दूसरे हिस्से में क्या होता है, इसके ऑपोजिट होता है, यानी यहाँ पे सेम हो गया और आगे जो है A square, A square, B square, B square दोनों जगह पॉजिटिव हैं, लेकिन मिडल वैल्यू सिर्फ चेंज है। जहाँ A cube minus B cube होगा तो वहाँ पे आप प्लस ए बी लिखेंगे और जहाँ पे A cube plus B cube होगा वहाँ पे माइनस का ए बी लिखेंगे। तो इसमें जहन में रखने वाली बात क्या है कि दरमियान का माइनस होगा तो शुरू में माइनस होगा और उसके बाद इसके ऑपोजिट होगा, इसके उलट होगा। इसी तरह यहाँ प्लस था तो यहाँ पे शुरू में प्लस होगा और उसके बाद इसके ऑपोजिट हो जाएगा, यानी प्लस था तो वो माइनस हो जाएगा। तो मैंने कोशिश की है कि आप इनको याद रख सको इन दोनों फार्मूलाज को। और अब हमारा क्वेश्चन नंबर वन जो है ये वाला, ये सॉल्व होगा इस वाले फार्मूले से क्योंकि दरमियान में माइनस है, ठीक है। तो नीचे वाला फार्मूला जो है वो मिटा देते हैं यहाँ से, तो ये गया यहाँ से मिट। मिटने के बाद इसको भी प्रॉपर वे से सॉल्व करें। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले क्या करते हैं हम यहाँ पे सॉरी वाइट कलर से लिखते हैं, सोल्यूशन लिखते हैं। तो ये मैंने यहाँ पे सोल्यूशन लिख लिया। उसके बाद क्वेश्चन को उतारूँ तो x cube minus one hundred twenty five ये मेरे पास क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको हमने फैक्टराइज करना है, तो इसको पहले फार्मूले के शेप में लिख देते हैं। तो यहाँ पे एक्स होल का क्यूब माइनस फाइव होल का क्यूब आ जाएगा। काफ़ी बच्चों के जहन में ये भी सवाल आता है कि सर पता कैसे चलेगा ये 125 जो है किसका क्यूब है। तो कुछ तो प्रैक्टिस चाहिए होती है, अगर प्रैक्टिस नहीं भी है तो ऐसे मैनुअली हम ऐसे मालूम करते हैं कि एक ही टेबल पे आ, वो नंबर डिवाइड होना चाहिए। जैसे five to the ten, five five the twenty five पे फाइव फाइव ज़ ट्वेंटी फाइव और फाइव वन ज़ फाइव, तो देखिए फाइव की पावर थ्री आ गई। ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन आसान तरीका सबसे कैलकुलेटर है, वो भी बता देता हूँ मैं यहाँ पर। तो उसके लिए मुझे कैलकुलेटर चाहिए होगा। तो ये आ गया हमारा कैलकुलेटर, ठीक है। तो कैलकुलेटर मुख्तलिफ तरह के होते हैं, लेकिन सब में एक ही तरीका है कि आप आ, ये अंडर रूट क्यू जिसमें इंडेक्स थ्री होता है, ठीक है, इस फॉर्म में कैलकुलेटर का बटन दबाएंगे और वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव लिख देंगे तो आप देखिए नीचे पाँच लिखा हुआ आ गया। तो इट्स मीन के वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव जो है वो फाइव का क्यूब होता है। मुख्तलिफ कैलकुलेटर में मुख्तलिफ तरीके होते हैं, किसी में वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव पहले लिखते हैं और फिर बटन दबाते हैं, तो वो लेकिन तरीका यही होता है, ठीक है। तो मुझे ऐसे भी पता चल सकता है कि ये किसका क्यूब है।
अब जब मुझे पता चल गया किसका क्यूब है तो अब आसान है। अब सिंपल यानी फार्मूला, जैसे अगर कहीं पे ये हिस्सा लिखा हुआ हो तो आप उसको ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। और फार्मूले का अगर ये हिस्सा लिखा हुआ हो तो आप उसको ऐसे लिख सकते हो। क्यों? क्योंकि ये दोनों एंड जो हैं आप दरमियान में देख सकते हैं, इक्वल का साइन है, आपस में बराबर हैं। तो इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए हम क्या करते हैं, हम क्वेश्चन इस शक्ल में होता है और उसको इस शक्ल में लिख देते हैं और क्वेश्चन फैक्टराइज हो जाता है, ठीक है। क्योंकि फैक्टराइजेशन का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लिकेटिव फॉर्म में चेंज करना, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे मल्टीप्लिकेटिव फॉर्म के अंदर ही शक्ल है। बहरहाल इसको लिखेंगे कैसे, अब सवाल ये पैदा होता है। तो देखिए जैसे कि ए क्यूब और माइनस बी क्यूब था, तो आ, यहाँ पे सबसे पहले क्या आता है, ए माइनस बी, फिर A square plus A B plus B square. तो इसी तरतीब के साथ हम एक्स और फाइव को लिख देंगे, ठीक है। जैसे एक्स हमारा क्या है यहाँ पे ए और फाइव हमारा क्या है यहाँ पे बी, दरमियान में माइनस है, ठीक है। तो एक्स और फाइव को सेम ए और बी की तरह इस्तेमाल करना है। मैं कैसे, मैं आपको करके बताता हूँ यहाँ पे। जैसे सबसे पहले क्या है, ए माइनस बी, ठीक है, तो हम लिख देंगे एक्स माइनस फाइव, ठीक है, क्योंकि हमारे पास ए और बी थोड़ी है, एक्स और फाइव है ए और बी की जगह, तो यहाँ पे लिख देंगे एक्स माइनस फाइव। उसके बाद यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट डाल लो क्योंकि अंदर स्मॉल इस्तेमाल होनी है। अब आप देखिए उसके बाद क्या है, ए का स्क्वायर, ठीक है, तो हमारा ए क्या है एक्स, तो हम यहाँ पे लिख देंगे एक्स का स्क्वायर। उसके बाद क्या है प्लस ए बी, तो हम यहाँ पे प्लस ए हमारे पास क्या है एक्स और बी हमारे पास क्या है फाइव, तो हमने ए बी की जगह एक्स और फाइव लिख दिया। उसके बाद क्या है प्लस बी स्क्वायर यहाँ पे, ठीक है, फार्मूले में, तो हम यहाँ पे डालेंगे प्लस और बी हमारे पास क्या है फाइव, तो यहाँ पे लिख देंगे फाइव का स्क्वायर और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपने आसानी के साथ जो है फार्मूला लिखना है। यहाँ पे आप रफ़ अमल भी लिख सकते हैं और फार्मूला लिख दो, या यहाँ पे भी कुछ टीचर्स बाय यूजिंग फार्मूला लिखते हैं और फिर ये क्वेश्चन का हिस्सा बना देते हैं। तो जैसे भी आपको आसान लगे उस तरह से ही करो, मेरे मुताबिक क्वेश्चन को इस तरह ही करो और साइड में फार्मूला शो कर दो, चेक करने वाले को पता चल जाएगा, ठीक है। लेकिन फार्मूला लिख के करिएगा ताकि आपकी गलती के चांसेस कम हो। तो आप देखिए ये बिल्कुल इसकी तरतीब है और इसकी तरतीब बिल्कुल ये वाली है, तो इस तरह से गलती के चांसेस कम होते हैं, ठीक है। अब इसको सिंपल फर्दर आगे सॉल्व करेंगे तो x minus five तो वैसे का वैसा रहेगा और इधर क्या आ जाएगा, इधर हमारे पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर और x और फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव एक्स आ जाएगा और फाइव का स्क्वायर क्या होता है ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव और यही आपका आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप देखिए ये दोनों जो हैं आपस में क्या हो रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ठीक है। तो किसी भी एक्सप्रेशन को मल्टीप्लिकेटिव फॉर्म में चेंज करने को ही फैक्टराइज करना कहा जाता है। तो इसलिए आ, हमने इसे फैक्टराइज कर दिया, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। बाकी कुछ चीज़ें जो रह गई हैं वो अगले क्वेश्चंस में आप समझ लीजिएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, इसे फैक्टराइज करें तो फैक्टराइज करने के लिए आ, सबसे पहले तो इधर लिखेंगे सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को एक बार दोबारा उतारें तो eight x cube plus one ये हमारे पास क्वेश्चन है। तो आ, इसमें यहाँ पे कौन सा फार्मूला लगेगा, तो इसको देखिए एट जो है वो टू का क्यूब होता है, two to the four, four to the eight, तो टू एक्स होल का क्यूब इस तरह भी लिख सकता हूँ मैं एट एक्स क्यूब को। और ये आपको पता है कि वन की पावर हम जितनी भी रखें रख सकते हैं, क्योंकि वन की पावर वन रखो, टू रखो, थ्री फोर फाइव सिक्स जितनी भी रखो वन ही आंसर आता है। तो हम अपनी रिक्वायर्ड कंडीशन को पूरा करने के लिए वन की पावर थ्री रख लेते हैं। तो अब देखिए ये फार्मूला बन गया, कौन सा हमारे पास ए क्यूब और प्लस बी क्यूब, और ये किसके इक्वल होता है, ये इक्वल होता है A plus B into A square. अब दरमियान में प्लस है तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा, माइनस ए बी और ये प्लस बी स्क्वायर, ठीक है। तो ये फार्मूला जो है इसके अकॉर्डिंगली है। तो ए बी की जगह हम ए की जगह हम रखेंगे टू एक्स और बी की जगह रखेंगे हम वन, और सेम इस तरह से लिख देंगे तमाम। मैं आपको लिख के दिखाता हूँ। जैसे अब हम यहाँ पे लिख सकते हैं टू एक्स प्लस वन, ठीक है। अब देखिए आगे क्या है, ए का स्क्वायर, तो यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट डाल लेते हैं। ए हमारे पास टू एक्स है तो यहाँ पे लिख लेंगे टू एक्स का स्क्वायर, उसके बाद माइनस है, फिर ए है, ए हमारे पास यहाँ पे टू एक्स के इक्वल है तो टू एक्स आ गया, बी हमारे पास वन के इक्वल है तो वन के इक्वल आ गया, उसके बाद वन का स्क्वायर लिख देंगे, ठीक है, और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। तो अब आप देख सकते हो आ, बस ए बी की जगह हमने वैल्यूज़ पुट की हैं, बाकी सेम ऐसा ही है ये, ठीक है। तो जब ये सारे इस इस तरह से इस तरतीब से आप सारी वैल्यूज़ पुट कर लो तो इसको अब स्क्वेयर्स ओपन कर दो तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस वन, और इधर क्या आ जाएगा, स्क्वायर ब्रैकेट डालने की ज़रूरत नहीं क्योंकि टू टू द फोर और एक्स का स्क्वायर आ जाएगा और माइनस टू एक्स को वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स ही हो जाएगा और प्लस वन का स्क्वायर वन ही होता है, तो ये हमारे पास आ जाएगा और यही हमारा आंसर होगा। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन जो है वो भी फार्मूला आप चाहे लिखे रहने दें, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये आपका क्वेश्चन था और ये हमने इसको फैक्टराइज कर लिया, ठीक है। तो चलिए अगले की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिखा सोल्यूशन, क्वेश्चन उतारें तो क्वेश्चन हमारे पास है three P cube Q cube minus eighty one, उसके बाद है एक्स क्यूब, ठीक है। तो फैक्टराइजेशन के अंदर या फैक्टराइज करने के अंदर सबसे पहले देखा जाता है एक्सप्रेशन में कुछ कॉमन है या नहीं है। तो पहला स्टेप कॉमन लेना होता है, तो इसमें कॉमन थ्री है तो यहाँ पे थ्री कॉमन ले लेते हैं। तो अंदर क्या बच जाएगा हमारे पास, अगर थ्री कॉमन लेंगे तो अंदर बच जाएगा हमारे पास only P cube Q cube minus twenty seven x क्यूब और यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। तो 81 को जब हम 3 पे डिवाइड करेंगे, 3 टू द सिक्स, टू और थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, तो 27 पे डिवाइड होता है ना, तो 81 की जगह इसलिए 27 हमने लिख दिया। अब इसके बाद यहाँ पे फार्मूला कौन सा लगेगा, तो यस दोनों क्यूब में लिखे जा सकते हैं। तो 3 यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट डाल दो, इधर पी क्यू होल का क्यूब ऐसे लिख सकते हैं, और 27 की जगह 3 का क्यूब जो है 27 होता है, 3 को आप 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो 27 ही आता है, ठीक है। तो इसलिए इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ छोटी मोटी चीज़ें आती होंगी। तो थ्री एक्स होल का क्यूब इधर भी लिख लिया और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज कर देते हैं, ठीक है। वरना कैलकुलेटर तरीका होता है, कैलकुलेटर में आपको जैसे कि मैंने बताया था, ठीक है, कि हम क्या करते हैं, आ, ऐसे क्यूब डालिए, ठीक है, उसके बाद 27 है तो आप देखिए 3 आ गया, ठीक है। तो इस तरह कैलकुलेटर अगर आप ज़्यादा मुश्किल लगता है तो कैलकुलेटर से कर लीजिए। उसके बाद आगे अगर चलेंगे तो आप फार्मूला लगा देंगे। फार्मूला कौन सा लग रहा है, A cube minus B cube वाला। तो आ, यहाँ पे ये किसके इक्वल होता है, A minus B into A square, उसके बाद अब प्लस आ जाएगा A B plus B square, इसके इक्वल होता है। तो पी क्यू हमारा ए है और थ्री एक्स हमारा बी है, तो इसके अकॉर्डिंगली तरतीब हम रख देते हैं। तो ये हो जाएगा अब 3 स्क्वायर ब्रैकेट, उसके बाद आ जाएगा ए माइनस बी है तो P Q minus three X ये आ जाएगा इसकी जगह। उसके बाद आ जाएगा मिडल ब्रैकेट डाल लेते हैं, उसके बाद ए स्क्वायर है, ए हमारे पास पी क्यू है तो पी क्यू होल का स्क्वायर हो गया, उसके बाद प्लस ए बी है तो ए हमारे पास पी क्यू है और बी हमारे पास थ्री एक्स है तो ये ए बी हो गया। उसके बाद प्लस बी स्क्वायर है तो प्लस बी हमारे पास थ्री एक्स है तो ये इसका स्क्वायर हो गया। तो पहले ये मिडल ब्रैकेट बंद होगी, फिर ये स्क्वायर ब्रैकेट बंद होगी, ठीक है। तो ये स्क्वायर ब्रैकेट ज़रूर बंद करिएगा, अगर ये बंद नहीं करेंगे तो गलत हो जाएगा, आपका नंबर कट सकता है, क्योंकि 3 जो है वो अंदर इन दोनों से मल्टीप्लाई हो रहा है। इसके बाद आगे अगर चलें तो सिंपल अब ब्रैकेट्स ओपन कर लो, तो 3 है एक हमारा, आप स्क्वायर ब्रैकेट डालने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि तीनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा P Q minus three X और इधर क्या आ जाएगा पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर, इसका स्क्वायर ये हो जाएगा, और इधर आ जाएगा थ्री पी क्यू एक्स और इधर आ जाएगा थ्री थ्री इधर नाइन एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो तीनों देखिए मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो इट्स मीन के आपने फैक्टराइज कर लिया है क्वेश्चन को, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आप रफली एरिया लिख लीजिएगा, लाइन डाल लीजिएगा, कैसे भी अरेंज करना चाहो आप कर सकते हो, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 4 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इससे फैक्टराइज करने के लिए सबसे पहले तो हम सोल्यूशन लिखेंगे, क्वेश्चन लिखें, उसके बाद तो 27 प्लस 512 एक्स क्यूब है, ठीक है। तो क्या इसे क्यूब में चेंज किया जा सकता है? तो यस किया जा सकता है, क्योंकि 27 जो होता है वो 3 का क्यूब होता है और, अ, 512 किसका होता है, कैलकुलेटर से देख लेते हैं। तो ये आ गया हमारा कैलकुलेटर। कैलकुलेटर आने के बाद, आ, क्यूब रूट करना है तो ये क्यूब रूट हो गया, 512 है तो 512 तो 8 आया, तो इट्स मीन के 8 का क्यूब जो होता है वो 512 होता है। तो यहाँ पे मैं क्या लिख लूँगा, 8 और एक्स और ये होल का क्यूब, क्योंकि इसको ओपन करेंगे तो यही आ जाएगा। तो फार्मूले की शक्ल बन गई। कौन सा फार्मूला लगेगा, A cube plus B cube वाला। तो ये किसके इक्वल होता है, ए प्लस बी के ही, और यहाँ पे आ जाता है A square minus A B plus B square, इसके इक्वल होता है। तो, आ, चलिए फार्मूले की शेप में पुट कर देते हैं। तो इधर आ जाएगा सबसे पहले, आ, थ्री ए, ए हमारा कौन सा है, ए हमारा 3 है, बी हमारा एट एक्स है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या आ जाएगा, three plus eight x bracket close, उसके बाद क्या आ जाएगा हमारे पास, स्क्वायर ब्रैकेट डाल लेते हैं, ए स्क्वायर, ए हमारे पास 3 है तो 3 का स्क्वायर, उसके बाद माइनस है, फिर, आ, ए हमारे पास 3 है तो 3 आ जाएगा, बी हमारे पास एट एक्स है तो एट एक्स आ गया और प्लस एट एक्स होल का स्क्वायर और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज हो गया, ठीक है। उसके बाद आगे अगर चलें तो ये हो जाएगा थ्री प्लस एट एक्स और इधर आ जाएगा three three the nine minus eight three the twenty four x आ जाएगा plus eight eight the sixty four x square आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास एक्सप्रेशन थी, ये इसको हमने फैक्टराइज कर दिया, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 5 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, इससे फैक्टराइज करें तो सबसे पहले हमें लिखना होता है सोल्यूशन, उसके बाद अगर क्वेश्चन लिखें तो t to the power 6 है माइनस सिक्सटी फोर है, ठीक है। अब इधर कौन सा फार्मूला लगेगा, तो देखिए इधर जो है सबसे पहले हम फार्मूला लगाएंगे ये वाला A square minus B square वाला, ठीक है। ये किसके इक्वल होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी के इक्वल। उसके बाद हम देखेंगे, ठीक है, क्योंकि ये फार्मूला इधर लग सकता है। तो ये फार्मूला कैसे लगेगा, देखिए अगर मैं यहाँ पे टी की पावर 3 और होल का स्क्वायर कर दूं तो ऐसे मैं लिख सकता हूँ, ठीक है। क्यों? क्योंकि अब मैं कलर चेंज करके बताता हूँ, पावर की पावर जो होती है आपस में मल्टीप्लाई होती है, ठीक है। तो थ्री टू द सिक्स हो जाएगा, ठीक। इसी तरह मैं 64 को भी कर सकता हूँ। कैसे? अगर मैं यहाँ पे लिख, यहाँ पे माइनस आ जाएगा, 8 की पावर 2 कर दूँ तो एट एट द सिक्सटी फोर होता है। तो देखिए बन गया ना A square minus B square, ठीक है। तो अब मैं इट्स मीन के ये वाला फार्मूला जो है अप्लाई कर सकता हूँ इधर। तो इधर ये फार्मूला अप्लाई करूँगा तो ये क्या बन जाएगा, एक बार प्लस करके लिखो, एक बार माइनस करके लिखो, तो ये हो जाएगा टी क्यूब प्लस एट, एक बार प्लस करके लिखा और हो जाएगा टी क्यूब माइनस एट और एक बार माइनस करके लिख दिया, ठीक है। इसको तो यहाँ से मिटा देते हैं। इसके बाद अब कैसे करेंगे, अब ये क्यूब के फार्मूले में कन्वर्ट हो गया तो क्यूब का लगा सकते हैं और दोनों ही लगेंगे। कैसे, मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ। देखिए, आ, टी क्यूब है ना, तो इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, T cube plus टू का क्यूब जो होता है वो एट होता है, तो यहाँ पे टू का क्यूब भी लिख सकता हूँ और ये स्क्वायर ब्रैकेट डाल देता हूँ, ठीक है। तो मैं बताना ये चाहता हूँ आपको कि टी क्यूब को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ और एट को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ। तो अब आप देखिए ये फिर से फार्मूला बन गया, कौन सा, A cube plus B cube वाला, ठीक है। तो ये फार्मूला बन गया। इसी तरह अगला भी फार्मूला बन जाएगा, वो माइनस का बन रहा है, तो यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट दोबारा से इधर आ जाएगा टी होल का स्क्वायर होल का क्यूब, उसके बाद माइनस टू होल का क्यूब और ये ब्रैकेट क्लोज। तो इधर A cube plus B cube का फार्मूला लगेगा और इधर A cube minus B cube का फार्मूला लगेगा और फिर फैक्टराइज हो जाएंगे। तो चलिए फार्मूलाज जो हैं ऊपर लिख देता हूँ ताकि आप लोग उसे रिलेट कर सको। तो यहाँ पे A cube plus B cube का लिखूँ तो वो होता है A plus B into A square minus A B plus B square. इसी तरह A cube minus B cube किसके इक्वल होता है, ए माइनस बी और A square plus A B plus B square. I hope formulas आपने याद कर लिए होंगे। अब इनको रिलेट कर लेते हैं। आ, ये हमारे पास ए है, ये हमारे पास बी है, ये हमारे पास ए है, ये हमारे पास बी है, ठीक है। ये भी चीज़ें पता चल चुकी होंगी। अब इनको फार्मूलाज की शेप में लिखें तो यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट आ जाएगा। सबसे पहले ए माइनस बी है तो यहाँ पे आ जाएगा टी, सॉरी प्लस का फार्मूला लगाएंगे सबसे पहले, गलती मत कर दीजिएगा। तो सबसे पहले ए प्लस बी है तो यहाँ पे टी प्लस टू आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो है हमारे पास क्या है, उसके बाद हमारे पास है आ, यहाँ पे क्या ए स्क्वायर, तो ए हमारे पास टी है तो यहाँ पे टी का स्क्वायर आ जाएगा। उसके बाद जो है माइनस ए बी है तो ए हमारे पास टी है, बी हमारे पास टू है। उसके बाद क्या है हमारे पास बी का स्क्वायर, तो यहाँ पे अब हम लिख देंगे बी हमारे पास टू था तो टू का स्क्वायर और ये ब्रैकेट क्लोज हो गया, ठीक है, और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज हो गया। तो बेसिकली मैंने क्या किया, इस हिस्से को इसके फार्मूले में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अब दूसरे हिस्से को देख लेते हैं। दूसरे हिस्से की तरफ चलें तो वहाँ पे भी ऐसे ही होगा, स्क्वायर ब्रैकेट डाल दो, अब ये माइनस का फार्मूला लग जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए माइनस बी सबसे पहले, तो यहाँ पे आ जाएगा टी माइनस टू, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा ए का स्क्वायर, ए हमारे पास टी है तो टी का स्क्वायर, उसके बाद माइनस और सॉरी अब यहाँ प्लस है, ठीक है, तो प्लस आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद ए हमारे पास टी है तो यहाँ पे टी आ गया, बी हमारे पास टू है तो यहाँ पे टू आ गया, और ये प्लस और बी स्क्वायर मतलब टू स्क्वायर और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। तो अब हमारे पास जो है इस हिस्से को हमने फार्मूले के शेप में यहाँ पर लिख दिया। अब जो है सिंपल इनको स्केयर्स ओपन कर लो तो ये स्केयर ब्रैकेट डालने की ज़रूरत नहीं, सभी मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा टी प्लस टू और इधर आ जाएगा t square minus two t multiply होने के बाद और प्लस टू टू द फोर. इसी तरह इधर चलेंगे तो इधर आ जाएगा टी माइनस टू और इधर आ जाएगा t square plus two t plus four और ये ब्रैकेट क्लोज। अब आ, इसको भी आंसर आप लिख सकते हो, लेकिन अगर इसको तरतीब से लिखें तो टी प्लस टू और टी माइनस टू को इकट्ठा कर लो, यानी इसको और इसको, ठीक है, ये दोनों एक जैसे हैं तो इसको यहाँ पे लिख लेते हैं टी माइनस टू, बाकी जो है इनको वैसे ही लिख दो t square minus two t plus four और इधर आ जाएगा t square plus two t plus four, ठीक है। फार्मूलाज को मिटाना चाहो आप यहाँ से मिटा भी सकते हो, ठीक है, रहने भी दे सकते हो, तो वो आपकी मर्ज़ी है। ये आपका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आसान सा है ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिखा सोल्यूशन, क्वेश्चन उतारें तो x to the power six है plus y to the power भी सिक्स है, ठीक है। तो इसको कैसे करेंगे, क्यूब की फॉर्म में चेंज किया जा सकता है। एक्स स्क्वायर के पावर अगर थ्री रख दूँ तो वह एक्स सिक्स ही हो जाएगा और वाई स्क्वायर की पावर भी थ्री रख दूं तो मैं रख सकता हूं, क्यों? क्योंकि पावर पावर आपस में मल्टीप्लाई होती है तो टू थ्री the six ही होता है, ठीक है। अब यहाँ पे फार्मूला लग सकता है a cube plus b cube वाला, वो किसके इक्वल होता है, a plus b into a square minus a b plus b square के, ठीक है। तो फार्मूला में पुट कर लो, ये हमारा ए है, ये हमारा बी है। तो सबसे पहले क्या है, ए प्लस बी, तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है, उसके बाद प्लस वाई स्क्वायर, उसके बाद हमारे पास क्या आ जाएगा, स्क्वायर ब्रैकेट डाल लेते हैं, ए स्क्वायर, तो ए हमारे पास एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर हो गया, उसके बाद माइनस ए हमारे पास एक्स स्क्वायर है, बी हमारे पास वाई स्क्वायर है, उसके बाद प्लस वाई स्क्वायर का स्क्वायर और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। फर्दर आगे चलेंगे तो x square plus y square वैसे का वैसा, इधर ब्रैकेट्स ओपन करें तो x to the power two to the four होता है, उसके बाद minus x square y square हो जाएगा प्लस टू टू द फोर, तो वाई स्क्वायर हो जाएगा और यही आपका आंसर है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन जो है वो भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर सेवन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिखा जाएगा सोल्यूशन, और सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को एक बार दोबारा लिखें तो यहाँ पे आ जाएगा टू माइनस एक्स होल का cube plus y minus two whole का क्यूब।
अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे या यहाँ पे कौन सा फार्मूला लगेगा, तो देखिए यहाँ पर ए क्यूब और बी क्यूब वाला फार्मूला ही लगेगा। ये पूरा हम ए कंसीडर कर लेंगे और ये पूरा जो है हम बी कंसीडर कर लेंगे, ठीक है। और फिर A cube plus B cube वाला फार्मूला अप्लाई कर देंगे, ठीक है। मैं आपको ये लिखूंगा आगे तो आपको समझ में आएगा। इसको मिटा देते हैं। मिटाने के बाद अब मैं यहाँ पे आ, इसको फार्मूले जैसे फार्मूला लिख लेता हूँ। A cube plus B cube बराबर होता है ए प्लस बी और किसके इक्वल होता है A square minus A B plus B square, इसके इक्वल होता है, ठीक है। तो ये काफ़ी लंबा जाएगा, इसको थोड़ा पीछे से शुरू करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से शुरू कर लेते हैं। तो ए सबसे पहले क्या है, ए प्लस बी, तो हमारा ए ये है और बी ये है, ठीक है। तो हम लिखेंगे यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट डाल देते हैं। ए हमारे पास है टू माइनस एक्स, ये हो गया ए, उसके बाद प्लस बी हमारे पास है वाई माइनस टू, ये ए प्लस बी हो गया, ठीक है। अब आ जाएगा A square minus A B, ठीक है। तो ए हमारे पास क्या है, ए हमारे पास है टू माइनस एक्स, तो टू माइनस एक्स होल का स्क्वायर लिख लेंगे। उसके बाद माइनस ए बी, ए कितना है टू माइनस एक्स, बी कितना है वाई माइनस टू, और फिर plus y minus two whole का स्क्वायर आ जाएगा और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ बस थोड़ा सा अलग है, ये हमारे पास ए है, ठीक है, और ये हमारे पास बी है। इधर ए का स्क्वायर आ गया, इधर ए बी आ गया और इधर बी का स्क्वायर आ गया, ठीक है। तो बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि पिछले क्वेश्चंस फार्मूलाज के साथ हम करते चले आ रहे थे। तो ये सारा मिटा देते हैं। मिटाने के बाद अब इसको फर्दर आगे चलें तो ये हो जाएगा हमारे पास, ब्रैकेट्स ओपन कर लेते हैं। ब्रैकेट्स ओपन करेंगे तो टू माइनस एक्स बाहर प्लस है तो अंदर के साइन बदलेंगे नहीं, तो वाई माइनस टू जो है वो वैसे का वैसा लिख देंगे हम, ये ब्रैकेट क्लोज। इधर जो है अब फार्मूलाज ओपन होंगे, कैसे मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो y माइनस एक्स होल का स्क्वायर, तो यहाँ पे कौन सा फार्मूला लगेगा, तो माइनस है तो a माइनस बी होल का स्क्वायर, ये वाला फार्मूला लगेगा जो कि A square plus B square, दरमियान में माइनस है तो माइनस टू ए बी इसके इक्वल होता है, ठीक है। तो इस फार्मूले को मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। इस फार्मूले को अप्लाई करूँगा तो ये हो जाएगा ए का स्क्वायर, तो यानी कि टू का स्क्वायर, उसके बाद आ जाएगा एक्स का square minus two into first term क्या है टू, लास्ट टर्म क्या है एक्स। तो ये पूरा हमने फार्मूला यहाँ पे अप्लाई कर दिया, ठीक है। या कलर चेंज करके दिखाऊं तो ये फार्मूला जो है वो इसके इक्वल होता है। अब ये होने के बाद आगे अगर चलेंगे तो क्या हो जाएगा, अब इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करना होगा। तो हम रफ़ अमल में मल्टीप्लाई करके वैल्यू इधर लिख देते हैं, वरना काफ़ी लंबा हो जाएगा, गलती होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। इधर भी मल्टीप्लाई करवा सकते हैं, वो आपकी अपनी मर्ज़ी है। मैं मल्टीप्लाई करवा देता हूँ इसको यहाँ पे अलग से। जैसे हमारे पास है टू माइनस एक्स और वाई माइनस टू, तो मल्टीप्लाई क्या होगा, एक बार टू इस पूरी के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा और एक बार माइनस एक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो two into y minus two, एक बार टू को पूरी के साथ मल्टीप्लाई करवा दिया और एक बार एक्स को, सॉरी वाई माइनस टू है, वाई माइनस टू के साथ मल्टीप्लाई करवा दिया, ठीक है। मल्टीप्लाई करवाना आता होगा इसको एक बार इस पूरी के साथ, फिर एक्स को वाई माइनस टू मुकम्मल के साथ, फिर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा two y minus four minus x y, बाहर माइनस है तो अंदर प्लस हो जाएगा, तो प्लस टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये आया मल्टीप्लाई होने के बाद। तो इसको लिख देते हैं ऊपर, इसको मिटा देते हैं क्योंकि ये रफ़ अमल में ही तो है। और ये हिस्सा जो है क्या है, टू वाई माइनस फोर। तो अब यहाँ पे देखिए माइनस है तो हमें ब्रैकेट ज़रूर डालनी पड़ेगी, वरना क्या होगा, आ, क्योंकि बाहर माइनस होता है तो ब्रैकेट के अंदर वाले साइन बदलते हैं, तो इसलिए इस स्टेप में ब्रैकेट डाल देते हैं, अगले स्टेप में बदल लेंगे। तो बस सिंपल इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाया तो ये हमारे पास आ गया। इसको लिख रहे हैं तो ये हो जाएगा टू वाई माइनस फोर और उसके बाद आ जाएगा माइनस एक्स वाई, उसके बाद आ जाएगा प्लस टू एक्स, ठीक है। तो ये ब्रैकेट क्लोज। अब जो है हमारे पास क्या रह गया, इस लाइन को मिटा देते हैं। अब हमारे पास रह गया इसका स्क्वायर जो कि यहाँ पे लिख लेंगे, तो इसको मिटा देते हैं यहाँ से, ये गया मिट, मिटने के बाद इधर आ जाएगा प्लस, वही सबसे पहले क्या होगा y का स्क्वायर, उसके बाद क्या हो जाएगा माइनस, सॉरी प्लस, यानी कि y माइनस टू होल का स्क्वायर। तो a माइनस बी होल के स्क्वायर का फार्मूला लगेगा, पहले y स्क्वायर फिर उसके बाद प्लस टू का square minus two into y into two, ये आ जाएगा, ठीक है। तो ऊपर जगह कम रह गई, पीछे से थोड़ा और छोटा लिखना था। चलो आ, यहाँ पे टू होल का स्क्वायर और उसके बाद minus two into y into two और ये ब्रैकेट क्लोज। तो इसके बाद इसको मिटा देते हैं। मिटाने के बाद आगे अगर चलें तो अब ये सिंपल क्या आ जाएगा, प्लस टू माइनस टू से कैंसिल, तो पीछे बच जाएगा माइनस एक्स प्लस वाई, ठीक है। और इधर क्या आ जाएगा हमारे पास two two the four plus x square minus four x. अब ये बाहर ब्रैकेट के माइनस है तो अंदर वाले साइन बदल जाएंगे, तो minus two y minus four है तो ये प्लस फोर में हो जाएगा, ये प्लस एक्स वाई में हो जाएगा और ये माइनस के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा तो माइनस टू एक्स। इधर अगर चले तो ये क्या है हमारा वाई स्क्वायर, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस वाई स्क्वायर, उसके बाद टू टू द कितना होता है फोर, और ये हो जाएगा minus two the four, four y हो जाएगा, तो यहाँ पे फोर वाई हमने लिख दिया और ये ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। तो सारी ब्रैकेट्स मैंने ओपन कर ली। ओपन करने के बाद अब माइनस की वैल्यू को बाद में लिखें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं y minus x, ठीक है, एक ही बात तो है, बस y plus का था तो इसलिए शुरू में लिख दिया। और इनको थोड़ा सॉर्ट आउट करें तो आ, क्या है, नंबर नंबर के साथ ऐड होगा तो फोर इधर है और फोर किधर है, फोर इधर भी है और इधर भी है, तो चार चार आठ और चार बारह, तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेल्व। उसके बाद एक्स स्क्वायर की एक ही वैल्यू है तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर आ गया। फोर एक्स की कितनी है, एक ये एक ये, तो ये कितना हो जाएगा फोर और टू माइनस माइनस फोर और माइनस टू माइनस सिक्स वाई, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस सिक्स वाई। उसके बाद आगे चलें तो वाई की कितनी है, एक ये और एक ये, तो ये हो जाएगा minus sorry minus six x आएगा ना, पहले तो एक्स कर रहे थे, और यहाँ पे आ जाएगा माइनस सिक्स वाई। उसके बाद प्लस एक्स वाई की एक ही वैल्यू है तो ये आ गया। उसके बाद पीछे ओनली वाई स्क्वायर बचा तो ये वाई स्क्वायर आ गया, ठीक है। तो यहाँ तक हो गया ये सवाल। अब जो है तकरीबन ख़त्म हो गया। अरेंज करके लिख दो, अरेंज करें तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा y minus x into x square की लिख देते हैं, फिर प्लस वाई स्क्वायर लिख देते हैं, उसके बाद x की लिख देते हैं, फिर माइनस सिक्स वाई लिख देते हैं, फिर प्लस एक्स वाई, फिर उसके बाद प्लस ट्वेल्व बचा तो ये लिख दिया, और ये हमारा आंसर। तो one two three four five six, one two three four five six, ये पूरी टर्म्स है, इनको गिन लीजिएगा कहीं एक मिस कर दो। तो इसके साथ ही आप लोगों का ये क्वेश्चन ख़त्म हो गया। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये समझ में आया होगा। तो क्वेश्चन नंबर एट आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिखा जाएगा सोल्यूशन, उसके बाद क्वेश्चन को दोबारा लिखें तो sixty four into x plus y whole का क्यूब माइनस जी होल का क्यूब। अब आ, इसको कैसे करेंगे, यहाँ पे भी फार्मूला लग सकता है a cube minus b cube वाला। कैसे, जैसे four multiply by four multiply by four equal होता है सिक्सटी फोर के, ठीक है। तो मैं फोर का क्यूब भी लिख सकता हूँ। तो four into x plus y को एक साथ करने के बाद ऐसे स्क्वायर ब्रैकेट डाल के मैं ऊपर क्यूब लिखूँगा तो मेरा काम चल जाएगा। क्यों? क्योंकि फोर भी थ्री टाइम्स हो गया और एक्स प्लस वाई भी थ्री टाइम्स हो गया, और यहाँ पे माइनस जेड, और इसको भी मैं क्यूब क्यूब में कन्वर्ट कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ब्रैकेट डाली, यहाँ पे डाली और ये थ्री। अब आप देखिए ये फार्मूला बन गया हमारा। तो फार्मूला रफ अमल में आप लिख लीजिएगा ताकि आप ए क्यूब और उसके बाद माइनस का है तो माइनस बी क्यूब ये इक्वल होता है हमारे पास a minus b into a square plus a b plus b square के, ठीक है। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे तो पीछे से शुरू करना पड़ेगा थोड़ा सा। सबसे पहले है हमारे पास a minus B, ये पूरा हमारे पास a है और ये पूरा हमारे पास b है, ठीक है। तो लिखूंगा तो आपको समझ में आना चाहिए। आ, जैसे अगर मैं यहाँ पे लिखूँ four into x plus y, ठीक है, उसके बाद a minus B है ना तो दरमियान में माइनस ठीक है, और दूसरा बी हमारे पास z है तो यहाँ पे z डाल दिया और ये स्क्वायर ब्रैकेट डाल दी, तो ये हमारे पास हो गया a माइनस बी, ठीक है। उसके बाद ए स्क्वायर हमें चाहिए तो ए स्क्वायर के लिए हम क्या करेंगे, four into x plus y और ये इसका यहाँ पे स्क्वायर ले लेते हैं, ठीक है। अब ये यहाँ पे दो ब्रैकेट्स डालेंगी, एक हम स्क्वायर ब्रैकेट डाल रहे हैं तो इधर हम मिडल ब्रैकेट इस्तेमाल कर लेते हैं, ठीक है। तो ए होल का स्क्वायर हो गया, उसके बाद जो है प्लस ए बी, ए हमारे पास क्या है four into x plus y और बी हमारे पास क्या है z, तो यहाँ पे साथ में z आ गया। उसके बाद क्या आ जाता है प्लस बी स्क्वायर, तो बी हमारे पास z है तो यहाँ पे z का स्क्वायर आ जाएगा और ये मिडल ब्रैकेट तो नहीं, सॉरी, अब स्क्वायर ब्रैकेट ही रह गई तो ये क्लोज हो गई, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। ये हमारे पास ए स्क्वायर है, ये हमारे पास ए बी है और ये हमारे पास बी स्क्वायर है और ये ए माइनस बी है, ठीक है। तो अब उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा आप लोगों को। तो इसको यहाँ से मिटा लेते हैं, ये गया यहाँ से मिट, मिटने के बाद उसके बाद आगे अगर चलें तो अब यहाँ पे आ जाएगा यही स्क्वायर ब्रैकेट वैसे की वैसी, या आप स्मॉल से भी चल सकता है काम क्योंकि फोर जो है अंदर मल्टीप्लाई हो रहा है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा four x plus four y minus z, ठीक है। ये पहला हिस्सा हो गया। दूसरे हिस्से में चलें तो यहाँ पे भी अंदर मल्टीप्लाई हो रहा है फोर, तो ये हो जाएगा four x plus four y और ये हो गया होल का स्क्वायर प्लस इधर भी मल्टीप्लाई हो रहा है तो ये हो जाएगा फोर एक्स, चलो अगले स्टेप में कर लेते हैं, प्लस फोर वाई, अगले स्टेप में z को भी मल्टीप्लाई कर लेंगे, प्लस यहाँ पे आ जाएगा z square और ये ब्रैकेट क्लोज। आगे चलें तो four x plus four y minus z और ये ब्रैकेट क्लोज। अब यहाँ पे फार्मूला लगेगा कौन सा, ए प्लस बी होल का स्क्वायर, ठीक है। मैं इसको मिटा देता हूँ। आ, कौन सा कि ए प्लस बी होल का स्क्वायर बराबर होता है a square plus b square plus two a b, ठीक है। आ, दरमियान में प्लस है तो इसलिए प्लस टू ए बी आया, तो वो यहाँ पर लगा देंगे हम। तो ये स्क्वायर ब्रैकेट एक हो जाएगा फर्स्ट टर्म का स्क्वायर, फिर प्लस लास्ट टर्म का स्क्वायर, फिर plus two into first term four x है, लास्ट टर्म फोर वाई है, तो ये पूरा हमने फार्मूला लिख लिया। इसके बाद z को अंदर मल्टीप्लाई करवाएंगे इस हिस्से में, ठीक है। तो इस हिस्से में z को मल्टीप्लाई करवाएं तो क्या हो जाएगा, four x z plus four y z, ठीक है, और प्लस जेड स्क्वायर था तो ये जेड स्क्वायर आ गया और ये ब्रैकेट क्लोज। फर्दर आगे चलेंगे तो four x plus four y minus z bracket close. उसके बाद यहाँ पे four four the sixteen x square plus sixteen y square और ये हो जाएगा plus four four the sixteen, sixteen to the thirty two, तो thirty two एक्स वाई, उसके बाद आ जाएगा plus four x Z plus four Y Z plus Z square और ये ब्रैकेट क्लोज। तो इसके साथ ही आपका ये क्वेश्चन मुकम्मल हुआ। यहाँ पे आप आंसर लिख दीजिए और इस रफ़ अमल को लिखे रहने दीजिए या मिटा दीजिए, आपकी मर्ज़ी है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन जो है वो भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर 9 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। अब ये एक्सप्रेशन जो है पिछले तमाम एक्सप्रेशन से या पिछले तमाम क्वेश्चन से मुख्तलिफ है। क्यों मुख्तलिफ है? क्योंकि इस एक्सरसाइज में जैसे कि वीडियो के शुरू में मैंने बताया था तीन किस्म के एक्सप्रेशंस को फैक्टराइज करना सिखाया गया है, तो ये सेक-, ये आपकी सेकंड टाइप है, ठीक है। तो इस किस्म की पहचान क्या है? सबसे बड़ी पहचान ये है कि इसमें चार टर्म्स होती हैं, ठीक है, बाकी किसी में चार टर्म्स नहीं होती। इससे पहले जो आप कर रहे थे उसमें दो टर्म्स होती थी, लेकिन इसमें चार हैं। तो पहचान एक ये भी है। बाकी, आ, फार्मूला इस इन चार टर्म्स को सॉल्व करने के लिए जो फार्मूला आप इस्तेमाल करोगे वो अगर याद होगा तो वो इसके साथ मैच होता है, तो ये भी एक पहचान है। तो फार्मूलाज कौन से इस्तेमाल होते हैं इन एक्सप्रेशंस को सॉल्व करने के लिए, तो वो आप पहले मैं यहाँ लिख देता हूँ, अच्छे से याद कर लीजिए, उसके बाद आप ये सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। जैसे एक फार्मूला तो होता है, अब मैं यहाँ पर लिखूँ ए प्लस बी होल का क्यूब, ठीक है, ये बराबर होता है ए क्यूब, उसके बाद प्लस थ्री ए बी, ठीक है, फिर प्लस, फिर थ्री ए बी और फिर प्लस और फिर बी क्यूब, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं हम, एक बार ए के ऊपर स्क्वायर डाल देते हैं और एक बार बी के ऊपर स्क्वायर डाल देते हैं, ठीक है। तो प्लस का तो याद करना आसान होता है कि हर तरफ प्लस ही आता है और एक बार ए के ऊपर स्क्वायर आता है और एक बार बी के ऊपर स्क्वायर आता है। अब माइनस के अंदर थोड़ा सा आपको याद रखना पड़ेगा, जैसे ए माइनस बी होल का क्यूब जो होता है ये बराबर होता है ए क्यूब, उसके बाद माइनस थ्री ए बी, उसके बाद प्लस थ्री ए बी, उसके बाद फिर माइनस बी क्यूब, ठीक है, फिर ए के ऊपर स्क्वायर और बी के ऊपर स्क्वायर। अब मैंने कैसे याद रखा हुआ है इसको, या हर किसी का एक अपना तरीका होता है, लेकिन मेरे मुताबिक ऐसे याद कर लीजिए आप, जब भी माइनस का फार्मूला हो तो आप ऐसा देखिए, प्लस माइनस प्लस माइनस, तो एक ये सीक्वेंस याद कर लीजिए, प्लस माइनस प्लस माइनस, ठीक है। तो इसी तरतीब से आ, मैं अपने स्टूडेंट्स को ऐसे ही बताता हूँ, इसी तरतीब से ये फार्मूला अपने जहन में रखिएगा और तमाम क्वेश्चंस को आप इजीली सॉल्व कर लोगे, ठीक है। और पहचान के बारे में हम बात कर रहे थे, अगर आप देखेंगे तो इसमें एक ये क्यूब वाली है, एक ये क्यूब वाली है, एक बार इस पे स्क्वायर है, एक बार इस पे स्क्वायर है, तो ये भी पहचान हो सकती है, लेकिन असल पहचान यही है कि चार टर्म्स हों, ठीक है, तो उसको हम इन फार्मूलाज की मदद से सॉल्व करते हैं, ठीक है। और दूसरा ये बात अहम, अगर दरमियान में कहीं पे माइनस आ जाए तो इट्स मीन कि ए माइनस बी होल का क्यूब ये वाला फार्मूला लगेगा, प्लस के अंदर जो है वो सारे ये वाली, आ, टर्म्स जो होती हैं प्लस की ही होती हैं, ठीक है। तो ये चीज़ I hope, आ, बाकी कुछ ऐसा है नहीं जो इसमें बताने के लायक हो, बस क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है।
तो आ, ये चीज़ आप लोगों को पहले भी बताई थी कि क्वेश्चंस इस शक्ल में हैं आपके, आपने उसको इस शक्ल में चेंज करना है। तो जैसे इस शक्ल से इस शक्ल में पहुंचेंगे तो क्वेश्चन फैक्टराइज हो जाएगा। जैसे इसकी फैक्टराइजेशन करनी है ना, तो फैक्टराइजेशन का मतलब क्या होता है, इसको मल्टीप्लिकेटिव फॉर्म में लेकर आ जाओ। तो आ, ये देखिए ये इसकी मल्टीप्लिकेटिव फॉर्म हो जाएगी। बाकी मैं सॉल्व करता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगी, उम्मीद करता हूँ। तो आ, यहाँ पर अब सॉल्व करने के लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो इधर सोल्यूशन लिखूँगा, ठीक है। क्वेश्चन छोटे से हैं, बस थोड़ा ध्यान रखिएगा। उसके बाद जो है 27 क्वेश्चन एक बार लिख लेते हैं, 27 P cube plus 144 P Q square, उसके बाद minus one hundred eight P square Q, उसके बाद माइनस सिक्सटी फोर क्यू क्यूब, ठीक है। अब जैसे ही क्वेश्चन लिखा इसके बाद आप रफ अमल में फार्मूला लिख लीजिए ताकि आप उसको उसके मुताबिक अरेंज कर सको, ठीक है। जैसे फार्मूला अब यहाँ पे क्योंकि माइनस इस्तेमाल हुआ है तो it's mean A minus B whole का क्यूब वाला फार्मूला लगेगा। तो वो किसके इक्वल होता है, आ, यहाँ पे अगर लिखूँ ए माइनस बी होल का क्यूब बराबर होता है ए क्यूब, उसके बाद minus three A B plus three A B और माइनस बी क्यूब, एक बार ए के ऊपर स्क्वायर और एक बार बी के ऊपर स्क्वायर, ठीक है। तो अब जो है आप क्या करेंगे, आपने सिंपल एक काम करना है कि इस वाली एक्सप्रेशन को सेम ऐसे ही कन्वर्ट कर दो और आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। जैसे अब आप देखिए इधर ए क्यूब है और लास्ट में बी क्यूब है, तो हम भी ऐसे ही करेंगे। इस क्वेश्चन में पहले से ही फर्स्ट और लास्ट जो है वो आप क्यूब की टर्म मौजूद है, ठीक है। उसके बाद अब हम ऐसा करते हैं कि माइनस की पहले कर लेते हैं और प्लस की बाद में कर लेते हैं, ठीक है, ताकि फार्मूले के मुताबिक आप इजीली चेक भी कर सको उसे, ठीक है। इसलिए तरतीब दे रहे हैं इसको। तो एक स्टेप में तरतीब देना ज़रूरी नहीं होता, लेकिन मैं इसलिए दे रहा हूँ ताकि हर क्वेश्चन जो है ईजीली आप सॉल्व कर दो। तो जैसे 27 पी क्यूब है, इसके बाद जो है फार्मूले में माइनस वाली टर्म आती है तो हम माइनस की उठा लेते हैं। तो माइनस की इधर है one hundred eight P square Q, उसके बाद पॉजिटिव लिखते हैं तो 144 पी क्यू स्केयर, ठीक है। उसके बाद लास्ट क्यूब की टर्म जो है 64 क्यू क्यूब है। तो अब आप देख, अब आप मैच करके देख सकते हो, ये माइनस की है, ये प्लस की है और माइनस का क्यूब है, ये माइनस की है, ये प्लस की है और माइनस का क्यूब है, ठीक है। तो अब हम इजीली इसको ब्रैकेट्स के फॉर्म में लिख सकते हैं। कैसे, देखिए आप 27 जो है किसका क्यूब, हमें क्यूब के अंदर चेंज करना है ना, तो 27 किसका क्यूब होता है, 3 का क्यूब होता है। तो 27 की जगह मैं 3p लिख दूं और ऐसे होल का क्यूब डाल दूं तो इट्स मीन के मैं ऐसा लिख सकता हूं। क्यों? क्योंकि ये इसके इक्वल ही होता है, ठीक है।
उसके बाद आगे अगर चलें तो अब सिंपल आपने क्या करना है, फर्स्ट टर्म लिख दी, उसके बाद लास्ट 64 जो है वो किसका क्यूब होता है, वो 4 का होता है। फोर फोर द सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर द सिक्सटी फोर होता है। तो यहाँ पे फोर क्यू ऐसे होल का क्यूब डाल दूँ। तो आ, ये देखिए फर्स्ट क्यूब में लिख लिया, लास्ट क्यूब में लिख लिया। अब बाकी आप इजीली सोचने की ज़रूरत नहीं है, चेक कर लेंगे। आप सिंपल फार्मूले के अकॉर्डिंगली लिखते जाएं इसको। जैसे कि पहले क्या है, माइनस थ्री ए स्क्वेयर, तो यहाँ पे माइनस थ्री ए, ठीक है, ए हमारा क्या है थ्री पी, ठीक है, ये हमारा ए है। अगर आप यहाँ पे भी देखेंगे ये ए है और ये बी है, ठीक है। तो इसी तरह ये हमारा ए हो जाएगा और ये हमारा क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो इसके बाद क्या है, थ्री ए, ए हमारे पास थ्री पी है तो यहाँ पे लिख दो थ्री पी, और बी हमारे पास कितना है, फोर क्यू, ठीक है, तो यहाँ पे लिख दो फोर क्यू। उसके बाद ये देखिए फोर क्यू लिख दिया, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे फिर प्लस थ्री ए बी है तो यहाँ पे फिर प्लस लिख देंगे, थ्री ए कितना है थ्री पी, ठीक है। इसको थोड़ा पीछे करके लिखना चाहिए था मुझे, आ, चलो थोड़ा पीछे कर देते हैं इसको। तो इसको यहाँ से पकड़ते हैं और यहाँ पे थोड़ा पीछे कर दिया, ठीक है। अब थ्री पी, थ्री पी के बाद आ, बी हमारे पास क्या है फोर क्यू, तो यहाँ पे फोर क्यू आ गया, ठीक है। तो मैं आपको फर्दर बताता हूँ ताकि आप लोग अच्छे से समझ सको इस बात को। देखिए ये हमारा ए क्यूब हो गया, ठीक है, ये माइनस थ्री ए हो गया, ये बी हो गया, ये प्लस थ्री, ये ए हो गया और ये बी हो गया और ये माइनस बी क्यूब हो गया, ठीक है। सॉरी ब्रैकेट डाल देता हूँ। तो देखिए सेम ऐसे ही मैंने किया है। अब आप क्या करते हैं, इसमें पहले के ऊपर ए के ऊपर स्क्वायर पहले और फिर बी के ऊपर स्क्वायर, तो आप यहाँ पे भी ऐसे ही कर देंगे। पहले ए हमारा थ्री पी है, इसके ऊपर स्क्वायर डाल दो, और अगली टर्म में बी हमारा फोर क्यू है तो इसके ऊपर स्क्वायर डाल दो। तो जैसे ही आप इस तरह से मुकम्मल कर, यानी आपने करना क्या है, मैं जो आ, वीक बच्चों के लिए कोशिश कर रहा हूँ बताने की, बस पहली और लास्ट जो है आप क्यूब की फॉर्म में लिख लो। उसके बाद तो सिंपल है कि थ्री लिखोगे, यहाँ भी थ्री लिखोगे, यहाँ पहली, यहाँ दूसरी, यहाँ पहली, यहाँ दूसरी, सिंपल। फिर पहली के ऊपर स्क्वायर, दूसरी के ऊपर स्क्वायर, तो एक सीधा सा है। ये करने के बाद आप इसको चेक भी कर लो कि मैंने ये जो किया है सही किया है। तो अगर इसको चेक करें तो यही आना चाहिए ना मेरे पास। तो आ, थ्री का स्क्वायर कितना होता है नाइन, नाइन थ्री का कितना होता है ट्वेंटी, कैलकुलेटर हमें चाहिए होगा। तो देखिए आ, ये आ गया हमारा कैलकुलेटर। आ, थ्री का स्क्वायर कितना होता है नाइन, नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई कर दो तो nine multiply by three is equal to आ गया ट्वेंटी सेवन। उसके बाद यहाँ फोर है तो इसको फिर फोर से भी मल्टीप्लाई कर दो तो ये हमारे पास आ जाएगा वन हंड्रेड एट। तो आप देख सकते हैं कि वन हंड्रेड एट है, ठीक है। तो यहाँ पे चेक ज़रूर कर लीजिएगा वरना आपको पता भी नहीं चलेगा आपका क्वेश्चन गलत हो गया। One hundred eight P square Q बन रहा है। तो आप देखिए यही जो है यही तो है, अगर ये इसके इक्वल आ रहा है, ठीक है, ब्रैकेट्स की आ, जो वैल्यूज़, तो it's mean आपका क्वेश्चन ठीक है। तो जैसे इसको चेक किया है ऐसे ही मैं अगले हिस्से को चेक कर लेता हूँ। अगले को कैसे करूँगा, फोर फोर दा कितना होता है सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री दा कितना होता है, यहाँ पे कैलकुलेटर हमें दोबारा चाहिए होगा, सिक्सटीन मल्टीप्लाई बाय थ्री, ठीक है, तो फोर्टी एट, तो फिर उसके बाद फिर थ्री के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, मल्टीप्लाई बाय थ्री, तो हमारे पास आ गया वन हंड्रेड फोर्टी फोर। तो अब आप देखिए यहाँ पे क्या आया, one hundred forty four P Q square, तो आपके पास यही आ गया, ठीक है। तो इट्स मीन के ये हिस्सा इसके बराबर हो गया, ये हिस्सा इसके बराबर हो गया, ये हिस्सा इसके बराबर हो गया, ये हिस्सा या ये टर्म इसके बराबर हो गया। इसीलिए मैंने तरतीब दी थी ताकि आप फार्मूले के अकॉर्डिंगली इसको ईजीली सॉल्व कर सको। और अब जो है जैसे फार्मूले के अंदर आप लोगों ने देखा है कि ये वाला एंड अगर इस तरह से लिखा हुआ हो तो हम उसको इस तरह से भी लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये दोनों एंड जो हैं आपस में एक दूसरे के आप देख सकते हैं इक्वल का साइन है, इक्वल हैं, ठीक है। तो इसकी जगह जो है अब मैं इस तरह की शक्ल में लिख दूंगा, ठीक है। तो इस तरह की शक्ल में क्या, यहाँ पे ए माइनस बी होल का क्यूब है, तो हमारे पास ए ये है, बी ये है, और ओबियसली बात है माइनस का फार्मूला लगा है तभी तो यहाँ माइनस है, तो इसको मैं सिंपल ऐसे लिख दूंगा, three P minus four Q whole का क्यूब, और यही आपका आंसर हो जाएगा। इस रफ अमल को लिखा रहने दीजिएगा या बाय यूजिंग फार्मूला लिखने के बाद क्वेश्चन में भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मेरे लिहाज से ये क्वेश्चन ख़त्म हो गया। तो सिंपल आपने क्या करना है, आ, इसको पहले स्टेप में अरेंज करो, दूसरे स्टेप में इसे अरेंज, सॉरी पहला स्टेप तो यहाँ है ना, पहले स्टेप में अरेंज करो और दूसरे स्टेप में फार्मूले की शेप में लिखो, और तीसरा अब आप देख सकते हो three P minus four Q के ऊपर क्यूब है, इसका मतलब क्या है कि three P minus four Q three times है, ठीक है, माइनस फोर क्यू और three P minus four Q, ठीक है। तो ये हमारे पास एक्सप्रेशन थी, ये इसको हमने मल्टीप्लिकेटिव फॉर्म में चेंज कर दिया। तो आ, किसी भी एक्सप्रेशन को मल्टीप्लिकेटिव फॉर्म में चेंज करने को ही फैक्टराइजेशन करना कहा जाता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन जो है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। सबसे आसान ये क्वेश्चन है अगर समझ में आए तो। आ, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिखा जाएगा सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को एक बार दोबारा लिखें तो eight P cube plus Q cube, उसके बाद आ जाएगा plus twelve P square Q plus six P Q square, ठीक है। तो अब क्योंकि यहाँ पे सारे प्लस के साइन है तो इट्स मीन के प्लस वाला फार्मूला लगेगा। फार्मूला जो है आ, यहाँ पे आ, देख लेते हैं कि कौन सा लगेगा, ए प्लस बी होल का क्यूब ये लगेगा, ठीक है। आ, ये किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है A cube plus three A B plus three A B plus B cube, एक बार ए के ऊपर स्क्वायर, एक बार बी के ऊपर स्क्वायर, ठीक है। क्योंकि चार टर्म्स हैं इसलिए ये फार्मूला लग रहा है। आप ऐसे भी आप पहले तो पहचानना है कि कौन सा फार्मूला लगेगा, क्योंकि चार टर्म्स हैं इसलिए ये फार्मूला लगेगा। अब हम इसको अरेंज करेंगे अरेंज करेंगे तो पहले ए क्यूब होता है, लास्ट में बी क्यूब होता है और फिर उसके बाद ए स्क्वायर वाली होती है और फिर बी स्क्वायर वाली वैल्यू होती है, ठीक है। तो ऐसे ही करेंगे। आ, सबसे पहले एट पी क्यूब, ये क्यूब वाली वैल्यू है ना, तो इसको पहले लिख लेते हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे इक्वल का साइन डाल देते हैं, और लास्ट में यहाँ पे लिख देते हैं प्लस क्यू क्यूब, ठीक है। तो क्यूब वाली दोनों एंड में आ गई, ये वाली और ये वाली, ठीक है। अब यहाँ पे कौन सा आएगा जिसमें ए स्क्वायर, ए हमारा ये बनेगा ना, ठीक है। तो यहाँ पे होता है थ्री ए बी, तो ए वाली पहले है, तो जिसमें पी होगा वो, यानी कि सिंपल सी बात है ना कि थ्री ए बी आएगा। तो ए में क्या लिखेंगे, यहाँ वाली वैल्यू ना, तो जिसमें, और यहाँ पे क्या होता है, स्क्वायर होता है। अगर आप यहाँ पे भी देख सकते हो कि थ्री ए स्क्वायर, तो इट्स मीन के पी के ऊपर स्क्वायर होना चाहिए, वो इसके बाद आएगा, ठीक है। तो स्क्वायर वाली जो है वो आ, कौन सी है, पी के ऊपर ये वाली, ठीक है। तो इसके बाद हम आ, ये लिखेंगे plus twelve P square Q, ठीक है। अब आप देख सकते हो ये ए था और ए स्क्वायर बनेगा, तो ये ये प्रैक्टिस से आ जाएगा। आप कहें सर हमें तो नहीं पता चल रहा, पहले आप चार पांच सवाल कर लें ये जितने भी हैं, उसके बाद आपको ये क्वेश्चन करने में आसानी होगी, तरतीब देने में आसानी होगी। तरतीब देना ज़रूरी नहीं है, लेकिन मैं इसलिए देता हूँ ताकि आपकी गलती के चांसेस कम हो जाएं और आप इजीली एक बार समझ में आ गए तो बिना तरतीब के भी आप इसे सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो पीछे कौन सी वैल्यू बच गई हमारे पास, सिक्स पी क्यू स्क्वायर, ये बच गए, ठीक है। तो क्यू क्यूब ज़्यादा दूर ही लिख दिया मैंने, इसको थोड़ा सा करीब कर देता हूँ, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस क्यू क्यूब, ठीक है। इसके बाद अब क्या करेंगे, अब तरतीब देने का फ़ायदा होगा, टू पी होल का क्यूब जो होता है वो इसके इक्वल आ जाएगा, यानी टू का क्यूब एट होता है। और यहाँ पे क्या करेंगे हम, यहाँ पे क्यू का क्यूब लिख लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा प्लस ए क्या है हमारे पास टू पी, तो यहाँ पे टू पी आ गया, बी हमारे पास क्या है क्यू, तो यहाँ पे आ गया क्यू। उसके बाद फिर प्लस, फिर थ्री, ए हमारे पास क्या है टू पी, बी हमारे पास क्या है क्यू, तो यहाँ पे आ गया क्यू। तो अब आप देख सकते हो मैंने आसानी से इसको तरतीब दे लिया, इसीलिए ये हमारा ए था, ये हमारा बी था। तो अब देखिए थ्री ए बी यानी कि ये वाली वैल्यू और फिर ये वा-, I hope पिछला क्वेश्चन अच्छे से समझा तो सारी बात समझ में आ रही होगी। और उसके बाद स्क्वायर डालना है तो पहले ए के ऊपर स्क्वायर होता है तो ये हमारे ए है, और फिर लास्ट वाली बी होती है तो ये हमारी बी है, तो इनके ऊपर स्क्वायर डालिए। अब इनको मैच करके देखते हैं कि हमारा क्वेश्चन मैच करना कंपलसरी है, ठीक है। तो इनको मैच करके देखें तो क्या होगा, टू टू द फोर और फोर थ्री द ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व पी स्क्वायर क्यू आता है, तो यहाँ पे ट्वेल्व पी स्क्वायर क्यू। तो अब देखें यही आपके पास वैल्यू। इधर देखें तो थ्री टू द कितना होता है, सिक्स पी क्यू स्क्वायर होता है, तो देखिए ऊपर भी यही वैल्यू है। तो इट्स मीन कि हमारी जो भी हमने ब्रैकेट्स में वैल्यू पुट की है वो सारी की सारी ठीक है, ठीक है। तो अब इसको फार्मूले की शेप में लिख देंगे, क्योंकि अगर कहीं पे कोई एक्सप्रेशन इस तरह से लिखी हुई है तो उसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, क्योंकि ये इजाज़त हमें फार्मूला देता है, ठीक है। तो फार्मूले के अकॉर्डिंगली क्या लिखेंगे, ए हमारा क्या है टू पी, तो यहाँ पे आ गया टू पी, तो सारी वैल्यूज़ प्लस की हैं तो प्लस का फार्मूला बन रहा है, और लास्ट वैल्यू क्यू है तो ये क्यू, तो ये होल का क्यूब लिख दिया और यही आपका आंसर हो गया क्योंकि आपकी एक्सप्रेशन जो है फैक्टराइज हो चुकी है। तो क्वेश्चन नंबर 11 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिखना होगा सोल्यूशन, उसके बाद क्वेश्चन को एक बार उतारेंगे 125 x cube minus y cube minus seventy five x square y plus fifteen x y square, ठीक है। तो ये हमारे पास एक्सप्रेशन है। तो क्योंकि इसमें चार टर्म्स हैं तो इसलिए फार्मूला इस्तेमाल होगा ए माइनस बी होल का क्यूब, क्योंकि यहाँ पे माइनस है तो इसलिए माइनस का फार्मूला लगेगा। तो फार्मूला एक बार लिख लेते हैं ताकि आप उसके साथ रिलेट कर सको। तो ए माइनस बी होल का क्यूब ये फार्मूला लगेगा। तो इसमें क्या होता है ए क्यूब, उसके बाद क्या होता है माइनस थ्री ए बी, फिर प्लस थ्री ए बी और फिर माइनस बी क्यूब, ठीक है। कैसे याद रखना है प्लस माइनस की अरेंजमेंट, पहले प्लस का नंबर होता है, फिर माइनस का नंबर होता है, फिर प्लस का नंबर होता है, फिर माइनस का टर्म होता है, ठीक है। तो इस तरह से प्लस माइनस प्लस माइनस जैसे कि पहले क्वेश्चन में बताया था तो याद आ गया होगा। उसके बाद यहाँ पे ए के ऊपर स्क्वायर और यहाँ पे बी के ऊपर स्क्वायर। तो इसी तरह से इसको तरतीब दे लेंगे। सबसे पहले क्यूबिक वाले नंबर लिखेंगे तो 125 एक्स क्यूब आ गया। उसके बाद सेकंड क्यूब का ये नंबर है या ये टर्म है तो इसको लास्ट में लिख लेते हैं, तो ये माइनस वाई क्यूब आ गया। उसके बाद पहले माइनस का टर्म आएगा तो ये माइनस का टर्म है ना और ये पॉजिटिव है, तो पहले माइनस का टर्म लिख लेंगे तो minus seventy five x square y, उसके बाद पॉजिटिव तो फिफ्टीन एक्स वाई स्क्वायर, ठीक है। तो इस तरह से ये अरेंज हो गया हमारा। कैसे अरेंज मुझे कैसे पता चला, सिंपल सी बात है, पहले प्लस का टर्म होता है, फिर माइनस का होता है, फिर प्लस का होता है, फिर माइनस का होता है, और वो चीज़ मैंने यहाँ से देख के मालूम की, ठीक है। तो माइनस थ्री क्यूब ज़्यादा फासले पर है, इसको थोड़ा करीब कर लेते हैं, तो ये आ जाएगा माइनस वाई क्यूब, ठीक है। अब इसको क्यूबिक फॉर्म में लिख लें, वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव जो है फाइव का क्यूब होता है, तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव एक्स होल का क्यूब, ठीक है, और इधर जो है वो कितना आ जाएगा माइनस वाई होल का क्यूब। तो ये हमारा ए है, ये हमारा बी है। तो चलिए अब तो आसान है, माइनस थ्री ए क्या है फाइव एक्स, तो फाइव एक्स लिखा, बी क्या है वाई, तो यहाँ पे वाई लिखा, उसके बाद प्लस थ्री, फिर ए क्या है फाइव एक्स, तो फाइव एक्स लिखा, और बी हमारे पास वाई है तो यहाँ पे वाई लिखा, और ये बात ख़त्म हो गई, ठीक है। उसके बाद स्केयर डालने हैं तो यहाँ पे स्केयर डाला और एक बार यहाँ पे स्केयर डाला, तमाम अरेंजमेंट्स हो गए। अब चेक करना है कि क्वेश्चन सही जा रहा है या नहीं, तो फाइव फाइव the twenty five, twenty five को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवेंटी फाइव आ जाएगा, सेवेंटी फाइव एक्स वाई। तो ये सॉरी एक्स के ऊपर स्केयर भी है ना, तो यहाँ पे स्केयर, तो देखिए ये इस जैसा है, तो इट्स मीन के हमारा साइन भी देखने होते हैं, सॉरी आप देखिए यहाँ पे माइनस है, तो ये इस जैसा है, तो इट्स मीन कि हमारा ये वैल्यू तो सही है, ठीक है। अगली वैल्यू की तरफ चलें तो इसको मिटा देते हैं, उसको चेक करते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, फाइव थ्री दा कितना होता है फिफ्टीन एक्स वाई स्क्वायर, तो ये जो है प्लस की वैल्यू थी, आप यहाँ पे भी देख सकते हो प्लस की वैल्यू ही है, तो इट्स मीन कि हमने तमाम चीज़ें, तमाम वैल्यूज़ जो हैं वो सही पुट की हैं। तो अब हम इसको कन्वर्ट कर देंगे, जैसे कि फार्मूला कहता है कि अगर कोई एक्सप्रेशन ऐसी हो तो उसको ऐसे भी लिख सकते हो, तो इसी चीज़ को इस्तेमाल करते हुए मैं ए क्या है हमारे पास फाइव एक्स, बी क्या हमारे पास वाई, तो ये दोनों लिखने के बाद ऊपर क्यूब डाल दूंगा और ये आंसर हो जाएगा हमारा। और ये रफ अमल में आप लिख ही दीजिएगा या फिर इसको मिटा दीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिखा जाएगा सोल्यूशन, उसके बाद क्वेश्चन को लिखें तो पी क्यूब है minus nine P square Q है plus twenty seven P Q square है minus twenty seven Q cube है, ठीक है। तो क्योंकि प्लस माइनस दोनों साइंस इस्तेमाल हो रहे हैं तो इट्स मीन यहाँ पे फार्मूला लगेगा माइनस वाला, ठीक है। तो वो कौन किसके इक्वल होता है, ए माइनस बी होल का क्यूब बराबर होता है ए क्यूब, उसके बाद आ जाएगा minus three A B plus three A B और ये माइनस बी क्यूब, ठीक है। तो एक बार ए के ऊपर स्क्वायर, एक बार बी के ऊपर स्क्वायर, ठीक है। तो याद रहेगा ना, प्लस माइनस प्लस माइनस, इस तरह से तरतीब हमने रखनी है निचली वाली, ये जो क्वेश्चन है इसके अंदर भी, ठीक है। तो इसको तरतीब दें तो सबसे पहले क्यूब की लिखते हैं तो पी क्यूब लिख लिया, उसके बाद सेकंड क्यूब जो है वो पहले से ही लास्ट में, ये अच्छी बात है, तो इसको चलो एंड में लिख लेंगे अभी, आ, या लिखें तो एंड में लिख लेंगे। उसके बाद पहले माइनस की होती है फिर प्लस की होती है, तो इधर भी माइनस, तो इट्स मीन कि तरतीब तो हमारी पहले से ही ठीक है, तो क्वेश्चन में दोबारा लिखकर तरतीब देने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट इसको लिखो पी होल का क्यूब, उसके बाद यहाँ पे लिखो थ्री क्यू होल का क्यूब, क्योंकि थ्री का क्यूब जो है वो ट्वेंटी सेवन होता है, और यहाँ पे माइनस है तो माइनस डाल दीजिए। उसके बाद आ जाता है माइनस थ्री ए हमारे पास पी है और बी हमारे पास थ्री क्यू है, इसी तरह फिर प्लस आ जाएगा, फिर थ्री ए हमारे पास पी है और बी हमारे पास थ्री क्यू है, ठीक है। थोड़ी जगह कम रह गई, इसको थोड़ा सा मैं खुला करके लिख लेता हूँ। और यहाँ पे आ जाएगा थ्री क्यू और यहाँ पे जो था हमारे पास थ्री क्यू होल का क्यूब था, तो ये ऐसे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ तरतीब देना अब तो आ गई होगी। आखिरी क्वेश्चन है, फर्स्ट को क्यूब में लिखा, लास्ट को क्यूब में लिखा, उसके बाद माइनस थ्री, ये हमारा ए था, ये हमारा बी था, तो ये ए बी ए बी, ठीक है। उसके बाद अब स्क्वायर डालने हैं तो इसको मैं मिटा देता हूँ तो इसको स्क्वायर डालूँ तो यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास एक बार पी के ऊपर स्क्वायर और यहाँ पे एक बार क्यू के ऊपर स्क्वायर। तो अब आप इसको मैच करेंगे कि सही है ये, आ, तो थ्री थ्री द कितना होता है नाइन, तो ये बनता है minus nine P Q, sorry P के ऊपर स्क्वायर भी है तो पी स्क्वायर क्यू, तो इट्स मीन कि ये बिल्कुल इसके साथ मैच करता है। दूसरा देखें तो आ, यहाँ पे थ्री का स्क्वायर है तो थ्री थ्री द नाइन होता है, नाइन थ्री द ट्वेंटी सेवन, तो plus twenty seven P Q square है। तो अब देखिए plus twenty seven P Q square ही है, तो इट्स मीन के हमारे ये मैच होते हैं। तो इसको मैं यहाँ से मिटा देता हूँ। अब क्योंकि ये सारी चीज़ें सही है, ये इसके इक्वल है, ये इसके, ये इसके, ये इसके, तो अब मैं इसको फार्मूले की शेप में लिख दूँगा। सिंपल क्या, P minus three Q whole का क्यूब, ठीक है, और ये हमारा आंसर हो जाएगा। आप इनके दरमियान में यहाँ पे लिख सकते हो यूजिंग फार्मूला और इसको क्वेश्चन का हिस्सा भी बना सकते हो अगर आपके टीचर उस मेथड से करवाते हैं, लेकिन मेरा मेन मकसद आपको समझाना है और मेरे मुताबिक ये ठीक तरीका है, लेकिन इतनी समझ आप में होनी चाहिए कि अपने टीचर के तरीके को भी फॉलो कर सको क्वेश्चन को यहाँ से समझने के बाद, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। अब ये क्वेश्चन जो है पिछले तमाम क्वेश्चन से मुख्तलिफ है क्योंकि ये तीसरी किस्म है एक्सप्रेशन की जो कि आपके बुक में बताई गई है, ठीक है। अब इसकी पहचान क्या है, इस एक्सप्रेशन की पहचान उन दोनों से मुख्तलिफ है जो आप पढ़ चुके हैं कि फर्स्ट टू टर्म्स जो हैं uh, वो एक जैसी होंगी, ठीक है। जैसे इधर भी two x square minus three x है, two x square minus three x है, तो जब ये दो टर्म्स एक जैसी होती हैं तो इस तरह के क्वेश्चन जो है वो एज्यूम करके सॉल्व किए जाते हैं। जैसे इसको भी मैं ए के इक्वल एज्यूम कर लूँगा और इसको भी ए के इक्वल लेट कर लूँगा या एज्यूम कर लूँगा और फिर आगे क्वेश्चन सॉल्व कर लूँगा, ठीक है। तो सीखने की बात क्या थी कि लेट करने के बाद जो है इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है, ठीक है। फार्मूले का कोई अमल दखल नहीं है स्टार्टिंग में। तो ऐसे सॉल्व करता हूँ तो आपको और अच्छे से समझ में आएगी मैं क्या बात कर रहा हूँ। तो सॉल्व करने के लिए आ, सबसे पहले लिखा जाएगा सोल्यूशन, तो ये लिख लिया मैंने यहाँ पे सोल्यूशन। क्वेश्चन लिखें तो क्वेश्चन है two x square minus three x plus six और दूसरी हमारे पास है two x square minus three x और ये माइनस फिफ्टी फाइव, ठीक है। अब आ, जैसे कि मैंने कहा था ये दोनों अगर एक जैसी हों तो इनको लेट कर लो, तो इसको किसी भी वेरिएबल के इक्वल लेट कर सकते हैं आप। हम लोग ए के इक्वल लेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे लेट, ठीक है। लेट लिखने के बाद two x square minus three x, ये दोनों एक जैसी थी तो इसको इक्वल रख लिया ए के, ठीक है। अब ए के इक्वल रख लिया इन दोनों को, तो इन दोनों की जगह हम क्या लिख लेंगे, ए लिख लेंगे, ठीक है। तो अब एक्सप्रेशन किस तरह से बन जाएगी, two x square minus three x की जगह हम ए लिख लेंगे और आगे प्लस सिक्स जो है वो पहले से ये वाला मौजूद है तो वो लिख दिया, ठीक है। और ये ब्रैकेट क्लोज हो गया। इसी तरह यहाँ पर भी करेंगे हम two x square minus three x की जगह ए लिख देंगे, ठीक है। बाकी कुछ है नहीं तो ब्रैकेट बंद और माइनस फिफ्टी फाइव था तो ये माइनस फिफ्टी फाइव आ गया, ठीक है। इसके बाद यानी कि ये हमारा क्वेश्चन था, इसके बाद ये वाला स्टेप आया तो यहाँ पे आप इक्वल डाल दीजिए, क्योंकि ये जो है वो एक्चुअली इसी के बराबर है, बस एज्यूम किया है एक के इक्वल वैल्यू को। अब हम आगे क्या करेंगे, सिंपल इन दोनों में मल्टीप्लिकेशन हो रही है तो मल्टीप्लाई कर दो, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो A square plus six A आ जाएगा और पीछे माइनस फिफ्टी फाइव है तो माइनस फिफ्टी फाइव वैसे का वैसा लिख देंगे। अब आपके पास ये एक्सप्रेशन बन गई। अब इसको आप फैक्टराइज करेंगे कैसे, जैसे कि पिछले एक्सरसाइज में आप लोग देख चुके हो कि आप ये करेंगे कि इस आ, पूरे नंबर को, ठीक है, आ, यहाँ का जो कॉफिशिएंट होता है आ, उसके साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे, ठीक है। तो ए स्क्वायर के साथ इस वक्त कुछ नहीं लिखा हुआ तो इट्स मीन वहाँ पर वन है, तो माइनस फिफ्टी फाइव को जब वन से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, माइनस फिफ्टी फाइव ही आ जाएगा, ठीक है। आ, पिछले में आपको बताया था, ठीक है, तो इसलिए उम्मीद करता हूँ कि वो 4.1 आपको आती होगी। अब हमें दो नंबर चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास क्या आ जाए, माइनस फिफ्टी फाइव आ जाए, और जिनको ऐड करें तो हम हमारे पास क्या आ जाए, मिडल वैल्यू प्लस सिक्स है तो प्लस सिक्स आ जाए। तो अब ऐसे दो नंबर कौन से होंगे, कैलकुलेटर से वन बाय वन जाना होगा। तो ये आ गया हमारे पास कैलकुलेटर। सबसे पहले तो वन के साथ करके देखते हैं, ठीक है। वन के साथ फिफ्टी फाइव को करेंगे तो फिफ्टी फाइव तो आ जाएगा, लेकिन मेरे पास वन और फिफ्टी फाइव के कॉम्बिनेशन से सिक्स नहीं आएगा, इसलिए ये पेयर तो नहीं हो सकता। फिफ्टी फाइव टू पे जाएगा नहीं, थ्री पे भी नहीं जाएगा, फोर पे भी नहीं जाएगा, फाइव पे जाता है फिर, तो फिफ्टी फाइव डिवाइड बाय फाइव तो ये मेरे पास आ गया अलेवन, ठीक है। तो इस कॉम्बिनेशन से काम बन जाएगा जहाँ तक मुझे लगता है। Five multiply by eleven is equal to fifty five, ठीक है। तो आ, अब अलेवन को मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, आ, एक नंबर हमारे पास अलेवन आ गया, एक हमारे पास फाइव आ गया। अब अलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव तो होता है, लेकिन मुझे माइनस का फिफ्टी फाइव चाहिए। और ओके, पहले यहाँ पे भी अलेवन लिख लेते हैं और यहाँ पे भी फाइव लिख लेते हैं। और आ, मुझे नीचे भी कुछ ऐसे करना है कि इन दोनों को ऐड करूँ तो प्लस सिक्स आ जाए। तो मैं क्योंकि मुझे पॉजिटिव सिक्स चाहिए तो इसलिए बड़ी वैल्यू जो है वो प्लस की रखनी होगी मुझे, तो छोटी वैल्यू जो है मैं माइनस की रख देता हूँ। तो यहाँ पे माइनस लगाया तो यहाँ पे भी माइनस लगा देते हैं। अब देखिए अलेवन को माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फिफ्टी फाइव आ जाएगा, और पॉजिटिव अलेवन में से जब आप माइनस फाइव निकालेंगे तो ग्यारह में से पाँच गए छः बचता है, लेकिन क्योंकि प्लस की वैल्यू बड़ी है तो इसलिए पॉजिटिव सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो ये दो नंबर हमें हम हमारे मिल गए, इन दो नंबर को इस्तेमाल करेंगे तो इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पे अब मैं लिख सकता हूँ, इसको बोलते हैं मिड टर्म ब्रेक मेथड, ठीक है। तो जिस तरह के जितने भी क्वेश्चंस होंगे मिड टर्म ब्रेक करके होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा ए स्क्वायर, उसके बाद इसको भी मिटा देता हूँ, ये वापस क्यों आ गया। ए स्क्वायर लिखने के बाद आगे हम इन दोनों में से कोई सी भी पहले लिख लो, चाहे माइनस फाइव लिख लो चाहे अलेवन वाली वैल्यू लिख लो, ठीक है। तो यहाँ पे हम माइनस फाइव ही कर लेते हैं पहले, ठीक है, प्लस की जगह। तो माइनस फाइव यहाँ पे ए लिखेंगे। अब ये भी चीज़ पिछले एक्सरसाइज में बताई थी, लेकिन दोबारा से बता रहा हूँ, हमें हमारा मेन मकसद दरमियान वाली वैल्यू लाना होता है, इसलिए हम यहाँ पर भी ए लगाएंगे और यहाँ पे भी ए लगाएंगे, यहाँ पे भी ए, यहाँ पे भी ए। और एक्चुअली में ये ऐसे होता है कि किधर गई हमारी वैल्यू, यस, इसको इस पूरी के साथ मल्टीप्लाई करवाया जाता है। जब पूरी के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा। तो अब देखिए अलेवन ए और फाइव ए को मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ए स्क्वायर ही आ जाता है। लेकिन हर बार वेरिएबल के साथ साथ करेंगे तो क्वेश्चन थोड़ा बताने में और लिखने में थोड़ा अनोइंग लगता है। हमें सिर्फ नंबर ही ढूंढने होते हैं, that's why के बाकी चीज़ हमें पता ही है पहले से, ज़ुबानी पता चल जाती है कि ए भी साथ लगेगा, तो इसलिए मैं खाली नंबर्स की सूरत में पेयर बना रहा हूँ और क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ। अब जैसे यहाँ पे इसको रिवर्स कर देते हैं, एक, एक माइनस ए था हमारे पास और, और सॉरी माइनस फाइव ए था और एक था प्लस अलेवन ए, ठीक है, ये दोनों पेयर हमने लिख लिए और ये हो गया माइनस फिफ्टी फाइव। अब आप देखिए इन दोनों का रिजल्ट जो है ये वैल्यू आ गई। अगर ये आए तो ठीक है क्वेश्चन, वरना गलत जा रहे हो आप। उसके बाद आगे अगर चलेंगे तो क्या होगा, अब इन दोनों में क्या कॉमन है, इन दोनों में ए कॉमन है तो ए ले लीजिए, अंदर बच जाएगा ए माइनस फाइव। इन दोनों में क्या कॉमन है अलेवन, और अंदर बच जाएगा हमारे पास ए अलेवन फाइव से फिफ्टी फाइव होता है तो माइनस फाइव, ठीक है। तो ये दोनों सेम आए हैं तो it's mean question ठीक जा रहा है। अब इन दोनों में क्या कॉमन है, इस हिस्से में और इस हिस्से में ए माइनस फाइव दोनों के अंदर मौजूद है, ठीक है। तो ए माइनस फाइव को बाहर निकाल लो, ठीक है, और अंदर बच जाएगा हमारे पास ए प्लस अलेवन, ठीक है। ये चीज़ हो गई, ठीक है। इसको I hope, चलो बता देता हूँ, इस एक्सरसाइज में नहीं बताया। ये दो हिस्से हैं ना, दरमियान में प्लस है, तो इन दोनों हिस्सों में ए माइनस फाइव आप देखिए दोनों तरफ मौजूद है, that's why कि मैंने यहाँ बाहर कॉमन ले लिया। आ, जैसे ही कॉमन लिया तो अंदर क्या बच जाएगा हमारे पास, ये वाली वैल्यू ए और ये प्लस अलेवन, ठीक है। तो चलिए इसको भी मिटा देते हैं, इसकी भी ज़रूरत अब नहीं है। उसके बाद आगे अगर चलेंगे तो अब हम क्या करेंगे, जब क्वेश्चन यहाँ पर पहुँच जाएगा आपका तो आप दोबारा से जो है ए की जगह ए की वैल्यू पुट कर देंगे जो कि आपने ऊपर एज्यूम की थी, ठीक है। तो यहाँ पे स्टेटमेंट लिखनी होगी, तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली by putting the value of a. तो ए की वैल्यू क्या है हमारे पास, ए की वैल्यू है हमारे पास, यहाँ पर लिख लेते हैं two x square minus three x, तो यहाँ पे आ जाएगा two x square minus three x, ठीक है। ए की जगह हमने ये वाली वैल्यू लिख ली, आगे माइनस फाइव है तो ये माइनस फाइव आ जाएगा और ये ब्रैकेट क्लोज। इसी तरह इधर भी आ जाएगा ए की जगह two x square माइनस थ्री एक्स और आगे प्लस अलेवन है तो ये प्लस अलेवन डाल दिया। और इस तरह से ये ए की वैल्यू, ये ए की वैल्यू हमारे पास अब दो वैल्यूज़ आ चुकी हैं, ठीक है। अब इसको आगे बढ़ा लेंगे, तो इसको आगे बढ़ाएं तो अब हम क्या करेंगे, आ, सिंपल सी बात है कि हम देखेंगे इसको फर्दर फैक्टराइज़ किया जा सकता है या नहीं और इसको फर्दर फैक्टराइज़ किया जा सकता है या नहीं। तो आ, सबसे पहले इसको देख लेते हैं। इसको देखें फर्स्ट को, तो माइनस फाइव को अगर टू के साथ मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा, माइनस टेन आ जाएगा। अब मुझे दो नंबर चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करूँ तो माइनस टेन आ जाए और जिनको ऐड करूँ तो मिडल वैल्यू क्या है, माइनस थ्री, तो वो माइनस थ्री आ जाए, ठीक है। तो वो दो नंबर कौन से होंगे, तो टू फाइव ज़ा टेन, ठीक है, तो इसी से बन जाता है। टू और फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे टेन, और टू और फाइव में से टू गया तो थ्री आ जाएगा। अब मुझे बड़ी वैल्यू जो है वो माइनस की रखनी होगी ताकि माइनस थ्री आए। तो अब आप देखिए माइनस फाइव को टू के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे तो कितना आ जाएगा आपके पास, माइनस टेन, माइनस फाइव में से टू गए तो माइनस थ्री आ जाएंगे। तो ये फैक्टराइज हो सकती है, तो इसलिए यहाँ पे आप लिख लेंगे टू एक्स स्क्वेयर, उसके बाद प्लस टू एक्स, चलो पहले प्लस की वैल्यू लिख लेते हैं, फिर उसके बाद आ जाएगा माइनस फाइव एक्स, उसके बाद माइनस फाइव है तो माइनस फाइव लिख दिया, ठीक है। इसी तरह आ, इसको देखेंगे ये फर्दर फैक्टराइज होती है या नहीं होती, तो इसके भी पेयर बनाएंगे, ठीक है। तो पेयर बनेंगे तो अलेवन को टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी टू आ जाएगा, ठीक है। तो twenty two, sorry twenty two को अब दो नंबर चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास ट्वेंटी टू आ जाए और जिनको ऐड करें तो हमारे पास माइनस थ्री आ जाए। तो टू पे जाता है, टू को अलेवन से करेंगे, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, ट्वेंटी टू आ जाएगा, लेकिन अलेवन और टू के प्लस माइनस करने से माइनस थ्री नहीं आएगा। थ्री पे भी ये नहीं जाता, फोर पे भी नहीं जाता, फाइव पे भी नहीं जाता, सिक्स पे भी नहीं जाता, सेवन एट नाइन टेन। तो आप इसको कैलकुलेटर से करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा ये हिस्सा आगे फैक्टराइज नहीं होता। तो जो हिस्सा फैक्टराइज ना हो उसको वैसे का वैसा लिख दो। तो यहाँ पे आ जाएगा two x square minus three x plus eleven, ठीक है। तो ये वैसे का वैसा ही साथ चलेगा। इसको मिटा देते हैं। आ, इसमें से भी सेम वैसे ही करेंगे। फर्स्ट टू टर्म में से क्या कॉमन है इन दोनों में से, टू एक्स, तो टू एक्स को बाहर निकाल लेते हैं, तो टू एक्स बाहर निकल आया और अंदर बच जाएगा एक्स प्लस वन, इधर माइनस फाइव बाहर निकल आया तो अंदर बच जाएगा एक्स, बाहर माइनस कॉमन लिया है तो यहाँ पे साइन ब्रैकेट के अंदर चेंज हो जाता है, तो यहाँ पे भी एक्स प्लस वन आ जाएगा, ठीक है। और ये स्क्वायर ब्रैकेट डाल देंगे हम क्योंकि स्मॉल इस्तेमाल होगी अंदर। और यहाँ पे ये वैसे का वैसा two x square minus three x plus eleven, ठीक है। आ, तो अब इन दोनों में क्या कॉमन है, ये दोनों एक जैसे हैं तो it's mean question ठीक जा रहा है। इन दोनों में एक्स प्लस वन कॉमन है तो एक्स प्लस वन हो गया और इधर आ जाएगा टू एक्स माइनस फाइव और यहाँ पे Two x square minus three x plus eleven आ जाएगा, ठीक है। फर्दर ये फैक्टराइज हो नहीं सकता तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 14 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। आ, ये भी बिल्कुल वैसे ही सॉल्व होगा। अगर आप देखेंगे तो फर्स्ट टू टर्म इधर y square plus two y इधर भी है, y square plus two y इधर भी है, ठीक है। तो हम इन दोनों को लेट करेंगे एक इक्वल और आगे सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ पहचान गए होंगे आप कि किस किस्म से ताल्लुक़ रखता है ये क्वेश्चन। तो हम सबसे पहले क्वेश्चन को लिखते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा y square plus two y minus three, उसके बाद जो है हमारे पास आ जाएगा अगेन से y square plus two y plus eleven आ जाएगा, ठीक है। और ये ब्रैकेट क्लोज और ये प्लस फोर्टी एट कॉन्स्टेंट है तो इसको साथ लिखते रहेंगे। उसके बाद अब हम लेट करेंगे तो कलर चेंज करके लेट कर लेते हैं, तो यहाँ पे लिख लेते हैं लेट, ठीक है, ताकि आप लोगों को वाज़े पता चले। लेट लिखने के बाद आ, यहाँ पे ए इक्वल रख लेते हैं y square plus two y के, ठीक है। अब जब ये ए इसके इक्वल रखा है तो हम अब लिख सकते हैं इस चीज़ को इक्वल डालने के बाद क्या चीज़, ए माइनस थ्री, ठीक है, इसकी जगह हमने क्या कर दिया, ए लिख दिया यहाँ पर। उसके बाद आगे अगर चलें तो यहाँ पे आ जाएगा a plus eleven bracket close plus forty eight साथ है तो ये प्लस फोर्टी एट आ गया, ठीक है। अब ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो मल्टीप्लाई कर लो। मल्टीप्लाई करना आपको आता होगा, एक बार इस पूरी को इस ए को इस पूरी के साथ मल्टीप्लाई करवा देंगे और नेक्स्ट में फिर इस थ्री को इस पूरे के साथ दोबारा से मल्टीप्लाई करवा देंगे। रफ अमल में करवाने के बाद डायरेक्ट भी लिख सकते हो, इधर इधर भी मल्टीप्लाई करवा सकते हो, मर्जी है। तो इधर ही करवा लेते हैं। ए इंटू कितना हो जाएगा हमारे पास, ए प्लस अलेवन, उसके बाद माइनस थ्री है, इसको भी ए प्लस अलेवन के साथ मल्टीप्लाई करवा देंगे, प्लस फोर्टी एट वैसे का वैसा। फर्दर आगे चलेंगे तो ये हो जाएगा a square plus eleven a minus three a, बाहर माइनस है तो अंदर का साइन चेंज होगा तो माइनस थर्टी थ्री हो जाएगा ये, ठीक है। और यहाँ पे आ जाएगा प्लस फोर्टी एट। इसके बाद आगे अगर चलेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा ए स्क्वायर वैसे का वैसा, अलेवन में से थ्री गए तो एट आ जाता है तो प्लस एट ए आ जाएगा। उसके बाद फोर्टी एट में से थर्टी थ्री गए तो कितने बचेंगे, तो यहाँ पे कर लेते हैं फोर्टी एट में से थर्टी थ्री गए तो हमारे पास फिफ्टीन बच जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस की वैल्यू बढ़ी है तो प्लस फिफ्टीन, ठीक है। तो ये अब एक्सप्रेशन आ गई, इसकी फर्दर फैक्टराइजेशन कर लेंगे आप, ठीक है। तो इसको ऊपर करते हैं, ऊपर करने के बाद फैक्टराइजेशन करें तो इसको हम इसके कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करवाएं तो फिफ्टीन वन ज़ा कितना होता है, फिफ्टीन। अब हमें दो नंबर चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करें तो फिफ्टीन आ जाए और जिनको ऐड हम करें तो मिडल वैल्यू क्या है, एट, तो एट आ जाए, ठीक है। तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, यस इस पर ही चला जाएगा। थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन, थ्री थ्री और फाइव को ऐड करेंगे तो एट आ जाएगा। दोनों प्लस के रखेंगे तो काम बन जाएगा। तो ये तो आसान सा था। तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस यहाँ पे फाइव ए लिख लो, फिर प्लस थ्री ए लिख लो, फिर प्लस थ्री और फाइव में कोई भी पहले रख लो, मसला नहीं है उससे, ठीक है। और यहाँ पे फिफ्टीन था तो फिफ्टीन लिख लिया, इसको मिटा देते हैं यहाँ से। अब आ, दो पेयर बन जाएंगे, ठीक है। तो पहले पेयर में क्या कॉमन है, ए, तो यहाँ पे ए लिख लिया और अंदर बच जाएगा ए प्लस फाइव। इधर क्या कॉमन है, थ्री, तो अंदर बच जाएगा ए प्लस थ्री, फाइव ज़ा फिफ्टीन होता है तो फाइव, ठीक है। अब इन दोनों में ए प्लस फाइव कॉमन है तो ए प्लस फाइव लिख लिया, ठीक है, और फिर ये ए प्लस थ्री बाकी बच गया तो ये लिख लिया। अब हमारे पास जब ये इस तरह से दो फैक्टर्स आ जाते हैं तो रिप्लेसिंग बैक दोबारा से हम ए की वैल्यू जो है पुट कर देते हैं। तो यहाँ स्टेटमेंट लिख देता हूँ, तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी यहाँ पर। दोबारा से इसमें वैल्यूज़ पुट करें ए की, तो आ, ए की वैल्यू पर नज़र आ रही होगी आपको। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास ए इक्वल था y square plus two y के, और फिर प्लस फाइव है तो ये हो गया फाइव, और इधर चलें तो y square plus two y फिर थ्री है तो ये आ गया थ्री, ठीक है। तो दोबारा से बताता हूँ, ऊपर ये नज़र आ रही है आपको वैल्यू, तो ये ए की जगह जो है ये आ गया और ये ए की जगह जो है ये वाली वैल्यू मैंने पुट कर दी। अब जो है दोबारा से देखेंगे कि ये फैक्टराइज होते हैं या नहीं होता। तो जब आप इसको फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव, अब दो नंबर चाहिए तो आपको जिसको मल्टीप्लाई करने से फाइव आए और ऐड करने से टू आ जाए, तो ऐसे दो नंबर नहीं मिलेंगे, आप ट्राई करके देख लीजिएगा। तो फर्दर जो है ना ये फैक्टराइज हो सकता है ना ये फैक्टराइज हो सकता है, तो इसलिए हमारा यही जो है फैक्ट आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन में यही बोला गया था फैक्टराइज करिए, तो ये हमारे पास जो है क्वेश्चन था, ठीक है, और इसको हमने यहाँ पे आप देखिए दो फैक्टर्स के सूरत में लिख दिया, तो it's mean factorise कर दिया। तो क्वेश्चन नंबर 15 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। अब ये क्वेश्चन जो है ये भी पिछले क्वेश्चंस की तरह ही है, यानी उसी किस्म से ताल्लुक़ रखता है, बस दिखने में थोड़ा मुख्तलिफ है, लेकिन आप इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम जैसे कि पिछला क्वेश्चन था वो वैसे ही बन जाएगा और आप लेट करके इसको सॉल्व करेंगे। मैं सॉल्व करूंगा तो आपको समझ में आएगा, इसमें बस थोड़ी सी चेंजिंग है, लेकिन सॉल्व करने के लिए सबसे पहले सोल्यूशन लिखा जाता है तो वो लिख लिया। उसके बाद क्वेश्चन लिखें तो y into y minus one है into y minus three into y minus four plus two, ठीक है। तो जब इस तरह से काफ़ी सारे ब्रैकेट्स हों या काफ़ी सारे एक्सप्रेशंस आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हों तो आपने क्या करना होता है, सबसे पहले यानी कि मल्टीप्लाई करवाना होता है, ठीक है। तो जैसे इन दो को मल्टीप्लाई करवा दो, इन दो को करवा दो, लेकिन आ, मल्टीप्लाई करवाने से पहले आपने बैलेंस बनाना होता है, ठीक है, या फिर दूसरे लफ्ज़ों में अरेंज करना होता है। जैसे हम देखेंगे कि माइनस फोर और माइनस थ्री को अगर ऐड करेंगे, माइनस फोर माइनस थ्री कितना हो जाएगा, माइनस सेवन हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ भी मुझे बतानी चाहिए। देखिए जैसे y प्लस ज़ीरो इस तरह लिखने से इसमें और इसमें कोई फ़र्क नहीं है। तो अब देखिए अगर मैं इनको दोबारा करूं, y प्लस ज़ीरो, दूसरी क्या थी, y माइनस वन थी, तीसरी क्या थी, y माइनस थ्री थी, और चौथी क्या थी, y माइनस फोर थी, ठीक है। तो अब मैं किन दो को तरतीब दूं, इन दो को करता हूं तो माइनस सेवन आता है, ठीक है, माइनस फोर और माइनस थ्री, इन दो को करता हूं तो माइनस वन आ जाता है, तो ये तो इक्वल ना हुए, ठीक है। तो अब मैं अगर इसको, इसको और इसको इकट्ठा रखूं और इन दो को इकट्ठा रखूं तो बैलेंस बन जाएगा। कैसे, मैं आपको बताता हूं। इसको मिटा देते हैं क्योंकि इसकी तो बैलेंस बना नहीं। तो यहाँ पे अब मैं लिखूँगा, देखिए ज़ीरो, ठीक है, और माइनस फोर, ठीक है, इन दोनों को अगर ऐड, यानी एक इसका और एक इसका, इन दोनों के जो वेरिएबल, वेरिएबल कह रहा है कांस्टेंट, यानी नंबर जो है उनका रिजल्ट कितना आता है, माइनस फोर आता है, ठीक है। तो दूसरे इन दोनों का कितना आएगा, इधर माइनस वन है और इधर माइनस थ्री है, तो माइनस वन और माइनस थ्री कितना होता है, minus one plus minus three, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा माइनस फोर। तो अब अब देखिए यहाँ पे भी माइनस फोर आ गया, यहाँ पे भी माइनस फोर आ गया, तो इसलिए मैं ये कह सकता हूँ कि इन दोनों को इकट्ठा मल्टीप्लाई करवाएंगे और इन दोनों को इकट्ठा मल्टीप्लाई करवाएंगे। तो इस तरह से आपने इक्वल बैलेंस बनाना होता है दोनों के नंबर्स को मिलाकर, ठीक है। तो ये ज़ीरो माइनस फोर को ऐसे भी लिख सकते हैं, काफ़ी बच्चे कह रहे होंगे सर इधर प्लस किया इधर नहीं किया, ठीक है। तो इसको ऐसे लिखेंगे तब भी हमारे पास यही जवाब आएगा, मैंने डायरेक्ट कर दिया था। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा, ठीक है। इसको शॉर्ट वे में अगर बताऊँ जल्दी से दोबारा आपका रिव्यू हो जाएगा। देखिए आपने सिंपल ये करना है कि देखना है जैसे इसका ज़ीरो और इसका माइनस फोर, तो आप यहाँ पे ऐसे कर लिया करें ज़ीरो माइनस फोर, फिर दोबारा वही zero plus minus four, three और माइनस वन, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस थ्री और माइनस वन। तो आप देखिए माइनस फोर, इधर भी कितना आ रहा है माइनस फोर, तो इट्स मीन के तरतीब इस तरह से रख सकते हैं। तो चलिए रखते हैं। तो मैं इसको तरतीब दूं तो y के साथ मुझे लिखना है किसको, माइनस फोर वाले एक्सप्रेशन को, तो ये मैंने इसको इसके साथ लिख लिया और यहाँ पे y माइनस वन और y माइनस थ्री, ठीक है, और साथ में प्लस टू था तो प्लस टू वैसे का वैसे। अब देखिए ये दोनों आपस में एक यानी कि बैलेंस बना के रखा हुआ है। तो इस तरह से हर क्वेश्चन अगर अच्छे से समझ में नहीं आया तो बाकी क्वेश्चन करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, इसलिए परेशान मत होइएगा। तो यहाँ पे सिर्फ आप लिख भी सकते हैं अरेंज्ड, या ना लिखो तो समझ भी आ जाएगा चेक करने वाले को। तो अब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, यहाँ पे भी स्क्वायर ब्रैकेट डाल दो, यहाँ पे भी स्क्वायर ब्रैकेट डाल दो, ठीक है। इससे क्या हो जाएगा, चलो और तरतीब का पता चल जाएगा, ठीक है। इसको थोड़ा खुला खुला करके लिखता हूँ, ऐसे जो है वो सही मज़ा नहीं आ रहा, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा y, ठीक है, स्क्वायर ब्रैकेट थी, y के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है y माइनस फोर, ये ब्रैकेट क्लोज, इधर जो है वो y माइनस थ्री और y माइनस वन, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं और इधर टू हो गया। अब सही समझ में आएगा। Y को y के साथ, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, y square minus four y, ठीक है। तो ये इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आ गया और इन दोनों को मल्टीप्लाई करें तो कितना आ जाएगा, तो रफ अमल में कर लीजिए आप, या क्वेश्चन के अंदर भी कर सकते हो, आपकी मर्ज़ी है। क्वेश्चन के अंदर करें तो y को एक बार मल्टीप्लाई करवाएंगे y माइनस वन के साथ, फिर माइनस थ्री को एक बार मल्टीप्लाई करवाएंगे y माइनस वन के साथ। उम्मीद करता हूँ मल्टीप्लाई करवाना आपको आता होगा। फर्दर आगे चलेंगे तो ये हो जाएगा y square minus four y वैसे का वैसा, और इधर जो है अब क्या हो जाएगा, यहाँ पे y अंदर मल्टीप्लाई हुआ तो y स्क्वायर माइनस, फिर y माइनस वन से मल्टीप्लाई होगा तो minus y, minus three y के साथ मल्टीप्लाई होगा तो माइनस थ्री वाई, फिर माइनस थ्री माइनस वन से मल्टीप्लाई होगा तो प्लस थ्री हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आ जाएगा प्लस टू। फर्दर आगे चलेंगे तो ये हो जाएगा y square minus four y, ठीक है, और इधर आ जाएगा y square minus three y और minus four y, sorry minus three y और माइनस वाई कितना हो जाएगा, माइनस फोर वाई ऐड करने के बाद, और ये प्लस थ्री था तो प्लस थ्री आ गया और यहाँ पे प्लस टू आ गया। तो इस तरह से अब हम यहाँ पर पहुँच गए। अब आप देखिए बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह ही बन गया, y square minus four y इधर भी है, y square minus four y इधर भी है, ठीक है। तो ये मैं यही बोलना चाह रहा था कि ये क्वेश्चन जो है पिछले क्वेश्चंस की तरह ही है, बस इसमें थोड़े से स्टेप करने के बाद जो है यहाँ पर पहुँचा जाता है, जबकि पिछले क्वेश्चंस में डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से ही शुरू हो रहा था, ठीक है, बस ये फ़र्क है। तो अब इनको लेट करना आप लोगों को आता है तो इसको लेट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ लेट, ठीक है, लेट कर रहा हूँ ए जो है वो बराबर रख लेता हूँ मैं किसके, y square minus four y के, ठीक है। तो then उसके बाद then लिखो या ना लिखो इससे फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो अब ए के इक्वल रखेंगे तो किसके इक्वल हो जाएगा, ये पूरा तो बन जाएगा हमारा ए के इक्वल ही, तो यहाँ पे आ जाएगा ए और यहाँ पे आ जाएगा ए प्लस थ्री, ठीक है, ये पूरा ए के इक्वल हो गया और ये प्लस थ्री आ गया। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा प्लस टू, ठीक है, और यहाँ पे इक्वल का साइन डाल देंगे। अब इनको मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो मल्टीप्लाई करवा दो, ये हो जाएगा a square plus three a plus टू, ठीक है, तो यहाँ पे लिख देंगे आप टू। अब इसके बाद जो है आ, वही चीज़ इसको हम इसके कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो क्या आ जाएगा टू। अब हमें दो नंबर चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करवाऊँ तो मेरे पास टू आ जाए और जिनको मैं ऐड करवाऊँ तो मेरे पास थ्री आ जाए। तो टू को वन से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो टू आ जाएगा, टू में वन ऐड करेंगे तो थ्री आ जाएगा। तो ये तो आसान सा है, a square plus two a plus a, ठीक है, वन लिखते नहीं है साथ, और यहाँ पे आ जाएगा टू इज़ इक्वल टू, ठीक है। ये चीज़ें आपको आती होंगी कि वेरिएबल में के साथ हमेशा वन होता है, लिखते नहीं है। और यहाँ पे कॉमन लेंगे तो ए अंदर आ, क्या आ जाएगा ए प्लस टू, ठीक है, और इधर जहाँ कुछ कॉमन नहीं होता वन कॉमन होता है तो अंदर आ जाएगा ए प्लस टू वैसे का वैसा। अब हम देखें तो ये क्या हो जाएगा, आ, एक इन दोनों में ए प्लस टू कॉमन है तो पीछे बच जाएगा ए प्लस वन। तो पहले कोई सा भी लिख लो, ए प्लस वन लिख लो, ठीक है, और ए प्लस टू बाद में लिख लो, या ए प्लस टू पहले लिख लो, ए प्लस वन बाद में लिख लो, मल्टीप्लाई हो रहे हैं ना दोनों, तो इसके तरतीब से फ़र्क नहीं पड़ता, आप कोई भी लिख सकते हो। पहले इसको मिटा देते हैं। तो फर्दर अब हम आ, ए की वैल्यू जो है इसके अंदर पुट कर देंगे, तो यहाँ पे हमें स्टेटमेंट लिखनी होगी, तो यहाँ पे स्टेटमेंट लिख देते हैं। तो ये लिख दिया by putting the value a, तो ए हमने किसके इक्वल रखा था, यहाँ पे देख सकते हैं y square minus four y के, तो यहाँ पे आ जाएगा y square minus four y और आगे प्लस वन है तो प्लस वन लिख देंगे, ठीक है। इसी तरह y square plus four y, sorry plus लिख रहा हूँ, माइनस है, माइनस फोर वाई आगे प्लस टू है तो प्लस टू लिख देंगे। तो आ, इसके बाद जो है फर्दर आप इसको देखेंगे कैलकुलेटर की मदद से, तो फर्दर ये आ, आगे सॉल्व नहीं होंगे, आगे फैक्टराइज नहीं होंगे। तो जब क्योंकि ये नहीं हो रहे तो it's mean कि यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आ, ये क्वेश्चन सॉल्व होता है, बिल्कुल पिछले की तरह ही है, बस ये एक्स्ट्रा स्टेप्स जो हैं इसमें शामिल हुए हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले लिखा जाएगा सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को दोबारा से उतारेंगे तो k plus two into k minus three into k plus five into k plus ten और ये प्लस थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव है तो ये वैसे का वैसा लिख लिया। अब इधर अरेंज करवाएंगे, अरेंज कैसे करवाएं तो देखिए फाइव और टू ये दोनों सेवन होते हैं, ठीक है, और टेन में से थ्री गए तो सेवन, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए इन दोनों को, अगर इन दोनों के नंबर्स कौन कौन से हैं, टू प्लस फाइव, ठीक है। अब इन दोनों के नंबर कौन कौन से हैं, माइनस थ्री और प्लस टेन, तो माइनस थ्री प्लस टेन करूँगा तो देखिए फाइव और टू सेवन और टेन में से थ्री गए तो पॉजिटिव सेवन, तो it's mean equal आ जाता है। तो टिक वाले को अलग कर लेते हैं और नीचे जो ब्रैकेट्स हैं इनको अलग करके मल्टीप्लाई करवा लेते हैं, ठीक है। तो इसको मिटा देते हैं, अरेंजमेंट का हमें समझ में आ गया। तो आ, इसको तरतीब दे के लिखें तो यहाँ पे आप लिख लेंगे के प्लस टू वैसे का वैसा, इसके साथ लिख लेंगे के प्लस फाइव, ठीक है, और ये स्क्वायर ब्रैकेट डाल लेते हैं, चलो अलग अलग हो गया। और यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट ना डालो तब भी मल्टीप्लाई करवा सकते हो आप। तो इसके बाद जो है के माइनस थ्री और के प्लस टेन, इन दोनों को अलग से मल्टीप्लाई करवा लेते हैं। और 375 है तो ये वैसे का वैसा रहा। तो अब मल्टीप्लाई क्वेश्चन के अंदर करवाएंगे तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, लेकिन आप अंदर भी करवा सकते हैं, लेकिन मेरे मुताबिक रफ अमल में करवा देना चाहिए, ठीक है। तो जैसे के प्लस टू और यहाँ पे क्या है के प्लस फाइव, इनको मल्टीप्लाई करवाना है। तो एक बार के को के प्लस फाइव से मल्टीप्लाई करवा देंगे और एक बार प्लस टू को फिर के प्लस फाइव से मल्टीप्लाई करो, एक बार इसको इस पूरी के साथ, फिर टू को इस पूरी के साथ, ठीक है। मल्टीप्लाई करना तो आता होगा। फिर के को के के साथ स्क्वायर मल्टीप्लाई करेंगे तो के स्क्वायर बन जाएगा, के को फाइव के साथ करेंगे मल्टीप्लाई तो फाइव के हो जाएगा, यहाँ पे टू को के के साथ करेंगे टू के प्लस फाइव टू द कितना होता है टेन। तो हम इसी स्टेप को यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है। और, और इसको फर्दर सॉल्व करके भी लिख सकते हो डायरेक्ट, ठीक है, वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन इतने स्टेप मिस करना ठीक नहीं। आ, इस चीज़ को लिख देते हैं। तो यहाँ पे है के स्क्वायर, उसके बाद आ जाएगा प्लस फाइव के, उसके बाद आ जाएगा प्लस टू के, उसके बाद आ जाएगा प्लस टेन, तो यहाँ पे आ गया प्लस टेन, और ये ब्रैकेट थी तो ये अब स्मॉल ब्रैकेट से ही काम चल जाएगा, स्क्वायर डालने की ज़रूरत नहीं। तो इसकी जगह जो है मैंने ये लिख लिया मल्टीप्लाई करने के बाद। इसी तरह दूसरा जो हिस्सा है उसको भी देख लेते हैं। तो दूसरा जो है वो क्या है हमारे पास के माइनस थ्री, ठीक है, और के प्लस टेन, तो यहाँ पे के प्लस टेन, तो एक बार के को के प्लस टेन के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे और एक बार माइनस थ्री को के प्लस टेन के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये हो जाएगा के स्क्वायर प्लस टेन के और यहाँ पे माइनस थ्री के माइनस टेन थ्री द थर्टी। तो चलिए आ, इसको लिख देते हैं। तो यहाँ पे ब्रैकेट डाली और यहाँ पे आ गया के स्क्वायर, उसके बाद आ गया प्लस टेन के, उसके बाद आ गया सॉरी के नहीं लिखा, माइनस थ्री के, उसके बाद आ गया माइनस थर्टी, तो माइनस थर्टी और ब्रैकेट क्लोज। इसके बाद इसको मिटा देते हैं यहाँ से। मिटाने के बाद आगे चलें तो प्लस थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव है तो प्लस थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव लिख लिया। फर्दर इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा के स्क्वायर, फाइव और टू कितना होता है सेवन, तो प्लस सेवन के, और सॉरी ब्रैकेट डाल रहा, प्लस टेन, और इस इधर जो हो जाएगा फिर के स्क्वायर, फिर प्लस टेन में से थ्री गए तो सेवन के, और फिर माइनस थर्टी, और ये प्लस थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव। अब आप देख सकते हो कि ये और ये एक जैसा है तो इसको लेट कर सकते हैं हम लोग। तो यहाँ पे लेट कर लेते हैं, लेट, ठीक है, या कलर चेंज करके कर लेते हैं ताकि आप लोगों को डिफरेंस नज़र आए। तो यहाँ पे लिखा लेट, लेट लिखने के बाद a is equal to k square plus seven k, ठीक है। ए इसके इक्वल रख लिया, अब इसके इक्वल रखा तो इसके बाद वैल्यूज़ कितनी हो जाएगी, तो ये हो जाएगी ए प्लस टेन और इधर हो जाएगा ए माइनस थर्टी और यहाँ पे आ जाएगा plus three hundred seventy five. Okay, तो ये हो गया। अब इसके बाद जो है इनको आपस में मल्टीप्लाई कर दो, तो दोबारा से आ, यहाँ पे ए रफ़ अमल में भी कर सकते हो, ठीक है, रफ़ अमल में ही कर लेते हैं। तो ए प्लस टेन, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा ए माइनस थर्टी, तो ये हो जाएगा a into a minus thirty plus ten into a minus thirty, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास a square minus thirty a plus ten a minus three hundred, तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री हंड्रेड, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, तो ये हो गया a square minus thirty a, उसके बाद आ गया प्लस टेन ए, उसके बाद आ गया माइनस थ्री हंड्रेड, ऊपर से उतारा थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव, ठीक है, और इसको यहाँ से मिटा दिया। इसके बाद फर्दर आगे चलेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ए स्क्वायर वैसे का वैसा, थर्टी में से टेन गए तो माइनस ट्वेंटी ए बच जाएगा और आ, यहाँ पे प्लस सेवेंटी फाइव बच जाएगा, क्योंकि थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव में से माइनस थ्री हंड्रेड गए तो पॉजिटिव सेवेंटी फाइव। तो ये हमारे पास एक्सप्रेशन बच जाएगी। अब आ, इसकी फैक्टराइजेशन करेंगे तो इस सेवेंटी फाइव को यहाँ के कोफिशिएंट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवेंटी फाइव ही आ जाएगा। सेवेंटी फाइव को अब हमें दो नंबर चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करें तो सेवेंटी फाइव, जिनको ऐड करें तो मेरे पास आ जाए माइनस ट्वेंटी, ठीक है। तो आ, टू पे आ, वन बाय वन करके, वैसे मुझे ज़ुबानी भी पता चल गया, लेकिन चलो वन बाय वन कर लेते हैं। सेवेंटी फाइव डिवाइड बाय टू करके देखें आप तो ये जो है डेसिमल में आता है, इट्स मीन नहीं जाता। फिर सेवेंटी फाइव डिवाइड बाय थ्री करके देखें तो आपके पास ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, लेकिन थ्री पे जाता तो है, लेकिन तो थ्री पे जाता तो लेकिन ट्वेंटी फाइव में थ्री ऐड करो या माइनस करो तो ट्वेंटी हमारे पास नहीं आएगा, ठीक है। तो ये पेयर हम इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसके बाद सेवेंटी फाइव को फोर पे डिवाइड करें तो हमारे पास ये डिवाइड ही नहीं होता, फाइव पे करें तो सेवेंटी फाइव डिवाइड बाय फाइव तो हमारे पास फिफ्टीन आ जाता है। ये पेयर इस्तेमाल हो सकता है। कैसे? फाइव को अगर मल्टीप्लाई करें फिफ्टीन के साथ तो सेवेंटी फाइव आ रहा है, ठीक है। तो फाइव को फिफ्टीन के साथ मल्टीप्लाई करें, मैं कलर चेंज करके करता हूँ ताकि आप इसको देख सको।
फाइव और यहाँ पे आ गया फिफ्टीन, फाइव और फिफ्टीन। तो देखिए फाइव फाइव फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव और फिफ्टीन में से फिफ्टीन और फाइव को ऐड करेंगे तो ट्वेंटी आ जाएगा, लेकिन हमें माइनस का ट्वेंटी चाहिए तो यहाँ पे भी माइनस लगा लो, यहाँ पे भी माइनस लगा लो, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी। अब हर जगह माइनस लगा लिया। अब देखिए माइनस फिफ्टीन को माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो पॉजिटिव, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है ना, तो पॉजिटिव सेवेंटी फाइव आ जाएगा और माइनस फिफ्टीन और माइनस फाइव माइनस ट्वेंटी होता है, तो माइनस फाइव और माइनस फिफ्टीन हमारे पास पेयर आ गया। इसको मिटा देते हैं और इसको भी मिटा देंगे, लेकिन पहले कर लेते हैं आगे। तो ये आ गया ए स्क्वायर, उसके बाद minus five a minus fifteen a plus seventy five, ठीक है। तो अब इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको आप मिटा सकते हो, ये रफ अमल में लिखिएगा आप लोग। अब हम आगे अगर चलें तो फर्स्ट टू में क्या कॉमन है, ए, तो ए कॉमन लिया तो ए माइनस फाइव बच गया। इधर क्या कॉमन है, फिफ्टीन, तो माइनस फिफ्टीन कॉमन लिया तो ए, बाहर माइनस कॉमन लिया तो अंदर का साइन बदलेगा, तो फिफ्टीन फाइव से सेवेंटी फाइव होता है, तो यहाँ पे फाइव आ गया। और इसके बाद अब ये इन दोनों में ए माइनस फाइव कॉमन है तो पीछे क्या बच गया, ए माइनस फिफ्टीन, ठीक है, और कॉमन जो है वो ए माइनस फाइव हो गया, ठीक है। अब ये दो वैल्यूज़ आ गई। अब हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू जो है दोबारा से पुट करेंगे। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी, स्टेटमेंट लिखने के बाद ए की वैल्यू पुट करें तो ये आ जाएगा, ए हमारे पास है के स्क्वायर प्लस सेवन के, तो यहाँ पे आ जाएगा के स्क्वायर प्लस सेवन के, फिर माइनस फिफ्टीन, ठीक है, और यहाँ पे भी आ जाएगा के स्क्वायर प्लस सेवन के और माइनस फाइव, ठीक है। तो मैं थोड़ा ऊपर कर देता हूँ, अब आपको समझ में आएगा। ये ए की वैल्यूज़ थी, ये हमने यहाँ पे पुट कर दी। अब हम क्या करेंगे, देखेंगे फर्दर ये हो सकते हैं या नहीं फैक्टराइज। तो आ, ये मैंने फर्दर चेक किया है, ये फर्दर सॉल्व जो है वो नहीं होते, यानी फर्दर फैक्टराइज नहीं हो सकती ये एक्सप्रेशंस, ठीक है। तो इसलिए यही आंसर होगा। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन जो है वो भी समझ में आया होगा, पिछले क्वेश्चन की तरह ही है, ठीक है। तो अगले की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 17 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। इसे अगर सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिखा जाएगा सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन एक बार दोबारा लिखें तो x माइनस फाइव है हमारे पास और x माइनस सिक्स है हमारे पास, x प्लस थ्री है और x प्लस टू है, ठीक है, और यहाँ पे प्लस ट्वेल्व है। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे कि इन दो को आपस में मल्टीप्लाई करना है। तो अगर आप ध्यान से देखें, माइनस फाइव है, इधर प्लस टू है, ठीक है, तो माइनस थ्री रिजल्ट आता है। इधर भी माइनस सिक्स और प्लस थ्री है तो माइनस थ्री रिजल्ट आता है। तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ, माइनस फाइव के साथ अगर प्लस टू जोड़ देंगे और इधर माइनस सिक्स के साथ प्लस थ्री जोड़ देंगे तो इसका जवाब भी माइनस थ्री आ रहा है और इसका जवाब भी माइनस थ्री आ रहा है। तो इट्स मीन के इस तरह से पेयरिंग बन सकती है। तो हम यहाँ इक्वल का साइन डालेंगे, x माइनस फाइव के साथ जोड़ देंगे x प्लस थ्री का एक्सप्रेशन और स्क्वायर ब्रैकेट से इनको क्लोज कर देते हैं। नेक्स्ट टू एक्सप्रेशन जो है वो x माइनस सिक्स के साथ जोड़ देंगे हम क्या, एक्स प्लस थ्री, तो ये एक्स प्लस थ्री लिख दिया और ये स्क्वायर ब्रैकेट जोड़ दिया और यहाँ पे आ जाएगा प्लस ट्वेल्व। इसके बाद इसको मिटा देते हैं यहाँ पे। अब हमें मल्टीप्लाई करना है, आप इधर डायरेक्ट भी मल्टीप्लाई कर सकते हो लेकिन उससे क्वेश्चन लंबा हो जाएगा। रफ रफ अमल में एक दो स्टेप कर लीजिए, जैसे x minus five है और यहाँ पे है x plus two, ठीक है। तो आप यहाँ पे रफ अमल में x को एक बार x plus two के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, एक बार माइनस फाइव को x plus two whole के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, तो x square plus two x minus five x और माइनस टेन आ जाएगा। तो इसको यहाँ लिख देते हैं। तो रिज़ल्ट हमारे पास क्या आया, एक्स स्क्वायर, उसके बाद प्लस टू एक्स, उसके बाद आया माइनस फाइव एक्स, उसके बाद आया माइनस टेन। तो ये मल्टीप्लाई हमने आपस में कर लिया। इसके बाद इसको मिटा देते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा कि हमने क्या किया है, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया, ठीक है। आ, बड़ी ब्रैकेट डालने की वैसे ज़रूरत नहीं थी, इधर इधर स्मॉल ब्रैकेट डाल सकते हैं हम, क्योंकि अंदर कोई और ब्रैकेट तो इस्तेमाल हो नहीं रही। तो इसको मिटा देते हैं। अब अगली दो को मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे लिख लेते हैं x minus six into x plus three. इनको मल्टीप्लाई करें तो x को एक बार x plus three के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और माइनस सिक्स को एक बार x plus three के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस थ्री एक्स हो जाएगा माइनस सिक्स एक्स हो जाएगा माइनस सिक्स थ्री दा एटीन, तो यहाँ पे आ जाएगा एटीन। तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स स्क्वायर, आप बल्कि यही लिख देते हैं, अगले स्टेप वहाँ करेंगे। तो इधर क्या लिखेंगे हम, इधर लिख देंगे x square minus three x, ठीक है, उसके बाद माइनस, सॉरी माइनस थ्री नहीं है, प्लस थ्री एक्स है, तो यहाँ पे लिख देंगे plus three x minus six x, उसके बाद माइनस एटीन और ये ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। और यहाँ से इसको मिटा देते हैं रफ अमल को। आगे प्लस ट्वेल्व बचा हुआ है तो यहाँ पे लिख लेंगे प्लस ट्वेल्व। उसके बाद अब हम इसको फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो x square minus three x आ जाएगा और माइनस टेन, और इधर करेंगे तो x square minus three x, क्योंकि सिक्स में से प्लस थ्री गया तो माइनस की वैल्यू बढ़ी है तो माइनस थ्री एक्स ही आ जाएगा, और यहाँ पे आ जाएगा माइनस एटीन और यहाँ पे आ जाएगा प्लस ट्वेल्व। तो अब जैसे कि हम चाहते थे ये दोनों सेम हो तो ये दोनों अब सेम हैं और इनको अब लेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा लेट, लेट लिखने के बाद ए इक्वल रख लेता हूँ x square minus three x के इक्वल। तो ए इसके इक्वल रखा है तो अब आ, ये एक्सप्रेशंस क्या बन जाएंगी, ये बन जाएंगी ए माइनस टेन और ए माइनस एटीन और ये प्लस ट्वेल्व, ठीक है, और यहाँ इक्वल का साइन। अब हम क्या करेंगे, इनको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे। जब इनको करेंगे तो ए माइनस टेन और ए माइनस एटीन है, ठीक है।
तो ए को एक बार ए माइनस एटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे और माइनस टेन को एक बार ए माइनस एटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये हो जाएगा A square minus eighteen A minus ten A, ठीक है, और माइनस माइनस प्लस होता है और एटीन टेन ज़ा वन एटी होता है तो प्लस वन एटी आ जाएगा। तो इसको मैं यहाँ पे लिखूँ तो ये हो जाएगा ए स्क्वेयर, ठीक है, उसके बाद आ जाएगा माइनस एटीन ए, उसके बाद आ जाएगा माइनस टेन ए, उसके बाद आ जाएगा प्लस वन हंड्रेड एटी, तो ये वन हंड्रेड एटी ऊपर से ट्वेल्व उतारा तो ये ट्वेल्व आ गया और यहाँ पे ये मिटा देते हैं रफ़ अमल। उसके बाद अब हम इसको फर्दर सिंप्लीफाई कर सकते हैं। ए स्क्वेयर, ए को ऐड करेंगे दोनों ए की वैल्यूज़ को तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी एट ए और यहाँ पे दोनों प्लस के नंबर हैं तो ये हो जाएगा वन हंड्रेड नाइन्टी टू। तो ये फाइनली एक्सप्रेशन हमारे पास आ गई। अब हम क्या करेंगे, इसका कांस्टेंट को फर्स्ट के कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा वन हंड्रेड नाइन्टी टू। अब हमें दो नंबर चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करूँ तो वन हंड्रेड नाइन्टी टू पॉजिटिव आए और जिनको मैं ऐड करूँ तो मेरे पास क्या आ जाए माइनस ट्वेंटी एट। अब वो दो नंबर कौन से होंगे, इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं। तो देखिए वन हंड्रेड नाइन कैलकुलेटर हमें चाहिए होगा तो कैलकुलेटर लेकर आते हैं। ये आ गया हमारा कैलकुलेटर। तो देखिए वन हंड्रेड नाइन्टी टू है ना, तो one hundred ninety two divide by two तो हमारे पास आ जाता है नाइन्टी सिक्स। अब नाइन्टी सिक्स और टू के कॉम्बिनेशन से हमारे पास ट्वेंटी एट तो कभी भी नहीं आएगा, ठीक है। आ, यानी कि हमारे पास क्या फैक्टर बने दो, आ, टू को अगर मैं नाइन्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करूँगा तो वन हंड्रेड नाइन्टी टू तो आ जाएगा, लेकिन इन दोनों को ऐड या माइनस करने से ट्वेंटी एट नहीं आएगा, तो इसलिए ये पेयर इस्तेमाल नहीं हो सकता। आ, तीन पे करके देखते हैं, one hundred ninety two divide by three तो मेरे पास आ जाता है सिक्सटी फोर। तो अगर थ्री को मैं सिक्सटी फोर से मल्टीप्लाई करूँगा तो वन हंड्रेड नाइन्टी टू तो आ जाता है, बट सिक्सटी फोर में थ्री ऐड करने से ट्वेंटी एट तो नहीं आएगा, इसलिए ये पेयर भी नहीं हो सकता। One hundred ninety two divide by four तो ये आ जाता है फोर्टी एट, तो फोर से करेंगे तो फोर्टी एट, यानी फोर को फोर्टी एट से मल्टीप्लाई करेंगे वन हंड्रेड नाइन्टी टू तो आ जाएगा, लेकिन फोर्टी एट में फोर ऐड करने से ट्वेंटी एट तो नहीं आने वाला। तो फाइव से करके देखते हैं, one hundred ninety two divide by five तो ये आ गया डेसिमल में, तो इट्स मीन के ये पेयर तो नहीं बन सकता, पूरा नंबर होना चाहिए। One hundred ninety two divide by six तो यहाँ पे थर्टी टू आ जाता है, पर थर्टी टू और सिक्स के कॉम्बिनेशन से, चलो मैं लिख देता हूँ, सिक्स मल्टीप्लाई बाय थर्टी टू से वन हंड्रेड नाइन्टी टू तो आ रहा है, लेकिन थर्टी टू में सिक्स ऐड या माइनस करने से ट्वेंटी एट नहीं आएगा। तो उसके बाद one hundred ninety two divide by seven तो डेसिमल में आता है one hundred ninety two डिवाइड बाय एट, तो ये आ जाता है 24। तो यहाँ पे 8 से करेंगे तो 24 आ जाता है, तो 192 तो आ रहा है, लेकिन 24 में 8 जमा करेंगे तो 28 तो नहीं आएगा, तो 8 पे भी नहीं हो सकता। 192 डिवाइड बाय 9, तो डेसिमल में आ रहा है, तो इट्स मीन आगे चलेंगे। 192 डिवाइड बाय 10, तो ये हमारे पास आ गया डेसिमल, ये भी नहीं हो सकता। 192 डिवाइड बाय 11, तो अभी भी डेसिमल में आ रहा है। 192 डिवाइड बाय 12, तो अब हमारे पास 16 आ रहा है। तो अगर मैं 12 को 16 से मल्टीप्लाई करूँगा तो 196 आ जाएगा, और 12 और 16 जो है 28 भी होता है। इट्स मीन कि ये पेयर मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो 12 और 16, 12 और 16, अब मुझे ऐड करने से माइनस ट्वेंटी एट चाहिए, ठीक है। तो दोनों नंबर अगर माइनस के रखूँगा तभी तो माइनस ट्वेंटी एट आएगा। तो अगर यहाँ पे दो नंबर माइनस के रखे हैं तो ऊपर भी दोनों के माइनस के रखने होंगे। तो अब देखिए माइनस ट्वेल्व और माइनस सिक्सटीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस प्लस होते हैं ना, तो प्लस वन हंड्रेड नाइन्टी टू आ जाएगा, और माइनस ट्वेल्व में माइनस सिक्सटीन ऐड करेंगे तो माइनस ट्वेंटी एट आ जाएगा। तो पेयर हमें मिल गया। इस रफ अमल को मिटा देते हैं और यहाँ पे अब इसको मिडल टर्म ब्रेक करते हैं तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर। चाहे तो 12 लिख लो पहले, चाहे 16 लिख दो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेल्व ए, फिर माइनस सिक्सटीन ए, उसके बाद आ जाएगा प्लस वन हंड्रेड नाइन्टी टू। आगे अगर चलेंगे तो अब फर्स्ट टू में क्या कॉमन, सॉरी आपको नज़र नहीं आ रहा, आ, मैं कैलकुलेटर हटाना भूल गया, अब आपको नज़र आ रहा होगा। आ, ऐसा कुछ खास नहीं गया, बस मैंने, आ, मैं दोबारा से भी बता देता हूँ। ए स्क्वायर लिखा और 28 को मिडल टर्म ब्रेक किया था 12 और 16 के हवाले से, तो वो लिखा और प्लस 90 पिछले क्वेश्चंस किए हैं तो आपको समझ में आ गया होगा। तो अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट टू में इन दोनों में क्या कॉमन है, ए कॉमन है, तो ए कॉमन ले लेंगे तो अंदर बच जाएगा ए माइनस ट्वेल्व ओनली, ठीक है। इधर इन दोनों में क्या कॉमन है, 16 कॉमन है, क्योंकि 16 192 को डिवाइड करता है, अभी आपको पता चला है, आ, 16 को 12 से मल्टीप्लाई करेंगे तो, आ, 16, आ, बाहर कॉमन ले लेंगे तो अंदर बच जाएगा ए, और बाहर जब भी माइनस कॉमन लेते हैं ब्रैकेट के तो ये वाला साइन जो है वो ब्रैकेट के, यानी जब भी माइनस बाहर कॉमन आता है ब्रैकेट के अंदर के साइन बदलते हैं, ठीक है। तो प्लस का था तो यहाँ पे भी माइनस आ जाएगा और सिक्सटीन ट्वेल्व ज़ा वन हंड्रेड नाइन्टी टू होता है तो यहाँ पे 12 आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद, आ, ए माइनस सिक्सटीन हो जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा ए माइनस ट्वेल्व, ठीक है। तो इन दोनों में ए माइनस ट्वेल्व कॉमन था तो एक फैक्टर ए माइनस ट्वेल्व बन गया और पीछे ए माइनस सिक्सटीन जो एक और फैक्टर था वो हमने लिख लिया। इसको मिटा देते हैं। तो अब ये और ज़्यादा सिंपल हो गए। अब जो है हम ए की वैल्यू पुट कर सकते हैं, तो स्टेटमेंट लिख देते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी by putting the value of a. अब ए की वैल्यू पुट कर क्या है, x square minus three x, तो यहाँ पे आ जाएगा, आ, ए ए की जगह सॉरी वैल्यू लिखनी है, x square minus three x और माइनस सिक्सटीन है तो ये लिख लिया, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, x square minus three x minus twelve है तो यहाँ पे माइनस ट्वेल्व आ जाएगा। अब देखिएगा ये फर्दर फैक्टराइज होता है या नहीं होता, तो आप जब देखेंगे तो ये फर्दर फैक्टराइज नहीं होता, तो इसलिए यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 18 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले इधर लिखेंगे सोल्यूशन, उसके बाद क्वेश्चन उतारें तो क्वेश्चन हमारे पास है एक्स प्लस वन और एक्स प्लस टू और x minus three into x minus six, ठीक है, और यहाँ पे minus sorry twenty one x square है तो यहाँ पे ट्वेंटी वन एक्स स्क्वेयर हो गया, ठीक है। ये भी बिल्कुल वैसा ही है, बस लास्ट में कांस्टेंट नंबर नहीं है, साथ में एक वेरिएबल है, लेकिन तरीका बिल्कुल वैसे ही है, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले देखेंगे कि किन दो को आपस में मल्टीप्लाई किया जा सकता है, तो इसके साथ क्या है प्लस वन, ठीक है। तो इस प्लस वन को अगर मैं इसके साथ रिलेट करूं तो क्या हो जाएगा, प्लस वन और प्लस टू, ये प्लस टू क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा थ्री के। लेकिन दूसरी तरफ क्या होगा, माइनस थ्री और प्लस माइनस सिक्स जो है वो कभी भी थ्री के इक्वल तो नहीं आएगा, माइनस नाइन ही बन जाएगा, ठीक है। तो इसलिए वन और टू को तो पेयर नहीं कर सकते हम, ठीक है। अच्छा ओके, तो अब हम क्या करते हैं, वन को अब हम किसी और नंबर के साथ जोड़ते हैं, जैसे इसको अगर मैं इसके साथ जोड़ूं तो क्या हो जाएगा, आ, चलो निशान लगा देते हैं, तो प्लस वन और माइनस थ्री, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का टू आ जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ माइनस सिक्स और टू को जोड़ूंगा, यहाँ पे माइनस सिक्स प्लस टू करूँगा तो मेरे पास कभी भी माइनस टू तो नहीं आएगा, बल्कि माइनस फोर आ रहा है, तो it's mean के आ, ये पेयर भी हमारा चल नहीं सकता, ठीक है। तो अब प्लस वन को अगर हम माइनस थ्री से भी नहीं जोड़ सकते तो चलो सिक्स से करके देखते हैं। तो प्लस वन और माइनस सिक्स को अगर आप करेंगे, ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस फाइव, और दूसरी तरफ फिर टू और माइनस थ्री करना पड़ेगा, लेकिन ये हो जाएगा माइनस वन। तो अब आप किसी को भी आपस में कंपेयर कर लें, लेकिन हमारा बैलेंस नहीं बनेगा ना, इसको इसके साथ, इसको इसके साथ भी करके देख लें, इसके साथ भी, तो पेयर नहीं मिल रहा। तो अब ऐसे में क्या करेंगे, जब प्लस से ना हो रहा हो काम तो आप मल्टीप्लाई से काम चलाइए। तो मल्टीप्लाई से कैसे करेंगे, देखिए प्लस वन को अगर मैं टू के साथ करूं तो कितना आ जाता है, मेरे पास आ जाएगा टू वन ज़ा टू, ठीक है, और दूसरी तरफ सिक्स थ्री ज़ा एटीन, तो it's mean के प्लस वन को टू के साथ तो पेयर नहीं बन सकता। अगर हमें प्लस वन को मल्टीप्लाई, सॉरी प्लस वन है, प्लस वन को मल्टीप्लाई करवा लूँ किसके साथ, माइनस थ्री के साथ करके देखते हैं, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, plus minus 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 three आ जाएगा। दूसरी तरफ फिर हमारे पास ये पेयर बनेगा दूसरी साइड पे, तो पॉजिटिव टू को फिर माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करवाऊंगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा, सिक्स टू द ट्वेल्व, तो तब भी बराबर नहीं आता, तो it's mean के ये यानी कि इससे भी नहीं मल्टीप्लाई होगा। तो अगर मैं प्लस वन को इसके साथ मल्टीप्लाई करवाऊँ, किसके साथ, माइनस सिक्स के साथ, ठीक है, तो मेरे पास कितना आता है, माइनस प्लस माइनस माइनस और सिक्स वन ज़ा सिक्स, और दूसरी तरफ टू को मैं माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करवाऊँगा तो मेरे पास थ्री टू द सिक्स। तो अब देखिए पेयर बन गया कि इन दोनों को आ, आपस में मल्टीप्लाई करवाएंगे तो माइनस सिक्स आ जाएगा, और इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करवाएंगे तब भी माइनस सिक्स आ जाएगा। तो अब बैलेंस बन रहा है कि किन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करवाएंगे, ठीक है। तो इसी हिसाब से जो है अब इनको हम अलहदा अलहदा करके मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हमें क्योंकि पता चल चुका तो हम यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट डालेंगे, एक्स प्लस वन को हम मल्टीप्लाई करवाएंगे एक्स माइनस सिक्स के साथ, ठीक है, और दूसरी तरफ हम एक्स प्लस टू को मल्टीप्लाई करवाएंगे किसके साथ, एक्स माइनस थ्री के साथ, ठीक है, और ये ब्रैकेट क्लोज और minus twenty one x square है तो ये साथ साथ चलता रहेगा आखिर तक। अब हम मल्टीप्लाई करवाएंगे तो रफ अमल में करवा लेते हैं, एक्स प्लस सिक्स है और एक्स माइनस सिक्स है, एक्स प्लस वन है सॉरी। तो एक बार x को x माइनस सिक्स होल के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे, फिर प्लस वन को एक बार x माइनस सिक्स होल के साथ मल्टीप्लाई, ये हो जाएगा x square minus six x और ये हो जाएगा प्लस एक्स और ये हो जाएगा सिक्स वन ज़ा सिक्स प्लस माइनस माइनस, तो ये हमारे पास आ जाएगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्या चीज़, x square minus six x plus x minus six और ये ब्रैकेट क्लोज। और उसके बाद जो है इसको मिटा देते हैं। अब सेकंड दो को मल्टीप्लाई करवाएंगे तो सेकंड है हमारे पास एक्स प्लस टू और एक्स माइनस थ्री, ठीक है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाएं तो x into x minus three और plus two into x minus three हो जाएगा, ठीक है। थ्री थोड़ा सही नहीं लिखा गया, एक्स माइनस थ्री। तो इसको x square minus three x plus two x minus plus minus minus होता है, थ्री टू द सिक्स हो गया, ठीक है। तो ये हमारे पास आ जाएगा, इसको यहाँ पे लिख लेते हैं, तो ये हो जाएगा x square minus three x plus two x, उसके बाद आ जाएगा माइनस सिक्स और ये ब्रैकेट क्लोज, और इसको हम यहाँ से मिटा देते हैं। और पीछे हमारे पास बचा क्या, minus twenty one x square, तो ये हमने लिख लिया। अब इसको और ज़्यादा सिंप्लीफाई करेंगे तो x square minus five x हो जाएगा, क्योंकि माइनस सिक्स एक्स में से प्लस एक्स किया, उसके बाद माइनस सिक्स हो गया, इधर जो है x square plus minus three x में से प्लस टू एक्स गया तो माइनस एक्स बच जाएगा, और उसके बाद आगे चलेंगे तो माइनस सिक्स हो जाएगा और ब्रैकेट क्लोज, और यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी वन एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पे एक और नई चीज़ आ गई कि एक्स स्क्वायर और माइनस फाइव एक्स इधर तो है बट इधर नहीं है। तो अब ऐसे में क्या करें, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये और ये इधर भी है, ये और ये इधर भी है, तो इनको थोड़ा अरेंज कर लेंगे हम, ठीक है। तो इसको अरेंज कैसे करेंगे वो चीज़ मैं कर लेता हूँ। तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, x square minus six minus five x आखिर में लिख दो, यहाँ पे भी एक्स स्क्वेयर माइनस सिक्स और माइनस एक्स आखिर में लिख दो और minus twenty one x square हो गया। अब जो है हम यहाँ पे लेट कर सकते हैं क्योंकि ये और ये एक जैसा हो गया। तो चलिए लेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा let a is equal to किसके आ जाएगा, एक्स स्क्वेयर माइनस सिक्स के, ठीक है। तो ए इसके इक्वल हो जाएगा तो हमारे पास वैल्यूज़ क्या आ जाएंगी, वो आ जाएंगी ए माइनस फाइव एक्स और इधर आ जाएगा ए माइनस एक्स और minus twenty one x square, ये आ जाएगा, ठीक है। अब इसको ऊपर करके हम क्या करेंगे, इनको मल्टीप्लाई करेंगे दोबारा से। तो मल्टीप्लाई करें तो ए माइनस फाइव एक्स है और ए माइनस एक्स है, तो ये हो जाएगा एक बार ए को ए माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे और एक बार minus five x. I hope multiply करना आता होगा, बाकी आप देख भी रहे हैं स्क्रीन के ऊपर। तो ए ए से मल्टीप्लाई होगा तो ए स्क्वायर, ए एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो ए एक्स हो जाएगा। प्लस माइनस, बाहर माइनस की वैल्यू होती है तो ब्रैकेट के अंदर वाले साइन बदल जाते हैं मल्टीप्लाई होते वक्त। तो फाइव वन ज़ा फाइव, तो minus plus minus minus five a x आ जाएगा और इधर आ जाएगा minus minus plus five x square, ठीक है। अब इसके बाद क्या करेंगे, हम यहाँ पे लिख लेंगे ए स्क्वायर, ठीक है, minus a x minus five a x plus x, sorry five x square, ठीक है। ऊपर से minus twenty one x square है तो ये वैसे का वैसा लिख लिया। इसके बाद जो है इसको मिटा देते हैं यहाँ से। अब ये रफ़ अमल था हमारा। फर्दर आगे चलेंगे तो ये हो जाएगा a square minus six a x, क्योंकि दोनों एक जैसे हैं, और ये आ जाएगा सोलह, ठीक है, तो माइनस सिक्सटीन एक्स स्क्वायर। तो ये हमारे पास फाइनल एक्सप्रेशन आ गई। अब हम क्या करेंगे, सिंपल आ, इसके कॉफिशेंट को इसके साथ, यानी कि माइनस सिक्सटीन को हम मल्टीप्लाई करेंगे इस वन के साथ, फर्स्ट के कॉफिशेंट के साथ। तो ये हो जाएगा माइनस सिक्सटीन को जब वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस सिक्सटीन ही आ जाएगा। अब हमें दो नंबर चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करें तो माइनस सिक्सटीन आ जाए और जिनको ऐड करें तो हमारे पास माइनस सिक्स आ जाए, ठीक है। तो टू एट द सिक्सटीन होता है, तो अगर मैं इस चीज़ को देखूं तो टू को एट से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटीन आ जाएगा। यहाँ पे भी टू एट द सिक्सटीन, क्योंकि आठ में से दो निकालेंगे छः आ जाएगा। तो अगर मैं एट माइनस का रख दूं तो माइनस एट में से पॉजिटिव टू गया तो मेरे पास माइनस सिक्स आ जाएगा, और माइनस एट में से सॉरी एट टू द सिक्सटीन और मल्टीप्लाई के अंदर माइनस प्लस माइनस ही होता है, तो इट्स मीन कि हमारा पेयर सही हो रहा है कि माइनस एट और टू को मल्टीप्लाई करने से माइनस सिक्सटीन और ऐड करने से माइनस सिक्स आ रहा है, ठीक है। तो ये पेयर हम इस्तेमाल कर लेंगे। तो इसको इस्तेमाल कैसे करेंगे, ए स्क्वायर यहाँ पे लिख लेते हैं प्लस टू ए एक्स और यहाँ पे आ जाएगा माइनस एट ए एक्स और यहाँ पे आ जाएगा minus sixteen x square, last term है तो ये आ जाएगा, ठीक है। देखिए इन दोनों के रिजल्ट से ये आता है। तो उम्मीद करता हूँ 4.1 के अंदर ये चीज़ सीख भी चुके होंगे आप लोग। इसको मिटा देते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है। अब फर्दर आगे चलेंगे तो अब क्या हो जाएगा, फर्स्ट टू में क्या कॉमन है, ए, तो ए कॉमन ले लेंगे तो अंदर बच जाएगा ए प्लस टू एक्स और इधर क्या है, एट कॉमन है और एक्स कॉमन है, तो माइनस एट एक्स कॉमन निकाल लेते हैं, अंदर बच जाएगा ए, बाहर माइनस कॉमन लिया तो अंदर वाला वैल्यू बदल जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस और एट टू द सिक्सटीन होता है तो टू, एक एक्स स्क्वायर है तो एक एक्स बाहर गया तो एक अंदर बच जाएगा, तो ये आ गया। तो देखिए ये और ये एक जैसा, इट्स मीन कि हमारा क्वेश्चन सही जा रहा है। अब मैं इसको लिख लूँगा क्या, ए माइनस एट एक्स एक फैक्टर हो गया और ए प्लस टू एक्स हमारे पास सेकंड फैक्टर हो गया। अब ए की वैल्यू जो है दोबारा से पुट कर लेते हैं, तो मैं यहाँ लिख, आ, स्टेटमेंट लिख देता हूँ। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी, ए की वैल्यू पुट करें तो ए की वैल्यू है हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स के, तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स और साथ में है माइनस एट एक्स, तो माइनस एट एक्स लिख दिया, और इधर भी एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स और साथ में प्लस टू एक्स है तो प्लस टू एक्स लिख दिया, ठीक है। यानी कि ये जो है हमारे ए की वैल्यू हो गई और ये माइनस एट एक्स और ये प्लस टू एक्स, जैसे पिछले क्वेश्चंस किए हैं। तो इसके बाद जो है आ, इसको थोड़ा अरेंज कर लेते हैं। पहले एक्स स्क्वायर है फिर सिक्स है, तो अगर इसको तरतीब दे के लिखें तो यहाँ पे आ जाएगा x square minus eight x, ठीक है। पहले एक्स स्क्वायर का आ गया, फिर एक्स की आ गई, अब कांस्टेंट लिख देते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस सिक्स और यहाँ पे आ जाएगा x square plus two x minus six, ठीक है। तो अब तरतीब हो गया। तो अब जो है ये आपकी बुक में पीछे आंसर है, ठीक है। तो फर्दर ये फैक्टराइज हो नहीं सकते। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन जो है वो भी समझ में आ गया होगा। अगले की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 19 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिखा जाएगा सोल्यूशन, उसके बाद क्वेश्चन को रिपीट करें तो x minus two into x minus six into x minus three into x minus four minus two x square, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे, आ, प्लस माइनस करके आ, काम हमारा नहीं बनेगा, ठीक है। तो आ, जैसे कि माइनस टू और माइनस सिक्स माइनस एट होता है और चार और तीन जो होते हैं चार पाँच छः सात होता है, ठीक है। इसी तरह अगर दो और तीन को देखें तो पाँच होता है, छः और चार को देखें तो दस, तो फ़ौरन से पता चल गया। तो अब मल्टीप्लाई करके देखते हैं, छः सिक्स टू द क्या होता है, जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माइनस टू है मल्टीप्लाई बाय माइनस सिक्स है, ठीक है। और दूसरी तरफ क्या बच जाएगा फिर minus three multiply by minus four, तो उस माइनस माइनस प्लस होता है और सिक्स टू द ट्वेल्व और minus minus plus six four three the twelve. तो इस तरह से हमारा यानी कि बैलेंस बन सकता है, ठीक है। तो इन इसी हिसाब से पहले से तरतीब है तो हम इसको नहीं छेड़ते, हम सिंपल मल्टीप्लाई करवा लेते हैं। तो मल्टीप्लाई करवाएं तो ये कितना आ जाएगा, आ, यहाँ पे है x माइनस टू और x माइनस सिक्स है, तो x को एक बार x माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर माइनस टू को एक बार minus six x minus six से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर आ जाएगा x square minus six x minus two x plus minus minus plus होता है, सिक्स टू द कितना हो जाएगा ट्वेल्व। तो ये हमारे पास आया, इसको मिटा देते हैं और यहाँ पर लिख लेते हैं हम लोग क्या चीज़, एक्स स्क्वायर, ठीक है, माइनस सिक्स एक्स और उसके बाद आ जाएगा माइनस टू एक्स, उसके बाद आ जाएगा प्लस ट्वेल्व, तो ये लिख दिया मैंने प्लस ट्वेल्व, ठीक है। तो ये हमारे पास इन दो को मल्टीप्लाई करके आ गया, अगले दो को मल्टीप्लाई करके क्या आता है वो लिख लेते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे x माइनस थ्री और x माइनस फोर, तो x को एक बार x माइनस फोर से किया, फिर माइनस थ्री को एक बार x माइनस फोर से किया, तो हमारे पास आ जाएगा x square minus four x minus three x minus minus plus होता है तो फोर थ्री द ट्वेल्व। तो ये आया, ऊपर वाले हिस्सों को मिटा देते हैं, हमें इस हिस्से को लिख लेते हैं, तो यहाँ पे ब्रैकेट आ जाएगी और यहाँ पे आ जाएगा x square minus four x minus three x और प्लस ट्वेल्व है तो प्लस ट्वेल्व आ गया, bracket close, minus two x square साथ चल रहा है तो वो वैसे का वैसा लिख दिया और ये यहाँ पे क्लोज हो गया, ठीक है, या हटा दिया उसे। उसके बाद फर्दर इसको, आ, सिंप्लीफाई करेंगे तो x square minus eight x हो जाएगा प्लस ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस चार पाँच फोर फाइव सिक्स सेवन तो माइनस सेवन एक्स हो जाएगा और ये प्लस ट्वेल्व हो जाएगा और ये bracket close minus two x square हो गया। अब देखिए ये दोनों और ये दोनों एक्स स्क्वायर और एक्स के एक जैसे नहीं होते, तो इसलिए अब हम नंबर को पिछले क्वेश्चन की तरह, अ, एक्स स्क्वायर की टर्म के साथ मिला लेंगे, जैसे एक्स स्क्वायर प्लस ट्वेल्व इधर लिख देते हैं और माइनस एट एक्स को आखिर में, तो थोड़ा सा तरतीब में फ़र्क डाला, एक्स स्क्वायर प्लस ट्वेल्व इधर लिख लेते हैं, माइनस सेवन एक्स एंड में लिख लेते हैं और ये माइनस टू एक्स स्क्वायर था तो वैसे का वैसा। अब आप देखिए ये दोनों और ये दोनों एक जैसे हैं तो अब हम इसको लेट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, लेट कि हम फ़र्ज़ कर रहे हैं a is equal to x square plus twelve के, देन तो फिर अब वैल्यूज़ क्या हो जाएंगी, वो हो जाएंगी a माइनस एट एक्स और दूसरी तरफ a माइनस सेवन एक्स हो जाएगा, ठीक है, यानी कि ये दोनों a के साथ लिख लिए। उसके बाद आगे अगर चलेंगे तो माइनस टू एक्स स्क्वायर साथ है तो ये वैसे का वैसा लिख लिया। अब हम इसके बाद क्या करेंगे, इनको मल्टीप्लाई करना होगा आपस में। तो दोबारा से आ, एक बार ए को ए माइनस एट एक्स है और दूसरी तरफ है ए माइनस सेवन एक्स, तो ये हो जाएगा a into a minus seven x minus eight x into a minus seven x. तो a square minus seven a x हो जाएगा माइनस एट ए एक्स हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस होता है तो सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स होता है, तो यहाँ पे फिफ्टी सिक्स और एक्स एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हमारे पास वैल्यूज़ आई, इसको हम ऊपर लिख लेते हैं यहाँ पर। तो ये हमारे पास हो जाएगा a square minus seven a x minus eight a x और उसके बाद plus five x, sorry five नहीं है फिफ्टी सिक्स है, तो फिफ्टी सिक्स एक्स स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद इसको भी मिटा देते हैं और, और इधर माइनस टू एक्स स्क्वायर ऊपर है तो ये भी साथ चल रहा है तो माइनस टू एक्स स्क्वायर लिख दिया। इसके बाद फर्दर इसको सिंपल करें तो ए स्क्वायर सात सात चौदह और एक पंद्रह होता है, इन दोनों को ऐड करें तो माइनस फिफ्टीन ए एक्स आ गया, प्लस फिफ्टी सिक्स में से टू निकाल देंगे तो प्लस के फिफ्टी फोर एक्स स्क्वायर बच जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास फाइनल एक्सप्रेशन आ गई। अब हम इसको कैसे फर्दर फैक्टराइज करेंगे, इसके कोफिशिएंट को इसके कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो मेरे पास कितना आ जाएगा, फिफ्टी फोर आ जाएगा, ठीक है। तो फिफ्टी फोर अगर मैं आ, इसको डिवाइड करवाऊँ वन बाय वन करवा के देख लेते हैं, ठीक है। तो कैलकुलेटर हमें चाहिए, वैसे ज़ुबानी पता चल रहा है सिक्स पे जाता है, लेकिन चलो फिफ्टी फोर डिवाइड बाय टू तो मेरे पास आ जाता है ट्वेंटी सेवन, बट ट्वेंटी सेवन और टू के कॉम्बिनेशन से, ठीक है, टू मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी सेवन से फिफ्टी फोर तो आ जाएगा, बट जैसे कि हम करते हैं इन कोई दो नंबर चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करने से फिफ्टी फोर आ जाए और जिनको ऐड करने से मिडिल वैल्यू क्या है माइनस फिफ्टीन, ठीक है, तो माइनस फिफ्टीन आ जाए, बट सत्ताईस और दो के कॉम्बिनेशन से माइनस फिफ्टीन तो नहीं आएगा, ठीक है। तो फिफ्टी फोर डिवाइड बाय थ्री करके देखें अगर हम तो एटीन आ जाता है, ठीक है। तो three multiply by eighteen is equal to fifty four, but eighteen में थ्री माइनस करेंगे तो फिफ्टीन हमारे पास आ जाता है, ठीक है। तो इस कॉम्बिनेशन को यूज़ करके देखते हैं, आ, थ्री और एटीन है, थ्री और एटीन है, तो यहाँ पे भी थ्री और एटीन है, ठीक है। तो अब आप देखिए अगर मैं आ, मुझे माइनस के फिफ्टीन चाहिए तो इट्स मीन के माइनस का एटीन बड़ा रखना होगा और माइनस एटीन में से जब पॉजिटिव थ्री जाएंगे तो माइनस फिफ्टीन आ जाएगा, ठीक है। तो अब यही कॉम्बिनेशन जब ऊपर लेकर जाएंगे तो माइनस एटीन में से जब सॉरी मल्टीप्लाई करते हैं ना, एटीन थ्री द फिफ्टी फोर तो होता है, लेकिन प्लस माइनस क्या होता है माइनस, तो ऐसे सिनेरियो में माइनस फिफ्टी फोर आता है, जबकि हमें चाहिए था पॉजिटिव फिफ्टी फोर। तो इट्स मीन के ये थ्री और एटीन का कॉम्बिनेशन हम नहीं इस्तेमाल करेंगे क्योंकि माइनस फिफ्टी फोर आ रहा है और हमें माइनस फिफ्टी फोर नहीं पॉजिटिव फिफ्टी फोर चाहिए। तो it's mean further हमें कैलकुलेशन करनी होगी थ्री के बाद। फोर पे करके देखते हैं फिफ्टी फोर डिवाइड बाय फोर तो मेरे पास आ जाता है पॉइंट में, ये नहीं कर सकते। फिफ्टी फोर डिवाइड बाय आ जाएगा फाइव तो ये आ गया हमारे पास फिर पॉइंट में, इसको भी नहीं इस्तेमाल कर सकते। फिफ्टी फोर डिवाइड बाय सिक्स और इसको देखें तो नाइन आ जाता है। नाइन और सिक्स आल्सो जो है वो इक्वल आता है फिफ्टी फोर के, तो नाइन और यहाँ पे नाइन मल्टीप्लाई बाय सिक्स करूँ तो फिफ्टी फोर आ रहा है। तो नाइन सिक्स यहाँ पे भी लिख दिया, नाइन सिक्स यहाँ पे भी लिख दिया। माइनस फिफ्टीन चाहिए तो दोनों अगर ऐड करूँगा तभी माइनस फिफ्टीन आएगा। तो माइनस सिक्स और माइनस नाइन माइनस फिफ्टीन और माइनस सिक्स और माइनस नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरे पास पॉजिटिव फिफ्टी फोर आ जाएगा, क्योंकि मल्टीप्लाई में माइनस माइनस प्लस होता है। तो it's mean के ये पेयर जो है मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ सिक्स और नाइन का। तो चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं, तो ये हो जाएगा a square minus nine a x फिर माइनस सिक्स ए एक्स और फिर plus fifty four x square चल रहा है, तो ये लिख दिया। अब इसमें से इसको मिटा देते हैं, ठीक है। अब इसमें अगेन देखेंगे फर्स्ट टू में क्या कॉमन है, फर्स्ट टू में ए कॉमन है तो यहाँ पे आ जाएगा ए माइनस नाइन एक्स, ठीक है। और इसमें क्या कॉमन है, इसमें सिक्स कॉमन है और एक्स कॉमन है, तो अंदर क्या बच जाएगा, ए बाहर माइनस है तो ब्रैकेट, जब बाहर माइनस हो तो ब्रैकेट के अंदर साइन चेंज करके ब्रैकेट बंद करते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा ए माइनस सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा नाइन और एक एक एक्स बाहर गया तो एक अंदर बच जाएगा और ये हो गया। तो ये और ये देखिए एक जैसे हैं, तो it's mean हमारा क्वेश्चन सही जा रहा है, ठीक है। अब ये दो फैक्टर्स कौन से हो जाएंगे, ये हमारे पास हो जाएंगे ए माइनस नाइन एक्स एक फैक्टर और ए माइनस सिक्स एक्स, ये दो फैक्टर्स हो गए। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पर, आ, put the values of a लिख देंगे स्टेटमेंट। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी। इसके बाद, आ, वैल्यूज़ पुट करें ए की दोबारा से, तो ए बराबर था x square plus twelve minus nine x के, यहाँ पे आ जाएगा, और इधर ए जो है x square plus twelve minus six x है तो यहाँ पे ये आ जाएगा। इसको अरेंज करें तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, फिर एक्स के टर्म लिख दें तो माइनस नाइन एक्स फिर प्लस ट्वेल्व, और इधर कर देंगे तो x square minus six x plus twelve, ठीक है। तो ये फर्दर फैक्टराइज नहीं होता, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन जो है वो भी समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर सोल्यूशन लिखेंगे, उसके बाद क्वेश्चन को सॉल्व करें तो five minus x into two plus x into Ten minus x into one plus x जो है हमने लिखा, उसके बाद माइनस सेवन एक्स स्क्वायर लिख दिया। अब आ, इन्हें तरतीब दें तो कैसे दें? फाइव को टू के साथ ऐड करेंगे तो सेवन हो जाएगा, लेकिन टेन और वन सेवन नहीं होता, तो इस तरह से फाइव और टू भी नहीं होगा। टेन और फाइव जो है वो फिफ्टीन होता है और टू और वन जो है वो थ्री होता है, ठीक है, तो ये भी नहीं हो सकता। वन फाइव और वन सिक्स होता है और टेन और टू ट्वेल्व होता है, तो it's mean plus minus से नहीं होगा, मल्टीप्लिकेशन होगा। तो फाइव और टू को अगर मैं यहाँ पे लिखूँ फाइव मल्टीप्लाई बाय टू और दूसरी तरफ क्या बच गया टेन और वन, ठीक है, तो यहाँ पे टेन मल्टीप्लाई बाय वन लिख दूँ तो फाइव टू द टेन और टेन वन ज़ टेन, तो इट्स मीन के ये पेयर हमारा बन सकता है। तो यहाँ पे हम इसी तरतीब के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे। तो चलिए मल्टीप्लाई करवाते हैं। फाइव माइनस एक्स है और टू प्लस एक्स है, ठीक है, तो मल्टीप्लाई करवाएंगे एक बार फाइव को प्लस एक्स के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे, फिर माइनस एक्स को टू प्लस एक्स के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे। तो ये कितना हो जाएगा, five to the ten plus five x हो जाएगा, माइनस टू एक्स हो जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा टेन, चलो ये बस इतना ही लिखते हैं। उसके बाद ऊपर अगर लिखें तो इसको मिटा देते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है हमें। और यहाँ पे आ जाएगा इक्वल का साइन डालने के बाद ten plus five x, ten plus five x minus two x और माइनस एक्स स्क्वायर। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करवा लिया। अब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाएंगे तो इसको मिटाते हैं और यहाँ पे रफ अमल में लिख लेते हैं क्या, टेन माइनस एक्स, इसको मल्टीप्लाई करना है वन प्लस एक्स के साथ, ठीक है, तो इसको मल्टीप्लाई करें तो ये आ जाएगा ten into one plus x और साथ में minus x into one plus x. Ten one ज़ा टेन प्लस टेन एक्स हो जाएगा, माइनस एक्स हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस और माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो इसको यहाँ से मिटा देते हैं। मिटाने के बाद इधर लिखेंगे तो ये हो जाएगा ten plus ten x minus x minus x square और ब्रैकेट क्लोज और माइनस सेवन एक्स स्क्वायर ऊपर से आ जाए, ठीक है, तो इसको भी मिटा देते हैं। मिटाने के बाद आगे अगर चलें तो ये हो जाएगा टेन प्लस टू में से माइनस प्लस फाइव में से माइनस टू गया तो प्लस थ्री बच जाएगा, तो plus three x minus x square और इधर क्या बच जाएगा ten plus x plus ten x में से वन माइनस वन एक्स गया तो प्लस की वैल्यू बढ़ी है तो प्लस नाइन एक्स बच जाएगा, minus x square minus seven x square वैसे का वैसा। अब इसमें क्या चीज़ सिमिलर है, टेन और एक्स स्क्वायर सिमिलर है तो इनको अरेंज कर लेते हैं। यहाँ पे आ जाएगा ten minus x square plus three x को एंड में लिख देते हैं और यहाँ पे भी ten minus x square plus nine x को एंड में लिख देते हैं, माइनस सेवन एक्स स्क्वायर हो गया। अब हम इसे लेट कर सकते हैं तो यहाँ पे लिखेंगे हम let a is equal to ten minus x square, ठीक है।
उसके बाद आगे अगर चलेंगे तो यहाँ पे इक्वल का साइन और ये वैल्यू हमारी बन जाएगी ए प्लस थ्री एक्स और यहाँ पे आ जाएगा ए प्लस नाइन एक्स, ठीक है, और माइनस सेवन एक्स स्क्वेयर वैसे का वैसा। अब इनको मल्टीप्लाई करना होगा, तो चलिए इनको मल्टीप्लाई करते हैं। तो ए प्लस थ्री एक्स और क्या है हमारे पास ए प्लस नाइन एक्स, तो a into a plus nine x plus three x into a plus nine x, ठीक है। तो ये हो जाएगा a square plus nine a x plus three a x plus nine, three दा कितना होता है सत्ताईस यानी ट्वेंटी सेवन और साथ में आ जाएगा एक्स स्क्वेयर। तो ये वैल्यू जो है ऊपर लिख देते हैं, इसको मिटा दिया और यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा a square plus nine a x, उसके बाद प्लस थ्री ए एक्स, उसके बाद plus twenty seven x square और माइनस एक्स स्क्वेयर ऊपर से आ गया, ठीक है। इसको मिटा देते हैं। इसके बाद आगे अगर चलें तो ए स्क्वेयर नाइन और थ्री कितना होता है नौ दस ग्यारह बारह, तो प्लस ट्वेल्व ए एक्स आ जाएगा और प्लस ट्वेंटी सेवन में से सेवन गया तो ट्वेंटी एक्स स्क्वेयर आ गया। तो फाइनली हमारे पास एक्सप्रेशन आ गई। अब हम क्या करेंगे, अब हम आ, इसके कॉफिशेंट को इसके कॉफिशेंट से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ट्वेंटी वन ज़ा ट्वेंटी। अब हमें दो नंबर चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करें तो ट्वेंटी आ जाए और जिनको हम ऐड करें तो मिडल वैल्यू क्या है ट्वेल्व, पॉजिटिव ट्वेल्व आ जाए, ठीक है। अब वो दो नंबर कौन से होंगे, तो टू टेन ज़ा ट्वेंटी होता है, जैसे टू को अगर मैं टेन से मल्टीप्लाई करूँ तो ट्वेंटी आ जाता है और टेन में टू ऐड करूँगा तो ट्वेल्व, तो टू टेन टू टेन और बस यही है। ये तो बिल्कुल आसान सी पेयरिंग थी। तो यहाँ पे अब हम लिख लेंगे क्या चीज़, a square plus two a x plus ten a x plus twenty x square, ठीक है। इसको मिटा सकते हैं अब हम रफ अमल को, तो ये गया मिट। मिटने के बाद आगे अगर चलें तो फर्स्ट टू में क्या कॉमन है ए, तो अंदर बच जाएगा ए प्लस टू एक्स, इधर क्या कॉमन है टेन एक्स, तो अंदर बच जाएगा ए प्लस, क्योंकि बाहर प्लस है ना तो इसलिए प्लस ही आएगा, माइनस होता तो चेंज होता। टेन टू द ट्वेंटी होता है तो टू आ गया और एक एक्स बाहर गया तो एक अंदर बच गया। फर्दर आगे चलेंगे तो अब a plus two x common आ गया, ठीक है, और ए प्लस टेन एक्स पीछे बच गया। इसके बाद अब हम दोबारा से वैल्यू पुट कर देते हैं ए की, तो स्टेटमेंट लिख लेते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली। स्टेटमेंट लिखने के बाद अब हम ए की वैल्यू पुट करें तो टेन माइनस एक्स स्क्वेयर है, तो यहाँ पे अब हम लिख लेंगे टेन माइनस एक्स स्क्वेयर बाकी पीछे टू एक्स है तो टू एक्स साथ लिख लिया, इधर भी टेन माइनस एक्स स्क्वेयर और फिर प्लस टेन एक्स है तो प्लस टेन एक्स लिख लिया। तरतीब दें इसको तो ये हो जाएगा, सबसे पहले एक्स स्क्वेयर लिखते हैं, लेकिन यहाँ पे एक्स स्क्वेयर माइनस में है तो इस अगर हम माइनस में तो उल्टा तरतीब दे देते हैं। सबसे पहले टेन लिख लेते हैं, उसके बाद एक्स की वैल्यू लिख लेते हैं जो कि प्लस टू एक्स हो गया, उसके बाद एक्स स्क्वेयर की वैल्यू लिख लेते हैं। यानी पहले हम ऐसे इसको, सॉरी नज़र नहीं आ रहा, पहले हम इसको ऐसे अरेंज करते थे, अब हम इसको ऐसे अरेंज कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे भी ऐसे ही करेंगे, आ, सबसे पहले टेन, फिर प्लस एक्स की लिख लेते हैं, प्लस टेन एक्स और माइनस एक्स स्क्वेयर, ठीक है, और ये आपका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन जो है वो भी समझ में आ गया होगा, पिछले क्वेश्चंस की तरह ही है। तो क्वेश्चन नंबर 21 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसको पढ़ें तो इसमें क्या बोला जा रहा है, द एक्सप्रेशन, कौन से एक्सप्रेशन, ये वाली expression can be written in two ways as, इस एक्सप्रेशन को आप इन दो तरह से लिख कर दिखाइए, sum of two squares, sum of two cubes, ठीक है। तो क्वेश्चन का एक हिस्से में तो हमें इस एक्सप्रेशन को सम ऑफ टू स्क्वेयर्स और सम ऑफ टू क्यूब्स की शक्ल में लिख कर दिखाना है। सम ऑफ टू स्क्वेयर्स का मतलब क्या हो गया, जैसे ए स्क्वेयर है, दरमियान में प्लस है और बी स्क्वेयर है, तो ये देखिए दो स्क्वेयर है, दरमियान में प्लस आ गया। सम ऑफ टू क्यूब्स का मतलब क्या है, A cube plus B cube, यानी कि दो टर्म्स क्यूब वाली होनी चाहिए, दरमियान में प्लस होना चाहिए। तो हमने ऊपर वाले एक्सप्रेशन को इस ए और बी की शक्ल में लिखना है। आगे क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, which one will be used for factoring it and why. अब जब इस शक्ल में आप लिख लेंगे, इन दोनों में से कौन सी एक्सप्रेशन जो है वो मज़ीद फैक्टराइज हो सकती है और कौन सी नहीं हो सकती, आपने वजह भी बतानी है, ठीक है। दोबारा से बताता हूँ, जब इस शक्ल में आप लिख लेंगे इस एक्सप्रेशन को तो ए और बी में से कौन सी फैक्टराइज हो सकती है एक्सप्रेशन और कौन सी नहीं हो सकती, वो आपने वजह साथ में बतानी है। फिर आगे क्या बोल रहा है, also factorise the given expression, और ये जो भी दो गिवन एक्सप्रेशंस बनेंगी इनको आप फैक्टराइज भी करके दिखा दीजिए, ठीक है। तो तीन चीज़ें बेसिकली इस क्वेश्चन का हिस्सा हैं। पहले हिस्से में इसमें कन्वर्ट करेंगे इस एक्सप्रेशन को, दूसरे हिस्से में हम आ, वजह बताएंगे कि कौन सी फैक्टराइज हो सकती है नहीं हो सकती, तीसरे हिस्से में हम जो भी फैक्टराइज हो सकते हैं उसको फैक्टराइज कर देंगे। सुनने में काफ़ी ऐसा लग रहा है बहुत मुश्किल सवाल है, लेकिन सवाल को बहुत आसान है, बस इसको समझना थोड़ा सा एक पॉइंट था और उम्मीद करता हूँ आप समझ भी गए होंगे। तो इसे सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो यहाँ पे सोल्यूशन लिख लेंगे, ठीक है। और सोल्यूशन लिखने के बाद हम क्या करते हैं, आ, इसके दो हिस्से हैं ए और बी, तो हम क्या करते हैं पहले एक हिस्सा ए लिख लेते हैं और उसको कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ स्टेटमेंट। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली सम ऑफ टू स्क्वायर्स, और इसमें कन्वर्ट करना है इसको, तो ये हमें दिया गया है, तो आप यहाँ पे गिवन भी लिख दीजिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो गिवन में हमारे पास क्या है, A to the power six plus seven hundred twenty nine. अब हमने इसको कन्वर्ट करना है सम ऑफ टू स्क्वायर्स के अंदर। अब वो कैसे करेंगे, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं ताकि आपका ध्यान जो है अच्छे से इस चीज़ पे लग सके। तो देखिए सम ऑफ टू स्क्वायर्स का मतलब जैसे कि मैंने बताया था दो ब्रैकेट्स होनी चाहिए और यहाँ पे भी स्क्वायर होना चाहिए, यहाँ पे भी स्क्वायर होना चाहिए, दरमियान में प्लस होना चाहिए, ठीक है। तो अब मैं ए की पावर कितनी रखूँ कि ऊपर स्क्वायर आ सके, और यहाँ पे 729 की जगह मैं क्या लिखूँ कि यहाँ पे स्क्वायर आ सके। तो ये आपका टास्क है। तो ये आसान सा है, ए की पावर अगर 3 रखेंगे तो 3 टू द कितना होता है 6, और 729, आ, अब कौन सा नंबर यहाँ पे लिखूँ कि 729 का स्क्वायर बन जाए वो, ठीक है। तो उसके लिए आसान सा है, कैलकुलेटर आप लीजिए, ये आ गया कैलकुलेटर, यहाँ पे लिखिए 729 और आपने स्क्वायर मालूम करना है ना तो स्क्वायर रूट ले लीजिए, ठीक है। कैलकुलेटर पे आप देखेंगे 2 लिखा हुआ होगा स्क्वायर रूट के ऊपर, तो जैसे स्क्वायर रूट लेंगे तो 27 आपके पास आ जाएगा। तो 27 वो नंबर है जिसको आप दो दफ़ा मल्टीप्लाई करेंगे तो 729 आ जाएगा। आप मल्टीप्लाई करके भी देख लीजिए, 27 को 27 से मल्टीप्लाई किया तो देखिए 729 ही आ चुका है, ठीक है। इसको मिटा देते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, 27, ठीक है। अब इस आ, यानी ये भी सही लिखा है मैंने क्योंकि 27 का स्क्वायर 729 होता है, ए क्यूब का स्क्वायर जो है वो ए टू द पावर 6 होता है। लेकिन आज 27 होल का स्क्वायर को आप अगर एक स्टेप डालना चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं, काफ़ी टीचर्स हो सकता है ऐसे करवाएं कि जैसे ही कैलकुलेटर से पता चला 27 होता है तो, तो 27 को अगर पावर की शक्ल में लिखना हो, क्योंकि यहाँ पे पावर की शक्ल में लिखा हुआ है, तो आप ऐसे भी कर सकते हो कि 3 का क्यूब 27 होता है तो 3 की पावर 3 कर दीजिए और यहाँ पे 2 लिख दीजिए। तो इसमें और इसमें कोई फ़र्क नहीं है, बस 27 को हमने एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखा है। तो आप ऐसे कर देंगे ज़्यादा बेहतर है, ठीक है, क्योंकि ये एक वीडियो हर क्लास के बच्चे के लिए बन रही है, हर स्कूल के बच्चे के लिए, तो सारे स्टेप ही डाल देते हैं। तो 3 की पावर आप यहाँ पे 3 रख लीजिए तो भी वही बात है। अगले स्टेप में आप लिख दीजिए ए की पावर 3 होल का स्क्वायर और यहाँ पे आप लिख दीजिए 27 होल का स्क्वायर। तो ऐसे भी आप कर सकते हो या डायरेक्ट भी इसके बाद ये स्टेप लिख सकते हो। अब सॉरी स्केयर भी चला गया। आप लोगों को जो टास्क दिया गया था वो ये था कि सम ऑफ टू स्केयर की शक्ल में लिखो इसको, तो आपने वो टास्क मुकम्मल कर दिया। आप देख सकते हो कि दोनों स्केयर की शक्ल में है और दरमियान में जो है वो प्लस है। अब इसके बाद क्वेश्चन में आगे क्या बोला गया था, हमें क्वेश्चन देखना होगा। तो ये आ गया क्वेश्चन। अब वो कह रहे हैं कि आपने इन दोनों में से ये भी देखना था कौन से फैक्टराइज हो सकती है और क्यों हो सकती है, वजह भी बतानी है। तो इसके ऊपर काम कर रहे हैं तो इसी को पहले अच्छे से क्लियर कर लेते हैं। तो इसको देखते हैं कि ये फैक्टराइज हो सकती है या नहीं हो सकती। तो ये फैक्टराइज जो है वो नहीं हो सकती। अब क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि देखिए अगर A square minus B square होता तो हम फैक्टराइज कर सकते थे, क्योंकि हमारे पास फार्मूला होता है A square minus B square बराबर होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो हम इस शक्ल को इसमें कन्वर्ट कर देते और फैक्टराइज हो जाती। लेकिन हमारे पास अनफॉर्चुनेटली ऐसा कोई फार्मूला नहीं है जो कि प्लस के साथ फैक्टराइज कर सके। जैसे ए क्यूब, सॉरी स्क्वायर की बात हो रही है, A square plus B square. अब ऐसा कोई फार्मूला नहीं है जो कि आगे इसको फैक्टर, इसके फैक्टर्स बना सके। तो हमारे पास यही प्रॉब्लम है यहाँ पर कि स्क्वायर तो है बट दरमियान में क्या है, इनके प्लस है, जिसकी वजह से कोई फार्मूला नहीं लग सकता। तो ये वजह है हम फैक्टराइज नहीं कर सकते, इस वजह को यहाँ पे लिख देते हैं हम लोग। तो ये मैंने रीज़न लिख दिया कि क्यों हम फैक्टराइज नहीं कर सकते। There is no formula which can solve above expression, ऐसा कोई फार्मूला नहीं है जो इस एक्सप्रेशन को सॉल्व कर सके, ठीक है। तो पहला हिस्सा हमारा मुकम्मल हो गया। अब हम दूसरे हिस्से की तरफ चलेंगे जो कि ये है। तो चलिए इसको बी स्टेटमेंट को भी यहाँ पे लिख लेते हैं और फिर क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो ये हमारा बी हिस्सा आ गया, सम ऑफ टू क्यूब्स। तो सबसे पहले गिवन जो एक्सप्रेशन है वो लिखनी पड़ेगी। तो गिवन हमारे पास क्या है, A to the power six plus seven hundred twenty nine, ठीक है। तो ऊपर देख लेते हैं, यस यही क्वेश्चन में बताया गया था आपको, ठीक है। तो अब इसको क्यूब की शक्ल में करना है हमें। आ, तो क्यूब में कैसे करते हैं कि यहाँ पे क्यूब आ जाएगा और दरमियान में प्लस इधर क्यूब आ जाएगा। तो अब ए की पावर में कितनी रखूं कि मेरे आसपास, यानी सॉरी ए के आसपास जो है वो क्यूब आ जाए। तो यहाँ पे ए की पावर टू रख दूं तो हमारा काम हो जाएगा। क्यों, थ्री टू द पावर की पावर जो है वो मल्टीप्लाई होती है, टू थ्री द कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ ए टू द पावर सिक्स को। तो ये हमारा हो गया। अब मैं यहाँ पे कितना नंबर लिखूँ कि उसको मैं स्क्वायर होल सॉरी क्यूब चल रहा है तो होल क्यूब बना सकूँ, ठीक है। तो उसके लिए दोबारा से आप वही काम करेंगे, कैलकुलेटर लेकर आएंगे, 729 लिखा हुआ है। तो अब क्यूब पहले स्क्वायर रूट मालूम किया था, अब क्यूब मालूम करना है तो क्यूब रूट मालूम कर लीजिए। तो जैसे ही क्यूब रूट का बटन दबाएंगे तो नाइन आपके पास आ जाएगा। तो इट्स मीन के नाइन वो नंबर है जिसको मैं थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा, सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन आ जाएगा। तो अगेन नाइन को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ और थ्री की पावर टू ऐसे भी लिख सकता हूँ, तो दोनों एक ही बात है। तो अगले स्टेप में आप इसको पूरा लिख लीजिए, ए स्क्वायर होल का क्यूब प्लस नाइन होल का क्यूब, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई हमारी, इसको मिटा देते हैं। अब क्या इसको फैक्टराइज़ किया जा सकता है? यस, इसको फैक्टराइज़ किया जा सकता है, क्योंकि एक फार्मूला होता है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बाय यूजिंग फार्मूला। कौन सा फार्मूला होता है? ए क्यूब प्लस बी क्यूब बराबर होता है, आप पढ़ चुके हो एक्सरसाइज में पीछे, A plus B into A square minus A B और प्लस बी स्क्वायर, इसके इक्वल होता है। तो ये फार्मूला अब हम, क्योंकि यहाँ पे भी क्यूब है, यहाँ पे भी क्यूब है, तो ये फार्मूला हम इस्तेमाल कर लेंगे और ये फैक्टराइज हो जाएगी। तो कैसे इस्तेमाल होगा वो भी आप लोग जानते होंगे। तो क्यूब की शक्ल में ऊपर है वैल्यूज़, अब हमें यानी कि ये हमारा जो है वो ए है और ये हमारा जो है वो बी है। उम्मीद करता हूँ पीछे क्वेश्चन किए थे तो समझ में आया होगा। तो सबसे पहले ए प्लस बी लिखना है, तो यहाँ पे ए हमारे पास ए स्क्वायर है तो ए स्क्वायर, और बी हमारे पास नाइन है तो ए स्क्वायर प्लस नाइन आ गया। इसके बाद आ, आगे फिर ए स्क्वायर है तो ए स्क्वायर हमारे पास ए स्क्वायर के इक्वल ही है, तो ए की जगह आ जाएगा ए स्क्वायर और यहाँ पे इस होल का स्क्वायर, यानी ये हमारा ए है तो ये ए का आप देख सकते हो ए की वैल्यू का स्क्वायर आ गया। उसके बाद यहाँ पे फिर ए बी है, ए हमारे पास ए स्क्वायर है, बी हमारे पास कितना है नाइन, तो यहाँ पे नाइन आ गया, और प्लस फिर बी का होल स्क्वायर है तो बी हमारे पास नाइन है तो यहाँ पे नाइन लिखा और ये होल स्क्वायर आ गया और ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। अब आगे चलेंगे तो ये कितना हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस नाइन, ठीक है। उसके बाद ब्रैकेट्स और यहाँ पे आ जाएगा पावर की पावर मल्टीप्लाई होती है तो ए की power four minus nine A square plus nine nine दा कितना होता है एटी वन, तो यहाँ पे आ गया एटी वन और ये आपने फैक्टर्स बना लिए, ठीक है। ये यानी कि आपकी एक्सप्रेशन थी और ये आपके फैक्टर्स हो गए। अब यानी कि फैक्टर्स बन गए। अब क्यों फैक्टर्स बने वो भी उसने कहा था वजह लिख दो, तो वो भी हम यहाँ पे लिख देते हैं। तो ये मैंने वजह भी लिख दी, sum of two cubes has factorise, यानी कि सम ऑफ दो क्यूब्स जो है, यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, ये सम ऑफ टू क्यूब्स जो है वो फैक्टराइज हो चुके हैं, ठीक है। बिकॉज क्योंकि positive sign between the terms, क्योंकि पॉजिटिव साइन जो था वो टर्म्स के दरमियान में था, आप यहाँ पे देख सकते हो। क्योंकि आप सिंपल लफ्ज़ों में समझें तो क्योंकि फार्मूला हमारे पास था इस तरह के एक्सप्रेशन को सॉल्व करने के लिए, दैट्स वाई कि हमने सॉल्व कर लिया। तो इस तरह से ये क्वेश्चन जो है मुकम्मल होगा। उम्मीद करता हूँ कि समझ में आया होगा। दो पार्ट हैं ए और बी। पहले ए का हमने देखा कि इसको हम आ, कैसे सम ऑफ टू स्क्वेयर्स की शक्ल में लिख सकते हैं और फिर रीज़न बता दिया। फिर बी को हमने देखा कैसे cube sum of two cubes की शक्ल में लिख सकते हैं और फैक्टराइजेशन हो सकती थी, तो फैक्टराइजेशन करने के बाद रीज़न हमने बता दिया। ठीक है, तो अगले की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 22 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसको पढ़ें तो इसमें क्या बोला जा रहा है, एक्सप्रेस, जाहिर करिए इस एक्सप्रेशन को एज अ प्रोडक्ट, प्रोडक्ट के तौर पर ऑफ थ्री फैक्टर्स, जिस प्रोडक्ट के तीन फैक्टर्स हों। ठीक है, क्या बोल रहे हैं इस लाइन में कि ये एक एक्सप्रेशन है, इस एक्सप्रेशन को आप प्रोडक्ट के तौर पे जाहिर करो जिसके तीन फैक्टर हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि सर ये क्या बात है, समझ नहीं आई। तो देखिए, जैसे अगर मैं कहीं पे लिख दूँ, सॉरी, अगर कहीं पे लिख दूँ A square plus two A B plus B square, तो अभी तो ये एक्सप्रेशन है, लेकिन अगर मैं, क्योंकि ये फार्मूला होता है, अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ ए प्लस बी, ठीक है, और ए प्लस बी, तो अब क्या हो गया, ये जो एक्सप्रेशन है अब ये कहला रही है प्रोडक्ट। ठीक है, और ये क्या दो कहला रहे हैं इसके फैक्टर्स। ठीक है, तो एक कॉन्सेप्ट समझाने के लिए मैं ये चीज़ कर रहा हूँ कि जब तक, आ, यानी कि मैं इसको मिटा दूँ, जब तक इसके फैक्टर्स मालूम नहीं किए तब तक ये एक्सप्रेशन थी, लेकिन जब इसके फैक्टर्स आ गए तो अब ये एक्सप्रेशन जो है वो प्रोडक्ट, सॉरी, अब ये एक्सप्रेशन जो है वो क्या कहलाएगी, प्रोडक्ट कहलाएगी। क्योंकि आ, आप लोगों को पता ही है कि जैसे नंबर की फॉर्म में सिक्स लिखा हुआ है, ठीक है, सिक्स भी थोड़ा गलत लिखा गया, सिक्स लिखा हुआ है और यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई बाय टू है। तो देखिए जो मल्टीप्लाई हो रहे होते हैं उन्हें फैक्टर्स बोला जाता है और जो फैक्टर्स का रिजल्ट होता है उन्हें प्रोडक्ट बोला जाता है। तो यहाँ पे भी सिंपल ऐसे ही है कि ये दो मल्टीप्लाई होंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा। ठीक है, तो इसलिए अगर ये फैक्टर्स हैं तो फिर इसका रिजल्ट क्या है, ये तो ऑब्वियसली बात है प्रोडक्ट। अगर समझ में नहीं भी आई तो आप क्वेश्चन सॉल्व करूँगा तो आसान क्वेश्चन है, लेकिन जिन बच्चों को कॉन्सेप्ट्स चाहिए होते हैं उनको ये बात समझ में आ गई होगी। बाकी अगला भी हिस्सा है इसका, each is each factor a binomial और आ ट्राइनोमियल। अब जो फैक्टर्स होंगे इस एक्सप्रेशन के वो जो हैं आपने बताना भी है बाइनोमियल है या ट्राइनोमियल है, तो जब हम मालूम कर लेंगे तब मैं आपको ये चीज़ बता भी दूंगा, समझा भी दूंगा। तो क्वेश्चन को शुरू करते हैं, फिर अच्छे से समझ में आएगा आपको। तो शुरू करने के लिए सबसे पहले तो लिखा सोल्यूशन, उसके बाद इस एक्सप्रेशन की बात की जा रही है तो इसको लिख लेते हैं। तो एट प्लस ट्वेल्व टी है हमारे पास प्लस सिक्स टी।
square plus T cube है। अब ये एक्सप्रेशन है हमारे पास। अब आप देखिए जितनी भी एक्सरसाइज का आखिरी क्वेश्चन है, जितने भी क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं वो फार्मूलाज की तरह से सॉल्व करते हैं। तो तीन किस्म के एक्सप्रेशंस थी इस एक्सरसाइज में और फार्मूलाज जो इस्तेमाल हुए हैं वो भी आपको पता है, ठीक है। A cube plus B cube ये वाले फार्मूला इस्तेमाल हुआ है, ए प्लस बी इस तरह के फार्मूला भी इस्तेमाल हुए हैं। तो इन्हीं में से होगा ना कोई फार्मूला अगर यहाँ पे लगेगा। तो अब मुझे पता चल रहा है फार्मूला कौन सा लगेगा, क्योंकि आप देखिए ये भी क्यूब है किसी नंबर का और ये भी क्यूब है ट्यू टी का। तो अब आप देखिए जैसे फार्मूला होता है यहाँ पे ए प्लस बी होल का क्यूब, और ये किसके बराबर है, आपने क्वेश्चंस किए थे। सबसे पहले ए का क्यूब, उसके बाद अब क्योंकि दरमियान क्योंकि सारे प्लस के हैं ना, तो इट्स मीन के ए प्लस बी होल का क्यूब ही लगेगा, तो सारे प्लस के टर्म्स होंगी। तो ए का cube plus three A B plus three A B plus B cube, और एक बार ए के ऊपर स्क्वायर, एक बार बी के ऊपर स्क्वायर। तो अब मुझे कैसे पता चला, क्योंकि ये भी क्यूब बन रहा है, ये भी क्यूब बन रहा है और यहाँ पे टी के ऊपर स्क्वायर है, तो इट्स मीन जब क्यूब बन जाते हैं तो ऑब्वियसली बात है या प्लस का फार्मूला लगेगा ये वाला या ये माइनस का लगेगा, ठीक है। अब जब आपको ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि कैसे आप क्वेश्चन पेपर के अंदर समझेंगे कि कौन सा फार्मूला लगेगा, तो आप इसको ऐसे लिख के भी देख सकते हो, अब आपको समझ में आ जाएगा। जैसे हम क्या करते हैं, पहले एट है तो टू का क्यूब जो है वो एट होता है, तो यहाँ पे टू का क्यूब लिख लीजिए, ठीक है। और इधर जो है हम लास्ट में टर्म क्या है टी, तो टी का क्यूब कर लेते हैं, ठीक है। अब उसके बाद प्लस थ्री इंटू ए हमारे पास क्या है, अब ये ए है और ये बी है हमारे पास, ठीक है। क्वेश्चंस इस तरह के किए थे तो बात समझ में आ रही होगी एक्सरसाइज में पीछे। तो ए हमारे पास टू है और बी हमारे पास कितना है टी, तो ये लिख लिया। अब उसके बाद फिर क्या होता है थ्री ए बी, तो फिर थ्री लिख लेंगे। ए हमारे पास क्या है टू और बी हमारे पास क्या है टी, तो यहाँ पे टी डाल दिया। अब फार्मूले के अकॉर्डिंग पहले ए के ऊपर स्क्वायर होता है और फिर बी के ऊपर स्क्वायर होता है। अब अब देखें कि ये इसके साथ मैच कर जाएगा। जैसे टू टू द कितना होता है फोर और फोर थ्री द कितना ट्वेल्व, तो ट्वेल्व टी, तो आप देखिए यहाँ पे भी ट्वेल्व टी है। इधर अगर देखें तो इधर भी मैच कर जाएगा। थ्री टू द कितना है सिक्स और टी स्क्वायर है, तो आप देखिए यहाँ पे भी ये हो जाएगा और टू का क्यूब। तो इस तरह से आपको फर्स्ट और लास्ट से पता चल जाता है, चार टर्म है तो कौन सा फार्मूला लगेगा, आप ऐसे भी पहचान कर सकते हो। तो प्रैक्टिस की बात है, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपका माइंड काम करेगा कि कौन सा फार्मूला लगेगा। अब फार्मूला चलो अभी लिखा रहने देते हैं। अब जैसे इस तरह के एक्सप्रेशन हो तो उसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना, तो इसी तरह इस तरह के एक्सप्रेशन है तो इसको भी हम यानी कि होल क्यूब के अंदर लिख सकते हैं। तो ये मैं क्या लिखूँगा, ए हमारे पास टू है और दरमियान में प्लस बी हमारे पास टी है, तो टू प्लस टी होल का क्यूब हम लिख देंगे, ठीक है। तो अब आप देखिए इसको मिटा देते हैं, अब इसकी ज़रूरत नहीं है। आप या क्वेश्चन के अंदर अगर टीचर कहता है तो आप लिख भी सकते हैं बाय यूजिंग फार्मूला, और फार्मूला शो भी कर दें कौन सा है, लेकिन मेरे मुताबिक जब फार्मूला या रफ़ अमल में यहाँ पे शो कर दीजिएगा, ठीक है, ए प्लस बी होल का क्यूब, और वो बेहतर है। बहरहाल मेरा मेन मकसद तो आपको समझाना है, पैटर्न इतना मायने नहीं रख रहा यहाँ पर। तो अब अब देखिए जैसे ए की पावर थ्री होती है तो इसका मतलब क्या होता है, ए को हम तीन दफ़ा मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ये मतलब होता है एक्सपोनेंट का। तो यहाँ पे भी टू प्लस टी होल की पावर थ्री है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि टू प्लस टी जो है वो तीन दफ़ा मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो ये टू प्लस टी, तो इस चीज़ को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, ठीक है। इसको यहाँ से मिटा देता हूँ, ये मिटा दिया मैंने। अब हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन में क्या चीज़ हमें कही गई थी, क्वेश्चन में हमें ये बोला गया था कि इसको एज अ प्रोडक्ट ज़ाहिर करो। तो देखिए ये अगर एक एक्सप्रेशन थी तो अब ये इसके क्या हो गए फैक्टर्स। तो जब किसी एक्सप्रेशन के फैक्टर्स होते हैं तो वो एक्सप्रेशन प्रोडक्ट बन जाती है, ठीक है। तो पहला हिस्सा प्रोडक्ट के तौर पे ज़ाहिर कर दिए, और जैसे कि कहे थे तीन फैक्टर्स होने चाहिए, तो देखिए तीन ही फैक्टर्स आए क्योंकि फार्मूला यही लगेगा इधर। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि हर फैक्टर बाइनोमियल है या ट्राइनोमियल। अब बाइनोमियल और ट्राइनोमियल में क्या फ़र्क होता है, अगर जैसे कोई एक्सप्रेशन है टू प्लस टी है तो ये हमारे पास बाइनोमियल है, सॉरी टी ही गलत लिखा गया, टू प्लस टी, तो ये हमारे पास बाइनोमियल है। क्यों? क्योंकि इस इधर दो टर्म है, तो जहाँ दो टर्म हो एक्सप्रेशन में उसे बाइनोमियल बोला जाता है। और अगर आ, जैसे अगर फ़र्ज़ कर लेते हैं ये हो तो ये ट्राइनोमियल है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर थ्री टर्म्स हैं। तो अब हमारे पास क्वेश्चन में ये कहा गया था कि इसके जो फैक्टर्स हैं वो बाइनोमियल हैं या ट्राइनोमियल। तो अब हम इजीली बता सकते हैं क्योंकि इसमें भी इसमें भी इसमें भी दो दो टर्म्स ही हैं, तो इट्स मीन कि ये बाइनोमियल है। तो यहाँ स्टेटमेंट की सूरत में बता देते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी, each factor is a binomial. तो इसका आंसर जो हो गया ये हो गया, और इसका आंसर जो हो गया ये हो गया। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। मेथड अपने टीचर का आप इजीली अपना सकते हो क्योंकि कॉन्सेप्ट आपने समझ लिया। बाकी वीडियो मुकम्मल हुई, एक्सरसाइज मुकम्मल हुई। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा, दिल लगा के पढ़िए, आगे बढ़िए। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।